तो जी हैं नमस्कर सभी वीवर्स को एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करते हैं आज के इसे शांदार मुकाबले में जी हैं एक तरफ होगी बॉल सीट रिची की टीम और एक तरफ आपको खेलते वे दिखाई देगी निल्लाई रोयल किंग्स की टीम तो जी हैं आब बात करेंगे दोनों टीमों के बारे में जैसा कि आप जानते हैं कि लीग स्टेज का आज आखरी मुकाबला यहां पर दोनों टीमें खेलते वे नज़र आएंगी निल्लाई रोयल किंग्स की टीम अल्रेडी प्लेय ओफ में जगा बना चुकी है छे में से चार मुकाबले जीत कर वहीं अगर बालसिट रिची की टीम की बात की जाए तो जी आब तक छे मुकाबले खेले और एक भी मुकाबला अब तक यह टीम जीत नहीं पाई है हाला कि जो एक्सपेक्टेशन्स थी बालसिट रिची से उसमें वो पूरी तरह से एसफल रही थी बाकि यहां पर देखना होगा आज अपना आखरी मुकाबला खेलने उतरेगी बालसिट रिची की टीम और क्या यहां पर अपनी इज़त बचाने के लिए क्या इस टूर्नामेंट का सिर्फ एक ही मुकाबला यहां पर जीत पाएगी या नहीं हाला कि बालसिट रिची ने जिस परकार की इस साल परफोर्मेंस से दिये थोड़ा मुश्किल लगता है देखकर क्योंकि सामने भी एक मजबूर टीम है नेला इरोयल किंग्स की टीम अगर कपने कुछ महतपून प्लेयर्स को आज की इस मुकाबले में आराम देती है क्योंक हमने पिछले 5-6 मुकाबले होते हुए लगतार देखे हैं पिच की जो है वो समझ पूरी तरह से आ चुकी है पिच बलेबाजी के लिए ठीक था का बढ़िया पिच है ऐसा नहीं है कि यहाँ पर रन बनाना मुश्किल है जो भी प्लेयर्स हैं यहाँ पर टिकर खेलते हैं व अगर आप एट लगाते हैं चाहे मैच पे हो चाहे सेशन पे हो चाहे प्लेयर्स पे हो तो जाकर कल्यान लुक के उपर अपनी आईडी बना लीजिएगा चले बात करेंगा यहाँ पर बॉल सिर्टी की टीम आज एक मुकाबला अगर उसको जीतना है अपना आखरे मुकाबल अगर जीत भी जाती है तो पॉइंट स्टेवल में कोई बदलाओ आएगा नहीं क्योंकि नेले रोयल किंग्स के उपर जो दोनों टीम हैं डिंडी कुल ड्रैगन्स और लाइका कोवाई किंग्स उन दोनों के ही बारा बारा पॉइंट यहाँ पर मुझूद हैं दोजियां यहाँ पर देखना काफी दिल्चस्प रहेगा जो मुकावला है वो किस तरीके से होते हुए दिखाई देता है बाकि आप सभी लोग जुड़ते रहिएगा स्ट्रीम को लाइक करते रहिएगा चैनल को सब्सक्राइब करते रहिएगा चलिए यहाँ से आपको लेके चलते ह यहाँ पर मैदान की बाकि आप सभी लोग कल्यान बुक के ओपर जाकर अपनी आईडी बना लीजेगा स्क्रीन पर दिये गए नंबर पे अगर आप मैसिज करेंगे आपको सिर्फ हाई लिक कर भेजना है तो जी हैं आपको 200 रुपे अगर आप डिपोजिट करते हैं तो 100 र है पहले बले बाजी करते हुए वो 151 का रहता है बाकि हाइस्ट स्कोर की बात करते हैं तो इस मैदान के ओपर निल लाई रोयल किंग्स का ही है 206 रन चार विकेट के नुकसान पर और जो लोवेस्ट स्कोर है इस मैदान के ओपर वो डिंडी गुल ड्रेगन्स का है 83 रन पर डिंडी गुल ड्रेगन्स की टीम आउट हो गई थी बाकि अब बात कर लेते हैं कि स्कोर यहाँ पर किस परकार से हमें बनते हुए नजर आता है चले स्कोर की यहाँ पर बात करते हैं बासट मुकाबलों में से आप देख सकते हैं कि 25 बार ऐसा हुआ है कि जो रन है वो 1500 से क अच बार पहुंचिए तो जी हां अगर टोटल यहाँ पर एनलाइज किया जाए स्कोरिंग रेट का तो एक बात तो समझ में आती है कि इस मैदान के उपर 190 से उपर पहुँचना बहुत मिश्किर है बहुत कम टीम ऐसी है बहुत कम चांसिस ऐसे हुए है कि टीम है यहाँ प स्कोरिंग रेट है इस मैदान के उपर वो 155 से लेकर 179-70 तक 155 से 170 के बीच में पहले बले बाजी करने वाली टीम रन बनाएगी लगबख 70-75 परितिश्य चांसिस इसी बात के रहते हैं और मेरे ख्याल से यहाँ पर पार स्कोर भी रहता है 170-180 तक अगर टीम है यहाँ पर पहुंच जाती है तो काफी बढ़िया एक पार स्कोर यहाँ पर माना जाता है वो इस मैदान के ओपर 111 रन डिफेंड भी हुए हैं तो जी आप इचको अगर ध्यान से देखेंगे हाला कि डिटेल पिछ रिपोर्ट के बारे में थोड़ा बाद में बात करेंगे लेकिन जो पिछले मुकाबले हमने होते हुए इस मैदान के ओपर देखे हैं उसके बाद देखेंगे हैं तो जी आएक बार फिर से मुकाबला काफी दिल्चस्क होने की उमीद है बशर्ते बॉल से ट्रिची की जो टीम है वो यहाँ पर थोड़ा सा प्रिपेर होके उत्रे आज के इस मैदान को चलि जी इस मैदान के ओपर बात करते हैं पेस वर्से स्पिन के आखड़े की जो हाँ पिछले दस मैचों में अगर आप देखेंगे तो 47 परतिशियत विकेट है वो मिले है तेज गेंदबाजो को वही spin गेनबाजों को मिले हैं 53% विकेट तो जी हाँ आप देख सकते हैं मकाबले में किस परकार से यहाँ पर चीजे होती है हाला कि जो टीमे है ऐसा भी यहाँ पर कई बार हमने देखा है कि जो विकेट से वो जादा गिरती ही नहीं है एक पारी में ओन एवरेज अगर विकेट गिरने की यहाँ पर बात की जाए तो पहली पारी में जो ओन एवरेज यहाँ पर विकेट गिरते हैं वो गिरते हैं पांच और जो दूसरी पारी में on average विकेट गिरते हैं वो 8 गिरते हैं तो जी आ विकेट यहाँ पर लगबग लगबग सारे नहीं गिरते हैं लेकिन फिर भी 47 परतिशज जो विकेट है वो तेज गेंदबाजों के हिस्से में आते हैं और वहीं 53 परतिशज जो विकेट है स्पिन गेंदबाजों के हिस्से में आते हैं खासकर साथ से लेके 15 और के बीच का जो खेल होता है वहाँ पर आपको स्पिन गेंदबाज एक बार फिर से कंट्रोल करते हुए दिखाई देंगे बाकी जो दूसरी पारी होती है जहाँ पर दूसरी टीम बलेबाजी करने के लिए आती है वहाँ पर स्पिन गेंदबाज थोड़ा सा और ज़्यादा एफेक्टिव साबित हो जाते हैं बाकी ज़्यादा नहीं लेकिन हलका फुल का जो फर्क है वो होता है दूसरी पारी में जो टीम बल्लेबाजी करती है उसको थोड़ी सी परेशानी महसूस जरूर होती है स्पिन गैनबाजों के खिलाफ बड़े शोर्ट लगाने में हाला कि जो पिछ है ओवर ओल अगर देखा जाए तो बल्लेबाजी के लिए काफी बढ़िया है जो टीम यहाँ पर टिकर खेलेगी जो बल्लेबाजी यहाँ पर टिकर खेलेगी वो यहाँ पर रन बना पाते हैं सीधे बल्ले से खेलने वाले बल्लेबाज अक्सर हमने देखा है कि यहाँ पर सफल होते है जी हैं तो बाकी देखते हैं आज के इस मुकाबले में किस तरह से गेनबाजी होती है किस तरह से बल्लेबाजी होती है हाला कि जो भी हो उमीद करते हैं कि मुकाबला एक काफे दिल्चस्प तरीके से होते हुए नज़र आए चले जे टीम कमपेरिजन की बात करते हैं पिछले 10 मैचों में किस परकार से इन दोनों टीमों ने परदर्शन किया है बाकी सभी टीमों के खिलाफ तो बॉल से ट्रेची की टीम आप देखेंगे तो 6 मुकाबले अब तक खेले हैं अब तक एक भी मुकाबला जीता नहीं है एवरिज जो स्कोर है वो 117 रन है मातर हाइस्ट जो स्कोर है 155 रन है और लोवेस्ट स्कोर की अगर यहां से बात की जाए तो वो मातर 71 रन है बाकी निल्लाई रोविल किंग्स की अगर बात की जाए तो दस में से पाँच मुकाबले पिछले जीते हैं, पाँच मुकाबले हा रहे हैं, एवरेज जो स्कोर 163 रन है, हाइस्ट स्कोर उनका ही है, 236 रन, लोएस्ट जो स्कोर है वो 124 रन हमने यहाँ पर देखा है तो जी हाँ, निल्लाई रोयल किंग्स की जो टीम है, हाला कि उसका जो परदर्शन है, वो भी तरह बढ़िया रहा नहीं है, पिछले 10 मैचों में लेकिन ओवरोल टीम इस काबिल थी कि वो क्वालिफाई में जगा बनाए, टॉप 4 में अब जा चुकी है, और टॉप 4 में अब नहीं पिछले 5 मैचों की अगर बात की जाए तो वही निल्लाई रोयल किंग्स की एक हाते में पिछले 5 में से 3 बार मुकाटी में हारी है, तीन बार मुकाबला जीती है और 2 बार मुकाबला हारी है, हाला कि अपना आखरी मुकाबला निल्लाई रोयल किंग्स की टीम में यह ये टीम टीसरे नंबर पर ही रहेगी, आज का मुकाबला चाहे कितने भी मार्जन से जीच जाए, तो इस मुकाबले कि कोई महतवता है नहीं, निल्डाई रोयल किंक्स के टीम के लिए बाकी बॉल सीट रिची के पास एक मोका है, कम से कम मुकाबला समाप्त हो रहा है, टूर् जाने लायक रहा है इस साल, बाकी विनिंग परसेंटेज की बात करते हैं, तो अल्रेडी यहाँ पर निल्लाई रोयल किंक्स के जीतने के चांसिस रहेंगे, चुरासी पर्तिशत वहीं, बॉल सीट रिची के जो चांसिस है, वो यहाँ लगबख 16 पर्तिशत के आस पास रहन जाने वाले हैं, तो जी हाँ 16 पर्तिशत भी मेरे ख्याल से जादा बोला है, लेकिन मैंने आपको बता है, दो चीजे हो सकती हैं, या तो निल्लाई रोयल किंक्स की जो टीम है, वो थोड़ा सा इस मकाबले को जादा सीरियसली ना ले, तब बॉल सीट रिची के पास इस मका खाबले में लड़ना, भिड़ना, निल्लाई रोयल किंक्स के साथ, तो जी अचलिए ये यहाँ पर कुछ मैदान से आखड़े, तो मैदान के आखड़ों के बाद आपको सीधा लेके चलते हैं, यहाँ पर कुछ ग्राउंड के, कुछ और आखड़े आपको जल्दी से यहा बात करते हैं, एवरेज स्कोर की बात करते हैं, इस मैदान के ओपर किस परकार से स्कोर बनते हुए नजर आता है, क्योंकि सेशन काफी सारे लोग खेलते भी हैं, पूछते भी हैं, तो किस परकार से इस मैदान के ओपर सेशन में रन बनते हैं, ओन एवरेज एक बारे में ज 70 run बनते हैं और दूसरी पारी में on average 78 run यहाँ पर बनते हुए दिखाई देते हैं 15 over की बात की जाए तो पहली पारी का जो on average session का score है वो 113 run और वहीं दूसरी पारी में 120 run के आसपास रहता है 20 over की बात की जाए तो पहली पारी में on average 160 run बनते हैं दूसरी पारी में 121 रंड बनते हैं पिछले 10 मैचो का कड़ा यह आपकी स्क्रीन के सामने हैं में बात कर देते हैं तो सिबसे पहले बात करते हैं टीम की आपनिंग तो जहां टीम की आपनिंग नेल ला ही रोयल किंग्स की टीम की काफ़ी शायन दा रही है, इस सीजन में हाला कि कुछ मुझाबलों में हमने फेलियर भी देखा है लेकिन ओवर ओल अगर देखा जाए तो इस team की जो opening का वो काफी कमाल रही है वही बॉल सी ट्रीची की team की जो opening का वो काफी खराब रही है यह उपर के team बलेबाज बॉल सी ट्रीची के चलते वए नज़र ही नहीं आए है बाकि middle order की बात करते हैं तो यहाँ पर मजबूत दोनों टीम है, बॉल सीट रिची का जो मीडल ओर है, वो भी काफी मजबूत है, लेकिन नेल लई रोयल किंग्स की जो टीम है, वो यहाँ पर भी बाजी मार जाती है, बाकि बले बाजी में गहराई की जब बात आती है, तो यहाँ पर बॉल सीट तो लगता है कि इनका जो बैटिंग डैप्थ है वो काफी गहरी है। परकार से उनका परदर्शन रहा है वो निल्लई रोयल किंग से डेफिनिटली काफी जादा है तो यहाँ पर गेंदबाजी के मावले में बॉलसेट रिची थोड़ा सा आगे निकलते हुए जरूर नजर आती है लेकिन बलेबाजी में निल्लई रोयल किंग की टीम में वो बह से ट्रिची की टीम ने आज तक यहाँ पर सिर्फ एक ही मुकाबला खेला है उस मुकाबले में यहाँ पर खेले हैं इंडियन सीमेंट से ग्राउंड के मैदान पर जहां आज मुकाबला होना है पिछले दस में से छे मुकाबले जीते हैं चार मुकाबले हा रहे हैं एवरेज जो स्कोर है वो 193 है और लोएस्ट जो स्कोर है वो यहाँ पर 116 116 रन यहाँ पर रहता है नेल्लाई रोयल किंग्स का तो जिया इस मैदान पर पर परदर्शन के अधार पर तो नेल्लाई रोयल किंग्स की जो टीम है वो काफी आगे निकल जाती है बॉल सीट रिची की टीम क खिलाडी इस pesh को काफी भली बाती जानते हैं, तो cash की उचाल से कि गहेंद कहाँ पर swing Doug Mac चलिए जो recent मैच की बात करते हैं जो इस मैधान के ओपर हमने होते हुए देख रहे हैंÁकरी मुकाबला की टीम साथ विकेट से जीत गई थी हाला कि अच्छी बात ही है दोनों ही मुकाबलों में जो स्कोर है वो 160 वन स्कोर की बात में आपको पहले भी बता चुका हो इस मैदान के उपर जो ओन एवरेज अगर आप देखे more precisely तो 155 से लेकर 165-70 के बीच में जो स्कोर है 70-80% चांस है जो टीम पहले बल्ले बाजी करते है और अच्छी बल्ले बाजी करती है वो जो टीम है वो इतने ही रन यहाँ पर बना पाती है 190 से उपर जाना यहाँ पर काफी मुश्किल होता है इस मैदान के उपर चलिए जी एवरेज स्कोर यहाँ पर हो गया तो जल्दी से अब आपको लेके चलते हैं पिच की तरफ दिखाते हैं आपको पिच की यहाँ पर क्या कंडिशन रहने वाली है किस तरीके से यहाँ पर प पिच का हाल तो चलिए लेखे चलते हैं आपको पिच की तरह तो जी आप पिच का आपको हाल मैं पहले बता चुका हूँ कि जो पिच है वो काफी बैलेंस्ट है बले बाजो के लिए भी यहाँ पर भरपूर मोका है अपना परदर्शन निखारदे का और साथ के साथ अपना अगर बाद करना जानते हैं तो इस पिछ पिछ के ओपर खेलना जो काफी आसान हो जाता है तो पिछ यहां पर काफी शानदार है अगर डिटेल पिछ रिपोर्ट की यहां पर बात की जाए जिए डिटेल पिछ रिपोर्ट से पहले एक बार बात कर लेते हैं कि पिछ यहां पर किस परकार से दी जाती है जी यां तो पिछले पाँच मैचों में अगर आप देखेंगे तो हमने देखा है कि पाँचों के पाँचों मैच में ग्रीन पीच यहाँ पर प्रोवाइड की गई हैं पिच के उपर हल्की सी गास की परत बहुत महीन अगर आप ध्यान से देखेंगे मुकावले के बीच में तो जो पिच है वो हल्का साब को हरी दिखाई देती है तो वो एक बहुत हल्की सी गास की परत पिच के उपर होती है कुछ पैचिस के अंदर तो पिछले पाँच मैचों में हमने ग्रीन पिच देखें और जब जब हमने ग्रीन पिच देखें तब तब हमने इस मुकावले क के अंदर रन बनते हुए देखे एक सिर्फ एक मुकाबला था जहां पर बॉल सीट रेची का ही वो मुकाबला था जहां पर 129 रन मात्र बने थे उस मुकाबले के अंदर तो जी यहां चेपक सूपर गिलीज ने पहले बले बाजी करते हुए से 129 रन बनाए थे बाकी 160, 160, 208, 169, 160, 160 के पार का जो स्कोर है हमने पांच मैचों में यहां पर दगातार बनते हुँ देखा है बाकी आज की पिछ भी मेरे ख्याल से आखरी मुकाबला है तो शायद ग्रीन पिछ ही यहां पर दी जाएगी बाकी अगर डस्टी पिछ ही यहां पर दी जाती है तो फिर जो खेल पूरी तरह से बदल फिर यह जो पिछ है जो बाकी की हमने पुरानी पिछे देखी ती डिंडी गुल के मैदान की जो पिछ देखी ती असी परकार से यह भी स्पिन के इंदबाजों को खूब असिस्ट करते हुए नजर आएगी अगर यहां पर डस्टी पिछ दे दी जाती है तो चले जी यहां तिरुनवेली पिछ पर स्पिन बोलर्स का बोलबाला देखने को मिल सकता है इस ग्राउंड पर रंचेस करने वाली टीम मकाबला जीतते वे नजर आ सकती है तोस जीत कर पहले रंचेस करने वाली टीम मैच जीतते वे नजर आ सकती है हाला कि अगर तोस का देखे पिछले 10-20 इस 30 मैचों तक का भी अगर यहाँ पर हाल देखें तो लगबग भराबर ही रहता है तो उस यहाँ पर ज़्यादा महत्वपून होता नहीं है चाहे टीम पहले बले बाजी करें चाहे टीम पहले गेंद बाजी करें क्योंकि पिछ के अंदर हमें ज़्यादा डेवियेशन प्राबलाओ तो जी आपकी टोस का ज़्यादा फरक पड़ेगा नहीं लेकिन फिर भी कहा जाता है इस मैदान के उपर की चेस करने वाली टीम को हमेशा थोड़ा सा फाइदा यहाँ पर होता जरूर है चलिए यहाँ पर मोसम की जल्दी से बात कर देते हैं तो मोसम अगर य इंडियन सीमेंट से कंपनी ग्राउंड तिरुन वेली का तापमानास थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा अलगवख 35 डिग्री सेल्सियस के आसपास यहाँ पर रहेगा आसमान के उपर आज भी आपको बादल यहाँ पर लगातार चाय हुए दिखाई देंगे 34 परतिश्यत र एक एक्स्ट्रा एडवांटेज यहाँ पर मिलने की संभावना है बाकी मोसम यहाँ पर थोड़ा सा तेज बाकी जैसे शाम का मुकाबला है जैसे जैसे वक्त बीतेगा तो तापमान में आपको जो थोड़ा कमी है वो होते हुए एक दो परसेंट एक दो तीन डिग्री की य यहाँ पर होते हुए जरूर दिखाई देगी बाकी आस्मान के उपर बादल है तो मोसम एकदम बढ़िया प्लेइंग कंडिशन के लिहाँ से देखा जाए तो मोसम काफी शांदार रहने की यहाँ पर उमीद है बाकी 34 परतिश्यत नवी 17 परतिश्यत बारिश के चांद से ह हाला कि नाक के बराबर है लेकिन फिर भी मोसम कुछ इसी परकार का रहता है आज कल यहाँ का तो देखे कभी भी कुछ भी हो सकता है हाला कि अभी के हिसाब से मोसम के अंदर किसी परकार की बारिश की जो संभावना है वो अभी तक है नहीं यहाँ तो जियां चले यहाँ पर जल्दी से बात कर लेते हैं ड्रीम 11 टीम की एक दोनों टीमों के चुने वे 11 खिलाडिया आपको जल्दी से यहाँ पर दिखा देते हैं लेकिन उससे पहले यहाँ पर बात करते हैं कुछ खिलाडियों की दोनों टीमों के दिनों ने अब तक इसे टूर्णामेंट में शानदार परदर्शन किया है तो सबसे पहले बात करते हैं सबसे ज़्यादा विकेट की तो सबसे ज़्यादा विकेट के मामले में नमबर वन पर आते हैं पोई मोजी तो पॉयमो जी नेल्लाई रोयल किंग्स के गेंदबाज 6 मैचों में अब तक 9 विकेट ले चुके हैं दूसरे नमबर पर आते हैं लक्षय जैन नेल्लाई रोयल किंग्स के गेंदबाज 6 मैचों में 6 विकेट इनके नाम भी है वही के इश्वरन बॉल से ट्रिची के तीसरे स्थान पर आते हैं चार मैचों में छे विकेट अब तक के इश्वरन भी यहाँ पर ले चुके हैं बाकी रनों की बात करते हैं तो रनों में इने सबसे पहले नाम आता है जी अजी तेश का निल्लाई रोयल किंग्स के विकेट की पर बले बाज 6 मैचों में 205 रन इनके नाम है अरूं कार्थिक आते हैं दूसरे स्थान पर विकेट की पर बले बाज निल्लाई रोयल किंग्स के 6 मैचों में 189 रन इनके भी नाम है वहीं डेरल सुन्दर फेरेरियो आते हैं तीसरे स्थान पर बोल से ट्रेची के 6 मैचों में 142 रन इनके भी नाम हमने अब तक देखे हैं चले जी हाँ पर फेंटेसी पॉइंट्स की बात करते हैं तो फेंटेसी पॉइंट्स देने के मामले में नंबर वन पर जी अजी तेश अभी भी मौझूद है विकेट की पर बल्ले बाज है नेल्लाई रोयल किंग्स के 6 मैचों में 332 पॉइंट अब तक दे चुके हैं राम सिंग सोनुयादो दूसरे स्थान पर आते हैं नेल्लाई रोयल किंग्स के ओल राउंडर खिलाड़ी 6 मैचों में 319 पॉइंट्स इनके भी बल्ले से भी कमाल अपना दिखाया है गेंड से भी कमाल दिखाया और कुछ शांदार कैच भी हमने देखे हैं राम सिंग सोनुयादो की तरफ से पॉई मौच ही तीसरे स्थान पर आते हैं नेल्लाई रोयल किंग्स के गेंदबाच 6 मैचों में अब तक 299 जो पॉइंट्स है वो हमें देते हुए अब तक नज़र आए हैं तो जी आचले ये ते यहाँ पर कुछ खिलाड़ी बाकी अब बात कर लेते हैं टीम की तो जी हाँ टीम आप अपनी स्क्रीन के उपर देख सकते हैं दोनों टीमों के चुने हुए 11 सबसे श्यांदार खिलाड़ी आप यहाँ पर देख सकते हैं तो जी आँ देखना काफि दिल्चस्प रहेगा बाकि आप सभी लोग जूटते रहीएगा स्ट्रीन को लाइक करते रहीएगा चैनल को सबस्क्राइब यहाँ पर करते रहेगा तो जी ज Zie・ junior सबसे पहले यहां पर बात करते हैं विकेट कीपर में तो नाम आता है आरूं कारतिक का अरूं कार्टिक टीम के कपतान भी है विकेट कीपर भी है 37 वर्षी विकेट कीपर बले बाज है पिछले कुछ मैचो में शांडार पाड़िया देखी थी जेपक सूपर गिलीज के खिलाफ अभी अभी एक शह तक भी लगा कर आए हैं 61 कियंदों में 104 रन तो जियां इनका लेना यहाँ पर बनता है बाकि आप इनको कप्तान भी बना सकते हैं परदर्शन काफी शांदार है काफी बढ़िया बलेबाज है तो अरुन कार्तिक के साथ जाना देखे बिलकुल यहाँ पर बनता है बाकि केमणी भारतिकी अगर बात करते हैं तो केमणी भारतिक भी यहाँ पर काफी परफोर्मेंस के मामले में काफी बढ़िया रही है हाला कि जादा रन आये नहीं है क्योंकि पूरी टीम ही फ्लॉप रही है इनकी लेकिन फिर भी अगर देखा जाए तो यहाँ पर काफी बढ़िया लेने लाएक खिलाडी जरूर है जी अजितेश को बिलकुल आप नहीं छोड़ सकते हैं आप चाहे तो जी अजितेश के साथ जा सकते हैं नहीं तो आप अरुनकार्तिक के साथ जा सकते हैं बाकि आर इशुरन का जो परदर्शन है वो भी काफी शानदार रहा है तो जी यहाँ जी एस राजो और फरेरियो यहाँ पर आपको दिखाई देंगे वाइस कैप्टन आप जी एस राजो को भी बना सकते हैं फिर डी फरेरियो को भी बना सकते हैं ओलराउंडर्स में राम सिंग सोनो यादो बोलर्स की अगर बात किया तो आप देख सकते हैं आपर पॉइमोजी है के इश्वरन यहाँ पर मौजूद है तो जी हाँ यहाँ पर गेंडबाजी में भी काफी कमाल आपको देखने के लिए देख सकता है बाकी यहाँ पर देखना काफी दिल्चस्प रहेगा कि गेंडबाजी में यहाँ पर किस तरीके से चीजे होने वाली हैं बाकी आप सबी लोगिया जुटते रहिएगा स्ट्रीम को लाइक करते रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा तो जी आचले देखते हैं पर खिलाया जाता कि आप ओई मोजी को यहाँ पर आराम दिया जा सकता है क्योंकि आज का जो मुकाबला इतना महत्तपूर्ण नहीं है नेलाई रोयल किंग्स के लिए बाकी एक बार टोस हो जाने दीजिएगा अगर किसी खिलाड़ी को यहाँ बदलाओ करना है तो वो बिल से टीचे की टीम की पहले गेंदबाजी आती है तो फिर यहाँ पर थोड़ा सा गेंदबाजों के साथ जाना बहतर रहेगा क्योंकि अगर बाकी मुकाबलों की तर आज भी यहाँ पर बॉल से टीचे की टीम 70-75-80 रन पर रोलाउट हो जाती है तो नेलाई रोयल किंग्स आ आज के इस मकाबले में अरुंकार्तिक हैं अरुंकार्तिक के लावा जी यह जी तेश हैं यह दोनों खिलाडी में से आप किसी को भी कप्तान यहाँ पर बना सकते हैं बले वाजों में वाइस कैप्टन की चोईस है वाइस कैप्टन की चोईस में जी एस राजू के साथ आप दोनों टीमों के आपको चुने हुए सबसे शांदार 11 खिलाड़ी आपको बता चुके हैं तो अब यहां पर बात कर लेते हैं प्लेइंग 11 की तो जी आप प्लेइंग 11 की यहां पर बात कर ले तो सबसे पहले बात करते हैं इस से टूर्नामेंट की सबसे कमजोर टीम इस टूर शांदार शांदार खिलाडी इस टीम के अंदर मुझूद है लेकिन फिर भी इस टीम का जो ऐसा परदर्शन है वो जी इंडिकेशन तो करता है बाकी इस परकार का परदर्शन इस टीम का रहा कैसा है उसके उपर तो देखे सवाल या निशान यहाँ पर रहेगा आज कौन से 11 शारा खिलाडी आपको इस टीम के अंदर खेलते हुए दिखाई देंगे उनके नाम जल्दे से आपको बता देते हैं पर आर राजकुमार होंगे आर सिलाम बरासान यहाँ पर होंगे के इश्वरन यहाँ पर होंगे खरोम पबाइल मौनूच यहाँ पर होंगे उटी नट कारण आपको यहाँ पर दिखाई देंगे इस टीम के अंदर खेलते हूँ तुझिया चलिए के खिलाडी के बारे में बात करते हैं बताते हैं आपको क्या रहे हाला क्या रहे कारण यहाँ पर बॉल सीट रिची की जो टीम है वो इतना पीछे चली गई कि अब तक पूरा लगबग लगबग टूर्णामेंट खतम होने को आया है लेकिन यह टीम अपना अब तक एक भी मुकाबला जीत नहीं पाई है जीतना दूर की बात है एक भी मुकाबले में लड़ नहीं पाई है संगर्श नहीं कर पाई है एक भी मुकाबले में ऐसा लगता है कि जिस इस टीम के साथ बॉल सिट रिची की टीम के मैच हुए है उन टीमों को फ्री के दो-दो पॉइंट सब लेकर गए हैं बॉल सिट रिची के हाथ से चीन का बाकी चले सुववात करते हैं यहाँ पर गंगा शिर्दर राजू के साथ इस टीम के कप्तान है तीस वर्ष यह बाएं हाथ के बलेबाज माने जाते हैं बावन मैचों का एक्सपेरियंस है टी एन फियल में रन है इनके नाम 1290 स्ट्राइक रेट है 114 का एवरेज है 27 का लेकिन जी अनाम इनका काफी बड़ा है काफी बढ़िया बलेबाज माने जाते हैं तोमेस्टिक के अंदर भी परदर्शन है 30 वर्ष इनकी उमर है को युवा बलेबाज भी नहीं है लेकिन जब मकाबला खेलना है बॉल से ट्रिचे की तरफ से इस से पूरे सीजन में तो जी या नाम बड़े दर्शन चोटे वाली बात होगी गंगा शिर्धर राजू के साथ भी इस से टूर्णामेंट में जो परदर्शन है हाला कि एक दो पारिया हमने इनके बले से देखी जरूर है लेकिन वो पारिया नाकाफी थी टीम को जीत दिलाने के लिए हाला कि जब साभी खिलाड़ी इस पर खार रकी है तो अकेला कप्तान भी यहाँ पर क्या खरेगा तो जी आगंगा शिर्धर राजू का जो परदर्शन है वो काफी खराब रहा है पिछले तीन-चार मैचों से तो आखरी जो अर्दशे तक है और जो एक मात्र अर्दशे तक है इस मकाबले का वो लाइका कोई किंग्स के खिलाफ आया ता जहां पर 55 गेंडों में 58 रन की ए यहां पर कोई भी ऐसी पारी आई नहीं है इस साल जिसको याद रखा जा सके चले जब यहां पर बात करते हैं गंगा शिर्धर राजू के साथ जफर जमाल की बात करते हैं तो जी आ जफर जमाल एक और शांदार खिलाड़ी आपको यहां पर खेलते हुए दिखाई जरूर दे सकते हैं हलां कि क्यों दिखाई देंगे इस बात के उपर अभी भी सवाल या निशान है क्योंकि जो परदर्शन है वो इस परकार का यहां पर रहा नहीं है कि जिसके कारण उनको टीम के अंदर खिलाया जा सकते हाला कि गेंदवाज 33 वर्शी है तो मेरे ख्याल से देख यहां पर रहेगा तो जी यहां देखना काफी दल्चस्प होगा 33 वर्शी है खिलाड़े हैं सिर्फ 10 मुकाबले अब तक खेले हैं 10 मुकाबले में जो परदर्शन है वो सच में ऐसा ही तकि इनको उठाके टीम से बाहर फैक दिया जाए आज वापसी यहां पर हो सकती है जिया जिया औरो केंदर परदर्शन है वह काफी बढ़िया रहा है यहां हर मुकाबले के इंदर कोशिश की है इस मेहत्पों में लेकर दिखाई है बाकी पिछले मैच में 20 गेंदों में 45 रण बनाया हैं चेपक सूपर गिलीज के खिलाफ जहां पर काफी बुरा मुकाबले टीम हारी थी उससे पहले मदरोई पैंथर्स के खिलाफ 21 रन थे उससे पहले आई ड्रिम तिरपुर के खिलाफ 42 रन थे तो जी आप देख सकते हैं रन इनके बल्ले से आएं हैं बाकी विकेट्स भी इन्होंने लिए हैं 19 मैचों में अब तक इनके 410 रन हैं वही 19 मैचों में अब तक इनके 5 विकेट हैं ज्यादा गेंदबाजी करते नहीं हैं लेकिन फिर भी जब भी करते हैं तो विकेट एक दो लेकर ही चले जाते हैं काफी महत्तपून मोखो पर तो जी आडेरिल सुंदर फरेरियों यहाँ पर काफी महत्तपून खिलाड़ी रहने वाले अगर आ पिछले मैच में इनको भी आउट किया गया था जी हाँ 35 वर्षिया ओल राउंडर खिलाड़ी 35 मैचों में अब तक 472 रन है उसके अलावा 35 मैचों में अब तक गेंदबाजी की नहीं है तो जी हाँ यहाँ पर पिछले मैच में बनाए गया 18 रन उससे पहले 1 रन पर नाब पारी आई थी बाकि उसके बाद तो 38 रन से जो नीचे ही घड़ते आए हैं इनके रन बढ़ते वे नजर नहीं आए तो जी हाँ पी फ्रैंसिस रोकेंस यहाँ पर एक बार फिर से आपको दिखाई देंगे बाकि खिलाडी बड़े शांदार है जांदार है जब जब खेलते तो देखकर इनको मज़ा आता है तो जी हाँ पी फ्रैंसिस रोकेंस और खासकर डेल फेरेरी यहाँ दोनों खिलाडी आपको आज मजबूती से दिखाई देंगे अगर दोनों खिलाडी टीम के अंदर शामिल होते हैं तो चलिए जब बात करते हैं आप पर केमणी भारती की तो केमणी भारती विकेट की पर बलेबाज इस टीम के लिए पिछला मुकावला खेला था मज़री पैंथर्स के खिलाफ जहां पर चालिस गेंदों में अड़तालेस रन की एक शांदार पारी खेलते हो नज़राय थे उससे पहले लगातार दो मैचों में शून्या पर आउ सीजन में बाकि उसके लावा तो किसी बलेबाज के बले से रन आए नहीं है बाकि अब तक 49 मैचों में 672 रन बना चुके हैं तो जी हैं काफी शांदार काफी बढ़िया स्ट्राइक रेट 120 का एवरेज 21 का है वहीं जो हाईएस्ट स्कोर है वो भी 81 का है केमणी भारती का त अब आज उमीद है केमणी भारती से एक्शुली सबसे ज़्यादा उमीदे हैं रन बनाने के आज केमणी भारती से चले जी इसके साथ यहां पर बात करते हैं एंथनी दास कीजिया चौंतिस वर्षी और राउंडर खिलाडी पिछले मैच में शुन्या पर आउट हुए थे उससे पहले तीन रन बनाए थे उससे पहले पच्चीस रन उससे पहले नो रन बारा रन शुन्या रन एक रन तेरा रन तो यह रहा है इस साल का लेखा जो खा एंथनी दास का बले बाजी में बाकी गेंद बाजी में पिछले दो मैच उसे विकेट मिला नहीं है तो इस सीज अगर किसी टीम में हो तो फिर उस टीम का जीतना देखिये मुश्किल से नामुम्किन लगबग लगबग हो ही जाता है हाला कि 53 मैचों का एक्सपीरियंस इनके पास है 53 मैचों में अब तक 640 रन बना चुके हैं हाईएस्ट स्कोर भी इनका 63 रन है बाकि 53 मैचों में अब तक 38 इस विकेट भी ले चुके हैं लेकिन इस साल जो परदर्शन है वो लगबग लगबग भूलने वाला रहा है इंतरी दास का चले जी हाबर बात करते हैं आर राजकुमार की 29 वर्षी है उल्राउंडर खिलाड़ी तो जी हाँ उल्राउंडर के नाम पर बल्लेबाजी में तो कुछ खास जो कमाल है वो कर नहीं पाएं एक दो पारिया हमने इनकी भी देखिया 30-35 रनों की बाखी गेंदबाजी में जो विकेट है वो मिली नहीं है जी हाँ पिछले 5-6 मैचों से विकेट इनको मिली नहीं आर राजकुमार को तो पिछले 5-6 मैचों से एक भी विकेट नहीं लेपाएं तो राउंडर कहना तो शायद यहाबर सही होगा नहीं इनको बाकी बल्लेबाज के तोर पर जो परदर्शन वो बिलो ऐवरेज ही रहा है आर राज कुमार का भी चलिए आर राज कुमार के बाद यहाबर बात करते हैं आय। लेक लिये हैं इस मुकाबले के अंदर इस टूर्णामेंट के अंदर लेकिन फिछले दो मुकाबले बिना विक इट के ही यहां पर गुझारे हैं आर शीलाम ब्रासम ने भी बाकी बात करते हैं केंश्वरन की तो ज़ियां केंश्वरन एक और बलेबाज 26 वर्शी अदाय हाथ का है बलेबाज तो जी है रन तो इनके बहले से यहाँ पर देखेंगे लेकिन गेनवाज जो काफी शांदार करते हैं दस मैचों में 15 विकेट अब तक ले चुकी है पिछले मैच में भी चेपक सूपर गिलीस के खिलाफ जो अपना आखरी मुकाबला खेला था वहाँ पर दो विकेट हासिल किये थे तो इस टीम का अगर कोई सबसे शांदार गेनवाज अब तक रहा इस पूरे टूर्णामेंट में तो वो रहे हैं कि इशुरन जिनोंने बलेबाज को परेशान भी किया है परेशान करने के साथ साथ विकेट भी यहाँ पर हासिल करते हुए नजर नीचे गा आर्श लामरासन यहाँ पर मौझूद है कि इशुरन यहाँ पर मौझूद है तो कुछ खिलाडी तो हैं जो कि आज कमाल आपको करते हुए दिखाई दे सकते हैं बाकी बात करते हैं करापा बिल मोनीश की बात करते हैं तो जी हाँ एक और खिलाडी यहाँ पर आपको खेलते हुए दिखाई देंगे करापा बिल मोनीश यहाँ पर आपको दिखाई देंगे तो जी हाँ खिलाडी तो यह भी काफी शानदार है लेकिन जी हाँ देखना पड़ेगा देखना पड़ेगा कि आज टीम में इनकी जायाद इनको बाहर बैठा दिया जाए टीम से तो ये थोड़ा सा देख सकते हैं यहाँ पर कड़ापा बिल मोनीश के बारे में भाकि आप सभी लोगों ने अब तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा साथ के साथ कल्यान बुक के उपर अपनी जो आईडी है वो लेना बिल्कुल मत भूलिएगा तो देखना काफी दल्चस्प होगा जो मुकावला है वो किस परकार से यहाँ पर चलते हुए दिखाई देता है तो यहाँ यहाँ पर बात की जाए तो आठ मैचों में अब तक 54 रन बना चुक जो टीम में खेलना बनता जरूर है बाकी बात करते हैं खिलाड़ी टीन अट्राजन की जो की आउट थे पिछले मकावले से क्या है इस मकावले में वापस आएंगे जो परदर्शन है वो इनका भी काफी शानदार रहा नहीं है टीन अट्राजन का भी इस साल टीन पिल में ह पिर उनकी गेंदबाजी पर जादा बल्लेबाजी को फरक पड़ा नहीं है तो जी हाँ ये थी यहाँ पर टीम इस सीम की बॉल सीट रिची आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन के सामने तो खिलाडियों के यहाँ पर अगर बात की जाए बल्लेबाजी में तो तीनी खिलाड आपके साथ मोनीश भी हाँ पर मोजूद है तो ये तीन खिलाड़े यहाँ पर रहेंगे जो कि आपको विकेट लेते हुए नजर आसकते हैं और विकेट लेने के साथ साथ टीम की जीत में महत् opens भूमिका भी निवाते हुए नजर आ सकते हैं चलए जी यहांपर बात करते हैं। के साथ वो मुकाबला खेला गया था जहाँ पर निल्लाई रोयल किंग्स ने पहले बले बाजी करते हुए 169 रन बनाये थे बाकि इंडिकुल ड्रैगर्ट्स ने 160 रन बनाकर वो मुकाबला आसानी से 7 विकेट से जीत लिया था तो जी यहां देखना काफी दिल्चस्थ होगा सोनो यादव यहां पर आपको दिखाई देंगे रितिक इश्वरन यहां पर होंगे तो इश्वरन दो है इस टीम के अंदर आर इश्वरन है उस टीम के अंदर के इश्वरन है तो इस बात को थोड़ा सा ध्यार में रखेगा जो यह रितिक इश्वरन है यह विकेट की पर पॉरियर यहां पर होंगे और एम पोई मोजी यहां पर आपको खेलते हुए दिखाई देंगे इस टीम के अंदर सभी खिलाड़ी काफी शांदार टीम काफी बैलेंस नजर आती हुई बलेबाजी होगे इंदबाजी हो मिडल ओडर यहां पर हो बरदस्त वो पारी हमें खेलते हुए नजर आये थे अरुन कार्तिक जिया नावाद रहे थे सबसे बड़ी बात 61 गेंदों में मातर 104 रन की वो शांदार पारी खेली थी तो जिया अरुन कार्तिक का जो बला जिस परकार से बोल रहा है तो जिया निल्लाई रोयल किंग्स फाइनल में पहुँचने की भी पूरी तरह से दावेदार है लेकिन आज के इस मुकाबले में चाहेगी कि बॉल सी प्रिची को यहां पर एक और हार थमाई जाए हरुन कार्तिक के बारे में बात करते हैं चूवन मैंचो में अब तक रन बना चुके हैं 1801 हाइस इनका स्कोर है 106 का एवरेज तो चालिस से उपर का है लेकिन सबसे खास बात है इनका स्ट्राइक रेट यहां लगबाक 1.5 के स्ट्राइक रेट से बलेबाज शी करते हैं बह पार अगर क्रीज के उपर जम जाते हैं तो फिर इनको रोखने के लिए तो फिर इनको रोखने के लिए सामने वाली टीम को प्लैन B के साथ ही उतरना पड़ता है चलेजी अरूंग कार्तिक के बाद यहाँ पर बात करते हैं जल्दी से आर साइन निरंजन की तो आर साइन इरंजन 31 वर्शे ओल राउंडर खिलाड़ी जी हैं डिंडी गूल ड्रेगन्स के खिलाफ पिछले मैच में बनाये थे 6 रन उससे पहले 24 रन उससे पहले 14 रन हाला कि अब तक सिर्फ 18 मुकाबले खेले हैं आर साइन इरंजन 31 वर्शे खिलाड़ी हैं अठारा मैचों में 249 रन बना चुके हैं बाकि अठारा मैचों में 6 विकेट भी हासिल कर चुके हैं तो गैंडबाजी भी काफी कमाल करते हैं तो एक शानदार और एक बैलेंस्ट उल डाॉंडर यहाँ पर आर साइन इरंजन के तोर पर निल्ले रोल किंग्स की टीम के पास है जो की सही वक्त पर आप गेंदबाजी भी इनसे करवा सकते हैं सही वक्त पर आप इनसे बलेबाजी भी करवा सकते हैं स्ट्राइक रेट काफी बढ़िया है एवरिज भी यहाँ पर काफी ठीक ठाक है तो जी एक जबरदस्ट एडिशन यहाबर होते हुए आर साइन रंजन के तोर पर बाकि आर साइन रंजन के बाद यहाबर बात करते हैं अजी तेश की तो जी अजी अजी तेश की यहाबर बात करते हैं बाकि उसके अलावा भी कुछ शांदार पारिया चाहिए 30 रन की हो चाहिए 40 रन की हो पिछले मैच में डिन्डी कुल ड्रेगन्स के खिलाफ 14 गें तो में 17 रन बनाये थे अब तक सिर्फ 17 मुकाबले खेले हैं 17 मुकाबलों के अंदर रन बना चुके हैं 412 हाइस इनका स्कोर ह 112 का एक शेता के इनके नाम है बाकि स्ट्राइक रेट इनका 166 का रहता है एवरेज जो है वो 45.68 के आसपास यहां पर रहता जी आलग बाकि 45-50 का एवरेज जो के बहुत बड़ी बात होती है खासका T20 में और खासका TNPL के अंदर तो जी आजितेश गोश्वामी इस सीम के स सबसे महतपून बल्ले बाज देखना दिल्चस्प होगा आज किस परकार के बल्ले बाज करते हुए नजर आते हैं बाकि दो खिलाड़ी है इन दो खिलाड़ी हो का आप एक बार स्ट्राइक रेट ध्यान से देखिएगा अरुन कार्तिक का जो स्ट्राइक रेट है वो मुम्किन हो जाएगा चले जी यहाँ पर जी अजितेश के बाद यहाँ पर बात करते हैं राम सिंग सोनो यादव की तो एक और शांदार ओल्राउंडर खिलाड़े यूवा खिलाड़ी है उम्र मातर 23 वर्श है तो बल्ले से भी काफी बढ़िया योगदान अपना देते हुए नजर आए है इस साल साथ के साथ गेंद में हाला कि गेंद से जो विकेट है वो मिले नहीं शुरुवात में इस सीजन की जब शुरुवात हुई थी टी एन पिल दो जार तेश की तो जी यहाँ उस साना काफी बढ़िया गेंदबाजी के साथ शुरुवात की थी लेकिन पिछले अगर तीन मुकाबलों की बात की जाए तो पिछले तीन मुकाबलों में विकेट इनको मिला नहीं है लेकिन जी हाँ रन इनके बले से डेफिनेटली आए है पिछले मैच में 17 गेंदों में 22 गेंदों में परचान से लेकिन उससे पहले यहां पर बात कर देते हैं रितिक इशोरन की, रितिक इशोरन 21 वर्षी है, बाएं हाथ का बले बाज, आप तक 13 मुकाबले खेले हैं, 175 रन बनाएं, हाइस इनका स्कोर है, 41 का, स्ट्राइक रिट 115 का है, जो एवरेज है, वो 15.91 का है, हाला कि काफे दिल्चस्प होगा, आज के एक बड़ी पारी यहां पर खेल पाते हैं रितिक इशोरन, चलिए रितिक इशोरन के बाद यहां पर बात करते हैं, एनस हरी इश्की, एक और शांदार ओलरॉंडर खिलाड़े यहां पर आपको दिखाई देगा, 25 वर्शे ओलरॉंडर ख की टीम के खिलाफ, हाला कि वो मकावला जो टीम है वो हार गई थी लेकिन उसके बावजूद भी, जो पारी थी एनस हरीश की जो कोशिश थी उस मकावले को भी जीतने की, वो काफी बढ़ी आती हैं पर हाला कि उसके अलावा एक मातर यह पारी थी, 21 गेंदों में 34 रन की ज बात करते हैं, अब तक खेले गए 28 मैचों में 66 रन इनके नाम है, वहीं अब तक खेले गए 28 मैचों में 22 रुकेट भी ले चुके हैं तो जी हां गेनबाजी काफी शांदार करते हैं बलेबाजी के तोर पर आप इनको एक जी हां मान दीजेगा कि अगर लग जाए तो दो तिन शोट लगा देते हैं नहीं तो उम्मीदे रखना बलेबाजी में एनस हरीश से काफी बेकार रहेगा बाकि जिस दिन तुका इनका लग जाएगा 10-20 रण की जो पारिया वो खेलते हुए आपको नजर आ जाएंगे चलिए अब बात करते हैं आपर लक्षमेशा सूर्या परकाश की तो जी हां लक्षमेशा सूर्या परकाश एक और शांदार बलेबाज बाकि अब तक 44 मैचों में अब तक 909 रन यहाँ पर बना चुके हैं पिछले मैच में हाला की डिंडी गुल रैगन्स के खिलाफ पहली गेन पर शुन्या पर आउट होगे थे उससे पहले स्लेम स्पार्टन के खिलाफ 14 गेंदों में 166 क का स्ट्राइक रेट हैं 113 का ओर जो एवरेज है वो लगवख 24 के आस पास का यहाँ पर रहता है चले जी इहाँ पर लक्शमेशा सूर्या फरकाश के बाद यहाँ पर बात करते हैं निदीश राज-गोपाल की तो जी आ निदीश राज गोपाल की यहाँ पर बात करते हैं तो निदीश राज गोपाल भी काफी शांदार काफी जबरदास थी यहाँ पर खिलाड़ी हमें रहते हुए नजराएं हैं इस टीम के लिए पिछले मैच में ही इनको शामिल किया गया था निदीश राज गोपाल को 28 वर्षी है और राउंडर खिला रही पिछले मैच में 13 रन बनाये थे उससे पहले आखरी जो मुखाबल है वो मदरोई पैंथर्स के खिला था जहांपर 26 गेंदों में 42 रन की एक टाबर तोड़ एक शांदार पारी खेलते हुए नज़र आए थे हला कि गेंदबाजी ज़्यादा करते नहीं है ना के बराबर ही करते हुए नज़र आते हैं लेकिन बल्लेबाजी में अब तक 26 मैचों में 574 रन है हाई एस इनका स्कोर है 16 का स्ट्राइक रेट 118 का एवरेज जो है 29 के आसपास का यहाँ पर रहता है निदीश एसराज गोपाल का तो जी आचले हैं यहाँ पर इसी के साथ बात करते हैं मोहन परशाथ की एस मोहन परशाथ 25 वर्शे लेफ टाम और्थोडोक्स स्पिन बोलर अब तक 50 मैचों में रन है इनके 50 मैचों में विकेट है इनके 18 आखरी मैच में एक रिकेट लेकर गए ते डिंडी गूल ड्रैगन्स के खिलाब यहाँ पर बात कर लेते हैं एक और खिलाड़े की शांदार खिलाड़े संदीप वोरियर की तो जी हां संदीप वोरियर 32 वर्शे राइट आम मीडियम टेज गेंदबाज है पिछले मैच में इनको विकेट बिला नहीं था उससे पहले चेपक सूपर गिलीज के खिलाफ एक रिकेट यहाँ पर लिया था टी एन पिल में 19 मुकाबले अब तक खेले हैं ठीसरी तो उल्रांडर खिलाड़ी तो जी और है उल्रांडर है कुछ जब बल्यएबाजी पर आतें हैं तो रन भैपर कुछ ढ़ा ए्लिक यहाँ परते हैं तो जी आ राइट आम मीडियम तेज गेंदबाजों 29 मैचों के अब तक 37 विकेट ले चुके हैं काफी शानदार गेंदबाजी एमपोई मोजी की तो जी एमपोई मोजी स्टीम के लिए काफी महतबुन गेंदबाज यहां पर साबित हों ज sesame चली जब भात करतें हैं यहाँ पर नेले रोयल किंक्स की अगर बात चली ही रही है तो इस्टीम के सब से शानदार बलेबाजों के बारे में बात करते हैं जी यहाँ पर अरुम कार्थिक मौजूद है जी अजी तेश यहाँ पर मौजूद है आपको दिखाई देंगे साथ के साथ रिद्टिक इशुरन भी यहाँ पर मौजूद है यह तीन खिलाडी रहेंगे जिनके ओपर बल्लेबाजी का दारौमदार रहेगा अजी तो यहाँ पर नमबर आता है और राम सिंग सोनो यादव का अज उम्मीद रहे गी आज इस पिच्च के उपर राम सिंग सोनो यादव कमाल करते में ज़रा सकते हैं एमपोई मोजी तो यहाँ पर है ही तो एमपोई मोजी आपको यहाँ पर कमाल का परदर्शन करते हुए दिखाई दे सकते हैं इस पिछ के उपर बाकी इसके लावा मोहन परशाद भी है संदीफ ओरर भी है निदीश राज आपको बाशाद भी है निदीश राज़ जैड करेश कट भी इसके लिखे पर बाशी के आपर भी है जो के लिखाई दे कारज़ों पर जो मजबूत है इस बाशादिल एक पर दे कंशाद में एक पर जाताई देती है लेकिन कम से कम एक मुकाबला जीतना बंदा था बॉल्ट से प्रिची की टीम का हाला कि आज भी दिन है आज भी यहाँ पर मौका है इस एक मुकाबले को जीतने का लेकिन सामने गलट टीम आ गई है जिसका नाम एनेलाई रोयल किंग्स तो देखना काफे दिल्चस्प रहेगा इस तरह से यहाँ पर मुकाबला चलते हुए दिखाई देता है बाकि आप सभी लोग भी जुड़ते रहिएगा स्ट्रीम को लाइक करते रहिएगा चैनल को सब्सक्राइब करते रहिएगा बाकि आप जो लोग जाना चाते हैं खेलना चाते हैं मुकाबला बहुत जल्द शुरू होगा जो लोग जाना चाते हैं कल्यान बुक्के उपर वो जा सकते हैं साइन अप यहाँ पर कर सकते हैं कल्यान बुक्के उपर स्क्रीन पर नंबर आपको दिये गई है स्क्रीन के उपर नंबर है जाईएगा वर्टसप मैसिज कीजेगा आपको सिर्फ हाय लिग कर भेजना है अगर 200 रुपे की ID आप लेंगे शुरुआत में तो 100 रुपे की जो बैठा वो आपको बिल्कुल फ्री में मिल जाएगे 200 से ज़्यादा गेम है 300 परसेंट का बोनस अलक से अवेलेबल है 24x7 कस्टमर के एर की सर्वेस है जाईएगा खेलिएगा आखरी कुछ मुकाबले बचे हैं लीग स्टेज खलग बग खलग खतम हो चुकी है बाकी अब आपको सेमी फाइनल्स फाइनल्स यहाँ पर आपको होते वे दिखाई देंगे काफी शांदार होने की उमीद है तो जी एक आईडी ले लीजिएगा ताकि TNPL के जो बचे हुए मुकाबले हैं जो शांदार मुकाबले हैं जैकपोट मुकाबले हैं वहाँ पर आप भी खेल सकें बाकी आपको पता है टेप्स जो है वो मिलती रहती है आप स्ट्रीम पर जुड़े रहीएगा बाकी देखते हैं जी मुकाबला जो है कि इस थरीके से यहाँ पर चलता क्या बॉल से ट्रेची की टीम आज कमाल करते होई दिखाई दे सकती है हाला कि इस टीम से उमीद तो है नहीं अब एक शैस टीम से बिलकुल भी नहीं है कुछ कर दिया तो चमतकार ही हो जाएगा बाकी उमीद नहीं है बाकी नेलड़ी रोयल बताने के लिए सारी चीज़ें मगरी बता दिया आपको सबसे पहले यहां पर टॉस हो चुका है इस मुकाबले में पहले गेंद बाजी करने निने लिया है बतादे आपको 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 ब मुकाबले को जीता जाए और फिनिश किया जाए यहाँ पर जीत के साथ मगर नेल लाई रॉयल किंग भी चाहेगी कि प्लेआफ में जाने से पहले यह लीग मैच भी जीत कर जो है वो आगे बढ़ा जाए यहाँ पर तो बतादे आपको कि टॉस हो चुका है इस मुकाबले में टॉस जीता है नेल लाई रॉयल किंग ने पहले गेंद बाजी करने का डिनर लिया है तो आप सो लोग जोड़ जाएगा लाइक करिएगा सब्सक्राइब कर दिये चानल को यहाँ पर और जोड़ जाएगा हमार साथ इस मुकाबले में तो नेल लाई रॉयल किंग हैव वन टॉस डिसाइडि टो बोल फर्स तो नेले करेंगे बॉलिंग और ब्लने वंति तीम करेंगी बल्ले बाजी यहां पर चलते हैं पर जमाल इस एच्देट राजन को जगा नहीं मिली प्रिजियेए टीने ट्राजन को जगה नहीं मिली है साथ में के मणी भारती भी टीम के इंदर नहीं कहला है फिर से नहीं लिजेगा यहां पर बी एऎ इमपेक्ट प्लेयर के रूप में यहाँ पर बता दें आपको त्रिची की टीम से जो इमपेक्ट प्लेयर है वो है विनोध S.B.S. भूपलार्ण स्टीम के अंदर है यहाँ पर के मोनीश और अक्षे श्री निवासन जो हैं वो इमपेक्ट प्लेयर रहेंगे तो यह बीए 11 त स्टीम के अंदर है राजगुपा यहाँ पर राम सिंग सोनु यादव स्टीम के अंदर है टी विर्मनी स्टीम के अंदर है एंस हरी स्टीम के अंदर है एम पेमोंजी स्टीम के अंदर है एस मोहन परशांत स्टीम के अंदर है लक्ष जैन स्टीम के अंदर है संदीप वारि कि प्लेएफ से पहले जो है इस मुकाबले में जीत दर्ज करें यहां पर तो एक पर फिर से सुन लीजेगा नेले रोयल किंग की यह प्लेइंग 11 आरुन कार्थिक स्टीम के अंदर है जी जितेश स्टीम के अंदर है निदिश राजगोपाल स्टीम के अंदर है रितिक कंदीप वार्यर भी इस टीम के अंदर है तो यह दोनों टीमों की प्लेइंग 11 लाइक करें सब्सक्राइब कर दिए चैनल को और जोड़ जाए हमारे साथ इस मुकाबले में क्योंकि मुकाबला जो है सूपर से भी उपर रहने की उमीद है मकर मुझे उमीद कहीं ने कहीं ब अपनी ग्राउंड में खेला जाएगा यह मुकाबला यह पिछ काहीं न कहीं बल्ले बाजी के लिए काफी अनुकूल रही है ग्राउंड फोलों से छोटे रहे हैं यहाँ पर और इस ग्राउंड पर फरस्ट इंग आवरे स्कोर है वह 151 का है और यहाँ पर स्पिनर गेंद बाज हैं वो जादा विकिछ अटकाते हैं ब्रस्पत तेज गेंद बाजों के यहाँ पर और इस मुकाबले में इसलिए नेले रॉयल किंग ने टॉस जीत कर जह है पहले गेंद बाजी करने का निनली है तो समझ गया होंगे पिछ के बारे में आपर कि यहाँ पर जो पिछ ह है वो कहीं ने कहीं बल्लेबाजी के लिए नकूल 151 जो है फास्टिनिंग एवरे स्कोर है इसमिर गेंद बाज यहाँ पर जादा विकिछ चटकाते हैं ब्रस्पत तेज गेंद बाजों के और यहाँ पर रंचेज करने टीम जीती है अगर वही बात करें यहाँ पर वही बा पारी में और दूसरी पारी का जैवरे स्कोर है वह यहाँ पर 136 है तो आप समझ सकते हैं कहीं ने कहीं बल्लेबाजी के लिए बल्लेबाजी की बल्लेबाजी जो है वो कुछ खास रही नहीं है इस टूनाइमेंट के अंदर अब देखना होगा आज के इस मुकाबले में बी स्पिनर गेंदबाज और दो तेज गेंदबाज अपनी फैंटेसी टीम के अंदर रह सकते हैं सासथ में आप सो लोग के साथ भी जॉइन कर लीजेगा लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचर में पिन कर दिया है उस लिंग को क्लिक करके आईडी करेट करिएगा और आज ही पेस वरसे स्पिन का डाटा यहां पर पिछले कल के मुकाबले में भी स्पिनर गेंदबाजों ने लाजवाब गेंदबाजी की थे और मुकाबला जो है वो काफी बड़ी आ रहात है यहां पर पताईए आपको कि यहां पर नेले रोयल किंग ने टॉस को जीत लिया है पहले कार्तिक को टीम रसते हैं यहां पर अजीतेश गुरु स्वामी को आप रसते हैं यहां पर बल्ले बाजी के लिए अरुन कार्तिक और अजीतेश गुरु स्वामी दोनों को रख लीजेगा यहां पर साथ में अगर बात की जाए और रॉंडर के लिए राम सिंग सोनु यादव तो यहां पर बात की जाए तो यहां पर बात की जाए तो यहां पर लाक्षर जाएन को भी आप टीम ने रख लीजेगा यहां पर एस मोहन परशान जो है वो काफी बड़ी गेंद बाजी करते हैं पर काफी बढ़ी करते हैं आपर यहां पर नावन तरची की टीम केगर बात की जाए तो यहां पर एक अच्छा मुकाबला जो है वह देखने मिले का तो यह लावन पर यहां पर रह सकते हैं आँ गंगा श्रिदर राजू को गंगा श्रिदर राजू को काफी मैंस्ते फ्लॉप चल रहा है मुझे ता कि आज अच्छे रन मनाएंगे साथ में आप ड Star यहां पर बात की जाए तो जी गोडशन को रख लीजेगा और यहां पर बात की जाए और यहां पर बात की जाए और गेंदबाजी के लिए लक्ष जैन लक्ष जैन को आप टीम में रख लीजेगा और यहां पर टीन तो खेल नहीं रहे आर सलिम बर्सन को आप तेज गिंदबाज रसकते हैं यहां पर कप्तान के लिए मेरे हिसाब से तो भाई कप्तान के लिए यहां पर राम सिंग सोनु यादव अच्छे खिलाडी सब्सक्राइब करिए और यहां पर बता दिया आपको लीक का यह आखरी मुकाबला है और इसके बाद जो है एक दिन के बाद प्ले आफ शुरू हो जाएगा यहां पर बाकी अकर बात की जाए बीए इलावन तरिची की टीम की बल्लेबाजी यार मुझे भरोसा नहीं है मेरी वीनिंग टीम तो नेले रोयल किंग रहेगी कि नेले रोयल किंग जो है यहां से जीत के साथ फिनिश करें यहां पर यहां पर यहां बाद करें सब बेकार टीम है एलावन बाद करें खास रही नहीं तो मुझे अज भी है कि बल्लेबाजी इनकी ऐसी रहीं शायदे 120-130 तक पहुँच जाए तए एक अच्चा स्कूर हो सकता है निले रोयल किंग की टीम है वो यहां पर रंचेस करते वे नजर आएगी इस मुकाबले के अंदर बाकी अब देखते हैं क्या होता है कल भी एक जबरदस मुकाबला रहा था और मेरे इसाब से भाई यहाँ पर नेले रोयल किंग जो है इस मुकाबले को जीतेगी यहाँ पर और जीत के साथ यहाँ पर फिनिश करेगी इस मुकाबले को तो देखते हैं अभी क्या होता है बागी चैनल सब्सक्राइब कर दीजेगा स्ट्रीम को लाइक कर दीजेगा और जूर जाएगा हमार साथ और साथ साथ में आप सब लोग कल्यान बुक के साथ भी जॉइन कर लीजेगा लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइच रोन पिन कर दिया है उसलिंग को क्लिक करके आईडी करिट करिएगा खेलिएगा और जीतिएगा आप देखते हैं यहां से मुकाबला जो है वो किस तरीके से रहता है यहां पर टॉस तो जीत लिया है यहां पर नेलाई रोयल किंग ने क्या एक जबर्दस खेल देखने हो मिलेगा चले एक पर जो बाई अब इप चुड़े है उनका बता दे टॉस किसन जीता है और प्लेंग लाउन किस प्रकार रह प्ले आउफ में पहुँच चुकी है बता दे आपको यहां पर कि नेले रोयल किंग और बीए 11 तरिचे के बीच यह आखरी लीग मैच जो खेला जा रहा है अब प्ले आउफ की संभावनायती सब खतम हो चुकी है यहां पर और नेले रोयल किंग जो है वो पहले पहुच च है यहां पर तो बता दे आपको कि टॉस हो चुका है इस मुकाबले में टॉस जीता है नेले रोयल किंग ने पहले गेंद बाजी करने का डिनर लिया है तो आप सब लोग जोड़ जाएगा लाइक करिएगा सब्सक्राइब कर दिये चानल को यहां पर और जोड़ जाईए हम बीए लावन तरची की टीम की जिया बीए लावन तरची की बात करेंगे यहां पर सबसे पहले तो बीए लावन तरची की टीम को आप ध्यान से देख लीजिएगा इस टीम के अंदर कप्तान जिया कप्तान इस टीम के हैं गंगा शेदर राजू वो इस टीम के अंदर है के टोनियो दास इस टीम के अंदर है रगुपती सलिम बर्सन भी इस टीम के अंदर है गोडसन जी जी गोडसन भी इस टीम के अंदर है साथ में जी के इश्वरन जी के इश्वरन जी है के इश्वरन जी है वो इस टीम के अंदर है तो आज टीनेट राजन को जगा नहीं मिली है साथ में के मनी भारती भी टीम के अंदर नहीं खेल रहे हैं फिर से सुन लिजेगा यहां पर बीए 11 थरची की टीम गंगा शिर्धर राजू इस टीम के अंदर है के राजकुमार इस टीम के अंदर है जफर जमाल इस टीम के अंदर है सरन्टी इस टीम के अंदर है डैरिल सुं के रूप में विनो यहां पर बता दें आपको तरिचिक टीम से जो इंपक्ट प्लेयर है वो है विनोध SP S भूपलान स्टीम के अंदर है यहां पर के मोनीश एंड अक्षे श्री निवासन जो हैं वो इंपक्ट प्लेयर रहेंगे तो यह बीए 11 तरिचे की टीम की प्लेइंग 11 अब बढ़ते हैं जरा नेले रॉयल किंग की तरफ जी यहां नेले रॉयल किंग की टीम में कप्तान जो है आरुन कार्थिक यहां पर जी जीतेश इस टीम के अंदर है निदिश राजगोपाल इस ट प्लेयर रॉयल किंग की प्लेयर रॉयल किंग अरुन कार्थिक इस टीम के अंदर है निदिश राजगोपाल इस टीम के अंदर है वितिक इश्वरण जहेंज तीम के अंदर हैं दोनों टीमों के प्लेइग Rs 11 लाइक करेंगे रिचेटेग Sun कर दीये चैनल को और जोड जाये हमारे साइट वित्ल मुकाबले में सूपर से उपर रहने के उमीद हैं मगें उमीदं कःलन के वितीम के उमीध बात करते हैं पिछ के जियां पिछ को जाल लीजें पिछ किस तरीके से आज रहने वाली है इस मुकाबले में इसी ग्राउंड के ऊपर जबरदस्त एक रोमांचक मुकाबला जो है वो देखना हो मिला था तो यहां पर आप देख लीजेगा इंडियन सिमिंट कंपनी ग्राउं यह पिछ कहीं न कहीं बल्ले बाजी के लिए काफी अनकूल रही है ग्राउंड थोड़ो से छोटे रहे हैं यहां पर और इस ग्राउंड पर जो फरस्ट इंडिंग आवरे स्कोर है वो 151 का है और यहां पर स्पिनर गेंद बाज है वो जादा विकिछ चटकाते हैं बरस्प गेंद बाज यहां पर जादा विकिछ चटकाते हैं बरस्पत तेज गेंद बाजों के और यहां पर रंचेज करने वाल टीम जहाँ जादा मुकाबले जीतती है अगर वही बात करें यहां पर आप देख लीजेगा यहां पर स्ट्रेक्स के बारे में 62 मुकाबले खेले गए तीस मुकाबले पहले बल्लेबाजी करने टीम जीते हैं और तीस मुकाबले यहाँ पर चेज करने टीम जीते हैं यहाँ पर जो एवरेज स्कोर 151 का है पहली पारी में और दूसरी पारी का जो एवरेज स्कोर है वो यहाँ पर 136 है तो आप समझ सकते हैं कहीं ने कहीं बल्ले बाजी के लिनुकोल है मगर BA 11 तरिची की बल्ले बाजी जो है वो कुछ खास रही नहीं है इस टूनामेंट के अंदर अब देखना होगा आज के इस मुकाबले में BA 11 तरिची की टीम करती क्या है वैसे अगर बात की जाए तो यहाँ पर पेस वर्से स्पिन को भी देख लीजेगा 53% विक्टे जो है वो स्पिनर गेंद बाज चटका रहे है और 47% विक्टे जो है वो तेज गेंद बाजन चटका ही है 60 विकट मिली है स्पिन को और 53 विकट मिली है पेस को तो यहाँ पर आप दो spinner गेंद बाज और दो तेज गेंद बाज अपनी fantasy team के अंदर रह सकते हैं सासथ में आप सो लोग कल्यान बुक के साथ भी जॉइन कर लीजेगा यार लिंक है डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर ऍसमार को लिंक है अब चाफिए कर लीजेगा यां पर यहाँ पर पिशले किल के मुकाबले में भी गेंद बाजों ने लाजवाप गेंद बाजी की थे और मुकाबला जो है वो काफी बड़िया रहात है आपकर तो पताइए आपको कि यहाँ पर न錢लाज रॉयल केंग ने टॉस को जीत लिया है पहले गेंद बाजी करने का डिंडले लिया है और यहां से बस कुछी तेरे मुकाबलाश शुरू होगा मगर उससे पहले fantasy team की बात करते हैं fantasy team में कौन-कौन से खिलाडी जाहे हैं वो आप रखना चाहेंगे यह देख लीजेगा तो बात करते हैं नेल्लाई रोयल किंग की तरफ से यहां अरुन-कारतीक को टीम रसके हैं यहां पर आजीतेश ङरु सवामी दोन longing कार लीजेगा यहां समस्ट में चाहेर और यादर के लिए रांसीं सोनु यादव को आप टीम में रख लीजेगा यहां पर बात की ज़ाए तो जी को श्री Richard Nijnijn नहीं यहां पर यहां यहां पर श्री निरेंजन यहां पर श्री निरेंजन को भी है ऐस ओो तरुनल्णर टीम में रख लीजेगा गेंद बाजी के लिए यहां पर S मोहन परशान जो है वो काफी बढ़ आगे इंद बाजी करते हैं एम पे मौंजी जो है वो काफी बढ़ आगे इंद बाजी करते हैं साथ में अगर बात की जाए तो यहां पर जो है लक्ष जैन है मुझे तक आज अच्छे रण मनाएंगे साथ में आप डेरियल सुंदर फरारियों कर दिए डेरियल सुंदर फरारियों भी काफी बढ़ा यहां पर खेलतर जाते हैं और यहां पर बात की जाए तो जी गोड्सन जी गोड्सन को भी रख लीजेगा और रहे बीए 11 तरिची क में रख लीजेगा और यहां पर टी रजिए तो खेल नहीं रहे आर सलिम बर्सन को आप तेज गिंदबाद रहसते हैं यहां पर कप्तान के लिए मेरे हिसाब से तो भाई कप्तान के लिए यहां पर राम सिंग सोनु यादव अच्छे खिलाडी रहेंगे और उग कप्तान क मुकाबला बस कुछी दिर में शुरू हो रहा है और सासत में कल्यान बुक के साथ जॉइन कर लीजेगा लिंक है डिस्क्रिप्शन में लैच्छर में पिन कर दिया है उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रेट करिएगा खेलिएगा और जीतिएगा यहां पर टॉस हो चुका है इस मुकाबले में नेलाई रॉयल किंग ने टॉस जीता है पहले गेंद बाजी करने निने लिया है बीए 11 तरिचे की टीम अब पहले बाजी कर रही है बतादे आपको बीए 11 तरिचे की टीम अपने 6-6 मुकाबले जो हार चुकी है और नेलाई रॉयल किंग जो है वो प्ले पहुँच चुकिए अब लीग मेच बीजित कर जो है वह आगे बढ़ा जाए यहाँ पर तो बता देंगे आपको की टॉस हो चुका है इस मुकाबले में टॉस जीता है ने गेंद बाजी करने का डिनाय लिया है तो आप सो लोग जूड़ जाएगा लाइक करिए का सबस्क्रा वन टोस डिसाइडि टो बोल फर्स अनले करेंगी बॉलिंग और बीए 11 तर्ची की टीम करेंगे बल्ले बाजी यहाँ पर जलते हैं जो आप कफ्टान जीर कप्तान इस टीम के नदर कब्तान इस टीम के इंदर हैं कयां पर मुकाबला जो है वो शूरी होँने वाला है नेले रोयल किंग को सपोर्ट करेंगे उमीद करेंगे रोयल किंग की नहीं है अगर इस मुकाबले को जीतना है तो B.A. 11 तरिच्छी को एक बड़ा स्कोर करना होगा वो उनसे थोड़े से मुश्किल की बात das one less उनसे हो नहीं पाएगा कहीं नहीं अब देखते हैं और यहां पर किस तरीके से मुकाबला चलते नदर थोड़ी दिर में ही प्लेयर जो है वो ग्राउंड के अंदर जो है यहां पर आते हुए नजर आएंगे तो आप से लो लाइक करिएगा सब्सक्राइब कर दीजिए यहां पर और जुड़ जाएगा हमार साथ यहां पर इस मुकाबले के अंद दर मुकाबला यहां से यहां से शुरू होने वाला है और देखते हैं किस तरीके से यह खेल चलता है जी आँ किस तरीके से खेल चलते नदर आएगा और मेरे इसाफ से बढ़िया मुकाबला जो है वो चलेगा तो लाइक करिएगा आप सो लोग सब्सक्राइब कर दीजिए को और जुड़ जाईएगा हमार साथ मुकाबले में मुकाबला सूपर से भी उपर रहने की उमीद रहेगी अब देखते हैं क्या होता है बस प्लेयर जो हैं वो ग्राउन की तरफ एंटर करना शुरूंगे बिल्कुल गौतम बाई जुड़ चुके हैं अरुन कुमार साथ इस मुकाबले में शुरू भी रही हुआ विकेट मांग रहे हैं और विकेट मांग रहे हैं डियू टू बैड़ लीजिए डियू टू बैड वै वह आपको पता लगए उससे बहुँ कर देए आको कि मुकाबले में यह कौइज और व हांब बारिष पहले हुई गयूंगे रहे है यहां पर क्यों बैटिंग करवा रहे हो जोग सबाट कवर्स बिचाए गए थे कवर्स बिचाए गए थे यहां पर कहीं ने कहीं मौसम जो हो खराब था अब हो सकता है शायद कवर्स को हटानी की प्रेक्टिया जो हो शुरू हो रही है तो यहां से कहीं ने कहीं मुकाबले में देरी है प्रची देरी है मुकाबले में और यह मुकाबला हम क्यूं देख रहे हैं मुझे भी मैं यह कि पहर जलदी घ्राउंद सुकाथ ede भाई में आज फर्स चार पच्छ के पचास पसे पहले शिरू आ गया था दन्यवाद भाई मिस्टर गौतम भाई ऐसा ही डेडिकेशन चाहिए अगर ऐसा डेडिकेशन बल्लेबाजी में क्या बीए 11 रिची की टीम कर पाएगी कवर सटा रहे हैं चदरे बिचाई हुई है कहीं ने कहीं इस पिछ के ओपर तो वह भी हटाया जा रहा है तो यहां पर अभी बारिश चलते मुकाबले में देरी है अभी बल्लेबाजी करने आ बारिश जरूर हुई थी यहां पर मगर उसके बाद कवर्स मंगा लिए गए थे कवर्स डाल दिए गए थे पिछ के ओपर अब मुकाबले में ऐसा लग रहा कि कवर्स हटाए जाएंगे भाई MP उज्जेन में बारिश गिर रही है भाई दिल्ली दिल्ली में भी बारिश यह सब्सक्राइब अब अब आपने मेरा नाम लेकर हसे क्यों अपने कमिंट हैसा कर दिया था पहले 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 कमिंट आपका मैंने पढ़ाता आप कहड़ते अनोट कर दिया है तो मैंने विकेट की मांगी दें पहला कमेंट करते ही आपने लिखा था अरुन कुमार भाई लिख रहे है और अभी से ही विकेट आपने ले लिए तो यह थोड़ा सा हसी आगे मुझे आप भाई बंगले सोच अफगाइंससान के ज्यादा है गोलशन मिश्रा जुड़ चुक नहीं मार देते हैं 110-120 तो मार देंगे मिश्टर गॉर्तम भाई उसके बाद इंका भगवान बरुसे की इत्वाजी है और कहीं ने कहीं इस मुकाबले में बारिश चल रही है तो अपने कमेंट्स वह आप भी कर सकते हैं अपने कमेंट्स वह करते रही है और जुड़ रही ह सुखानी का अवर कर लिए क क्यों कर रहे हैं क्यों भाए तो बार का मैच है वह सकता है 15-20 मिट के इंदर मुकाबला शुरू करतें मेरा सवाल यहीं रहेगा कि क्यों क्यूं सुरू कर रहे हैं यहाँ यहाँ पर पूरा लॉस का पूरा कट करो बुखत करो राम से खेलो या पावर फ्ले में देखना तीन चार विकिट देखना अरे दस ओवर फ्ले प्रॉफिट लो अफगाएंस जीतेगा ओके फूल प्रॉफिट लो गएंस जीत हार तो मैच की बात है बात की बात है माँस कट करना ट्रेडर की आदत होती है लगातार एक टीम बैठना बेवकूफी होती है आज राजू पूरा दो क्या दो माला करेगा अज़ा जगा बंदू भाई बता रहो वह तो रण मारेंगे बाठ टीम भी तुर रण मारे एक बाल में तीन विकेट ने कर सकते हैं बाई बिल्कुल नहीं कर सकते रंजीत हम तो नहीं कर पाएंगे आप कर लिजिए गर ऊपन भाई कह रहें द्रीम तो दो ड्रीम बच्चो बता दिया बहिए शचाइंग मैंने पूरा एपिशुट बता दिया ड्रीम लावन का इस वन सिस्टी नाइन नाम से बीस ओवर में जीच जाएगा अफगानिस्तान बाई बीस ओवर में वन सिस्टी नाइन बोल रहे हैं यह यह तो बहुत ज्यादा स्कूल बता रहें क्यों अपने घर में खेलता है बागिश चांसे जीतने के लिए मगर देखिए बागलेस अपने घर में खेला लॉसकर बुखाट कर लो इस चीसे चोटा बाउब 15 पैसे में क्या कामाल होगे तुम मैं तो आज यह में देखूँगा बड़ी मुश्किल सब प्रों बनाता हूं सब ये कहा जाते हैं TNPL वाले बिलकुल बाई सेशन का खेलना ही बंद रहा है एक और बेस्ट साथरन होगा कि नहीं बाई बिलकुल नहीं होगा इतेश बाई खेला हो गैप पेला होगे बी एलम तृची की टीम का बाई राकी गुपता बाई कहने हैं बोलो सर जी आप बोले हम बताएंगे ना भी ऐसा रख दिया आपने बोली नहीं पारें हम आज का मैश फिक्स है बिल्कुल बाई इंका सुझीर बाई क्या बता है इंका सभी फिक्स सब्सक्राइब लोग कहां सब्सक्राइब राजू एंड फ्राइलियों के बाद उनको भगवान बरोसे यह टीम रहती है कब चालू होगा मैच बारिश की जोर से सब्सक्राइब कर दीजे चैनल को और जुड़ जाएगा हमार साथ तो यहां पर साथ बचके पच्चिस मिनिट आपसे दो मिनिट के बाद मुकाबला शुरू होगा जिया अपसे दो मिनिट के बाद या तीन मिनिट के बाद मुकाबला शुरू हो गया अपना बाइक कोमेंटरी बहुत अच्छी करते हो धन्यवाद बहुत नितेश सल्वी भाई आप सब लोगों का प्यार है और सपोर्ट है भाई और आखी उता करें भाई बोलो क्या बोले भाई बोलतो रहे हैं गुल्षर मिस अच्छी की टीम और डेड़ सो पार करेंगी मेरा सवाल है किसी बाई से कोन कहता है जिसको जिगरा हो बता दीजेगा कि आज बीए इलावन तरिची की टीम क्या डेड़ सो पार करेंगी क्या लास्ट मैच में दस हदर का विन हुआ है फस्ट रैंक पर मुबारको टाइकर श्रॉप भाई कल हमारा भी जीत हुआ है क्या लाजवा मैच खेला है मधुरोई पैंतर्स ने और जो लोग कहते हैं मेर क्यों वहाँ चुकी है मुझे नहीं पता कैप्टन किसको ले भाई राम सिंग सोनु यादव कर सतने भाई कप्तान अरुन कार्ति को अच्छी चोईस रहेंगे आप सो एक सो बीस अरे डेड़ सो बतावाई डेड़ सो से उपर बालेंगे क्या चले के राजकुमार जो हैं व सब्सक्राइब कर दीजे चैनल को और प्लेयर जो हैं वो ग्राउंड की तरफ आ चुके हैं संदीव और के हाथ में गेंद है और बीए 11 की इज़त जो है वाज बढ़ ले बाजो के हाथ में पिछले मुकाबले में 130 भी चीज़ नहीं कर पाए डूफ पोनल भी कह रहे हैं ए एक बार जीत दिख रही थी आखों में वह चीनली प्लेयरों ने एक पहला मुकाबला जीतने का मौका मिला वह भी हरवा दिया भाई यह खेल क्यों रहे हैं सीधा एडर को उचिता दो भाई बिल्कुल ऑल्वेस बीश्वर भाई मैं तो खुद कह रहा हूँ जीदे को हम भी सबस्कर लिजेगा मुकाबला सूपर से ऊपर हो‌ηए m Laz में टीम उसी तरीकी की बलेबाजी करेगी जिस तरीके बलेबाजी हो करते हैं चले देखते हैं क्या होगा में प्रयर जो है वह गंगाश रिधर राजु और के राजकुमार जो है वो ओपन करने है प्रयुग मेरे हैं पहली गेन थी सठीगए यहां पंडे के बार गेन दो उच्छा लिए और विकेट कीपर के दस्ताने में कोई रण नहीं मिलेगी तो पहली गेन है वो एक और डॉट गेंज यहां लगातार दो डॉट गेंद आ चुकी है लवली प्रकाश फाल प्रशांथ कुमार जी हमार से जुट चुके है घनेश भाई शारी का नाम ले लिया भाई यहां पर और लव लाइट वाई घुट चुके हैं कुछ से टीम के साथ है लव लाइव भाई आज किसीने कोई बता था मुझे कि लव लाइए डैथ बही here कहीं न कहीं बीए 11 तरिची के साथ है जी यहां बीए 11 तरिची के साथ है मुझे कोई कहरता लव लाइफ डेद भाई तो क्या बीए 11 तरिची के साथ है या फिर हाफ नेले रोयल किंग के साथ है चलिए यहां पर बात करते हैं अगली गेंड के तरफ यहां संदीप वारेर हैं गेंद बास अंदीब ओरर के ओवर की अगली गेंद बढ़िया गेंद यहाँ पर कोई रन नहीं मिलेगा एक और डॉट गेंद लगतार तीन गेंदे हो चुकी है और बी ए इलावन फुल फॉर्म में है इतने फॉर्म में है कि इस लीग में अभी तक एक भी मैच नहीं था इस तरीके से आगे बढ़ता है लाइक करिएगा सब्सक्राइब कर दीजे चनल को और जुड़ जाएगा हमार साथ लगातार तीन गेंदे हो चुकी है इस सब्सक्राइब कर रहे हैं उनकी बेस्टीम है इसको सपोर्ट करेंगे देखते हैं क्या यहां पर कहीं न कहीं पसंद है आज कंप्यूटर बाइक करना है सब्सक्राइब कर देख लो कौन सा बढ़िया रहेगा वैसे तो फिर आपको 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 सब्सक्राइब बाइब बिल्कुल आज़ेगे सुजीत कुमार जी जुर्चुक है हमारे साथ गोरा बाई करें प्लीज बता दिए बाई आपको नौट कर दीजिए बता रहे हैं आपको जलिए हाँ पर सिंगल आता हुआ इस गेंद़ और सिंगल के साथ स्ट्राइक पे आते हुए के राज पर बेटी के हथेखर उनके लिए आज प्रे करूगा कब से कब 1.5 आनवारे बाई बिलकुल भाई माननथ चाही है देखो क्या करते हैं मैं तो आज TNPL में नहीं देखूंगा बड़ी मुश्किल से बनाता हूं वह सब कहा जाते हैं बिल्कुल बंद कर दो मैच हटा दिया क्यों यार मुश्किल है बिल्कुल मुश्किल है इसलिए कहता हूं जोइन करें सारे मुकाबले आ रहे हैं श्रदर राजू कैप्टर न बनाकर गलती कर दी भाई नहीं सही किया प्रपकंगा श्रदर राजू सही खेल लेते हैं बाई ऐसो की बात नहीं है आपर रॉन बाई करें विकेट पर नौट कर दिया है चौधा तक मारो फार भाई राजुकॉपाल खेलेगा बाई बाई राजुपाल का देखना पड़ेगा मुझे प्लेन लावन राजुपाल इंफ प्लेइंग सब्सक्राइब कर दिया है बड़ा जिखा दिखा दिया है इन पर इतना भरोसा प्रितम बाई जुर्चों के हाइए भाई यह फाल्तु तो बढ़िया मैच हुए पंडित भाई बढ़िया मैच हुआ सब्सक्राइब करिए चैनल को रोहित यादा भाई स्कोर हो चुका है चारन बेड़ा के पहले और कि समाप्ति होती भी स्ट्राइक पर 20 वर क्या पूरे बल्लेबाजी कर पाएगी बीए 11 तरची की टीम देखना होगा पैसे लास्ट सीजन में भी सलीम स्पार्टन की टीम अप तो यहां पर वाइड से रन्ससक्राइब कर रहे हैं कर थाइग रल्ट होता है तो तीड जी तीन लोड निक पर दीब बार बार नहीं करो पिछली बार किया था 130 बने थे मैं करें कम सब एक जीत तो होती जीता जीता है मैं चार जाए उस टीम पर मैं क्या भरोसा करूं पता नहीं है इनके ओनर देख इनके ओनर तो टीवी सामने देखकर छुपके देखता हुए क्यों पकड़ना ले किस टीम को ख़ीद लिया आपने जिस लोगोटे नौट किया है वो सब लोगोटे ऐसा नहीं है बाई देखें लेंगे विकेट लेंगे विकेट एक पर फिर से ऑस्टन के बाहर ये कियां थी कट करने गए कोई दोर बल्ले का संपर्क हुआ नहीं यहां पर डीपी धननजे बाई जुर चुके हेलो कह रहे है सब्सक्राइब करता है बिल्कुल ले सकते हैं अगर दसरन हो जाएंगे मुश्किल लग रहा है विटेश बल्ला तो घुमारे के राजकुमार में लता है विकेट जाएगी इनके अभी अब बनाते नहीं है आज बॉल त्रिची सापको दोका देगा देखना डेट सब्सक्र पीटर से करता करते हो ना बाई बिल्कुल बाई बिल्कुल सही कहारें बाफिर से अंदर आती वी गेंती थार्ड में की दिशा में खेला जरूर है एकर मिलता हुआ इस गेंद पर स्ट्राइक प्र आते वे बल्लेबाज यहां पर गंगा शिर्धर राजू पांच रन हो उसको पता ही नहीं इसलिए रंदे रहा है उसे पता है बाई कि करन मनाएंगे मिश्टर कॉटम सही कह रहें आप संदीव वॉर्यर वैसा देखा जाए सीजन जो है वो उतना चुछ खास नहीं इस बार यासिर बाई करे मुलग राजू लगता है इनको किसी ने बताए नहीं इनको को पूछता ही नहीं है इनको आता ही नहीं है वाई चलिए अगले गणा शिद्र राजू को फटकी वी गेंस बार फिर सासी देवल्द से खेला है एक रन लेनी कोशिश कोई रण नहीं मिलेगा इस गेंद पर पांच रन हो चुके हैं पिना कि सनुस्तान के इक तर सव इस जीत नहीं पाई यह जीत नहीं पाई आज फाइटीं टोटल बनेगा है एक बाकि जिस हिसाब से गेंद बाजी हो रही है तो लग नहीं रहा कि बनाएंगे लगता डॉट गेंद हो चुकी है चार गेंद हो गई है इस ओवर की और राम सिंग सोनु यादा हो सटीक लाइ इसा बढ़िया है गल्फ्रेंड से बात कर लें इसकी ना हो तुम चारे कॉमेंटरी देखी रहे हैं विचारे उनसे मैं बात कर लूगा भाई राजी आउट हो जाएगा चले पर फिर से ऑस्टन के बाहार कट किया है गेंद को गेंद जा रही है थर्ड महीं दिशा में एक और मिलता हुआ गंगा शिर्दर राजू को स्ट्राइक पर आते हुए के राजकुमार इनको बैटिंग करनी नहीं आती है यह जो भाई कह रहे हैं काका भाई परस तुम्हें तुम्हें अपने मौह मौहलने में भाई कविट पर कविट दे जा रहे हैं अच्छा सा लिए व सब्सक्राइब को कमेंट बहुत तेजी स्यार थोड़ा की चुगा इनके मुझ चुपाने के पर या सिर्वाइब करें इनके वह भी कह रहे हैं टीवी देखके आरे आत जीच जाओ कम से कब आस तो जीच जाओ कहीं ना कहीं यहां पर जो है मुकावदर चल रहा है बाफिर स सब्सक्राइब करें बात करने के लिए सिर्व राकेश मर्ग करें विकेड मिलेगा जिया 69 प्लस बने है क्या अरे इंडिया टेस्ट टीम में सिलेक्टर का नजर नजर इस मैच में होना चाहिए टीबीडेल भाई देखो क्या होता है टाइगर टाइगर भाई भी जुड़े सब्सक्राइब करते हैं तो वही कर रहे हैं बीटी के बल्लेवाज आज एडवेंचन कर दिया है भाई बिल्कुल सही किया है थर्ड वर में बाउंडरी आएगा बिल्कुल सब्सक्राइब करते हैं बीटी वालो भाग जाओ इंडियन टेस्ट टीम बिल्कुल सेलेक्टर दे रहे हैं बहुत देखी रहे हैं इनको मत करो उन भाई मरुन भाई क्या कर रहे हैं भाई ये क्या होगा आज भाई ऐसे होगा शाइब करो जैसे खेल रहे हैं वोपेंदर भाई ये खेल ही क्यों रहे हैं समझ में नहीं आ रहा है दो किटीपर के पास बॉल जा रही है दोनों हो ज़ो है वो खेल रहे हैं लेकिन मेरे दोस्त के पास गर्फिंद आफ रखेंगे तो नहीं होगा इनसे रहा है आपको कौमेंटरी में रौना का रही है बिलकुल परदीप परिंदबा क्या करें यह फ्रूं आप से बात करो शायद क कॉमेंटरी कर रहा हूं कॉमेंटरी से फुर्सत मिलें तब तो गल्फेट मनाएंगे यार बीटी के मालिक सोच रहे है हमने बीटी में क्रिकेट वाई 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 चलिए टॉप एज लगा एक फिल्टर नीचे आएंगे लिजिए आरुन भाई विकेट मिलता हुआ पहला सब्सक्राइब हो चुकी है के राजकुमार होते हैं कैच आउट से नमें बनाकर आउट हो गया है बहुत बहुत तुछी टीम को बेज़ो एक हजाश साथ का का या शुबाई ऐसी होगा बीटी में अफ्रोड वाई क्या होगे क्या क्या संधीवर जैसे बोलन पे नहीं लग कर दो यार आउट करतो दिया किती माइं करेंगे मैं मैंच में रौनो कर दिए दन्यवाद परदीप पंडित भाई धन्यवाद आप जूड़े है मारसाथ सदनान कारे भाई कहने हैं सर बीटी के माली कर रोड़े रहे होंगे बिल्कुल बीटी का आज कुछ कितो करो भाई मैंने पिछले मैंच में करने की कोशिश की थी इन्होंने कुछ अच्छा किया था मार जब बल्ले बाची की थी ना मन के मन कर रहा था कि बैट लेके मैं के पीछे दौड़ू जरूर शीबुबाई जुट चुके हैं मारसाथ सर यह बहुत खराब तीम है बिल्कुल सर कि पसंद आये थी वह मेरी टीचर है रहे वाई वाक्या वाता है रूंबाई को मैं बता दूंगा उनको लो क्या बात है टेस्ट दोरण पर आये वह बीटी के प्लेट टेस्ट में अच्छा खेलते हैं बल्कुल भाई रौकी मैं तो गलती कर रहा हूं इंडियन टीम में इन और मेरे सब से शरांटी जो हैं अच्छा खेलेंगा बीटी से अच्छा नेपाल वूमें खेलती अप्रोच इतना इतना मत कर रहे हैं तो जी एस राजू को आउट को नो चाहिए विल्कुल भाई आउट होंगे यहां पर आप कमेंट बढ़िया करते हैं भाई धैंको बाई ने नया नया ओनर आयो बहार से कहीं आगया होगा काई टीम लेनी है कई बीटी टीम मनाई होगी उसने तो देखा नहीं हो कि तरह प्रफर्फरमस रहेगा इन प्लेयर को आउक्षन में रखता और करता को ने इनसे चत्तो हमें रख लोग वेस्ट इंडिस बेजो उनको रजीद भाई कहा रहे हैं और उन्होंने पैसे नीदिये निखेल रहे हैं दोनों ही मेरी टीम में हैं एस्टी और राजू हम कर देंगे तो वह सूल हो जबादेंगे बिल्कुल यासर बाई ऐसे तो वैसे करवाई देंगे प्रेडिशन में लाइक करिए आप सब्सक्राइब कर यह चैनल को जुड़ जाई का मार साथ मैं क्या बताओ यार मिरों कमेंट देखके इतनी हची आयती है लोग का जो विचार है वो काफी बढ़ी आए को जीद भलावाई कह रहे हैं अंजाव संगर संग कहां से बोल रहे हैं आप प्र देखते हैं क्या होता इस मुकाबले में लाइक करिए बीटी की टीम को आईसी सी कितनों से रेंकिंग बन मिला है वाओ चले एक और बढ़िया शौर्ट था मार से बढ़िया फेल्डिंग अच्छी थी यहां पर एक और डॉट गिनाती विए तीन ओवर समापत हो चुके साथ रनेक में की नुकसा बाई बिल्कुल बाई हम भी ऑक्षन में जाना चाहिए हम तो सिर्फ पावर हिटिंग पर भरोसा करता हूं बाई बिल्कुल क्रिकेट बहुत बहुत जाईए ट्राइल दे दीजिए लेही लेंगे आपको जी आए पर फिर से यहां पर सीधी के इन्ती टॉपश लगाए फि अंग्सान पर जट का लग गया है टॉपश लगा सीधी गेम और बिलकुल मीडूप का फिल्टर ने गलती नहें करी अरुन कार्तिकटे फिल्टर और एक और विकेट मिला है जी यहां लेहां बहुत मुश्किल हो रहा है इन के लिए वांखळे की पिस पे में भी लखना सब्सक्राइब दूसरी गेंद पर आउट हो गए जफर जमाल आए तो मुझे उनसे उमीद थोड़ा सा बड़ बड़ा शॉट खेलेंगे आठ रंद दो विकेट नुकसान पर तीन देशन दो गेंद हो चुकी है जिस मैदान में खेलना जाएंगे वहां बालिश बंद नहीं होगी बिल्कुल सही बात है इनके लिए वांखड़े भी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप यार कभी तो त्रिची को जितवा दो बाई सूरज भाई मैं मैं पिसले बाद जितार तुरा था है ट्रेडिंग हुई थी म खुब बात नहीं निकल रही है मेरे मुझे गोतम भाई क्या कर सकते हैं और मुकाबला जो है चल रहा है क्या यार क्या यार मैं भी सेशन में कर दिया था दोजार से पूरा शुच माई यस तो करना नहीं तो तिरिची की बैटिंग में यस करना बेकार है अभी जफर जमाल आए है इनके हाथ पैर जोड़ लीजिक अब सब 36 मारत अगर बढ़िया है आप मत बोलिया अच्छा केले के वाई आशोग भाई पर कुछ नहीं बोल रहा हूं चले जफर जमाल आए है पर अगली गेंद इस बार डिफेंस कर दिया इस गेंद को आठ दिस्क्रिप्शन में पिन कर दिया है उस लिंग को क्लिक करके WhatsApp मेसिज करिएगा और अपनी ID ले लीजिएगा आज ही अगर आप 200 पर डिपोईट करते तो आपको 100 पर का फ्री बोनस मिलता है प्लस पहले डिपोईट करने पर आपको 20 परसंट का बोनस एक्स्ट्रा मिलता है प्लस 100 पर की फ्री बैट भी आपको मिलता है जाकर जॉइन कर लिजेगा कल्यान बुक को लिंक है डिस्क्रिप्शन में पिन कर दिया है उस लिंग को किलिक करके WhatsApp मेसिज करेगा और अपनी ID ले लीजिएगा यहां पर जो minimum deposit है सिर्फ 100 पर का है minimum withdrawal सिर्फ 100 पर का है और यहां लाइज दे सत्य जो भी मुकाबले चल रहे हैं क्रिकेट हो चाहिए फुटबॉल हो टैनिस हो कोई भी मुकाबला हो सारे मुकाबले आप लाइज दे सत्य तो फ्रट जॉइन कर लीजेगा कल्यान बुक को लिंक है डिस्क्रिप्शन प्र पिन कर दिया है जफर जमाल के बल् होमद दानिश भाई आपका नाम ले लिया है और यहां पर नवीन कुमार जुट चुट चुके हैं लाइम मैच किसको देखना है मेरे पास लिंक भाई तो लिंक है तो भाई लीजिए हम भी एक लिंक देते हैं आपको कहीं ने कहीं आपर सैफ खान भाई भाई ट्राइल में हम को चूज नहीं करेंगे क्योंकि ठीएन पी वालों को सिर्फ सबको रुनाना होता है और क्योंकि आसु हैं बाई नहीं कर लेंगा बीटू को अपनी इनिंग डिकलेर करनी चाहिए बाई हाँ और सब्सक्राइब करते हैं इस मुकाबले की मगर यहां से अगर बात की जाए हेलो सौर हवर यू ब्लैक लवर भाई बढ़िया है उससे आप बताईए आप कैसे हैं हेलो ब्लैक लवर भाई डैविल भाई जुर चुके हैं हमारे साथ मुकाबले में तो मुकाबला चल रहा है और टेस्ट मेच की तैयारी जो है वो देखने को मिल रही है यहां पर आप बन रही है 56 होने के लिए मगर यही πारा कि इंडे बची है क्षिए आंपर जो है ठारर नहीं उननिस रन मना सकते हैं क्षथरे सान म nämlich बिए आप देखते जाफर जेलिके ब्लबाद सिंसें कि इनको खेलना आता है इनको बोलो जाता है कि अब देखो खेलेंगे यह यह फेलेंगे आखरी कके भी लेवन त्रिटीम कोशिश बहुत कर रहे हैं कोशिश बहुत कर रहे है का चू के बढ कोशिश चल जा रही है सामने मेंOne अफर जहां सामने मौझूद बलेबाज कर दूसरी निपन पठकी भी घरेइप फिर से बढ़ा शॉट कहले ले इस बार गेंद के मिडविकेट दिशाम में एक रण मिल गया है इस गेंद पर जियां इस एक रण के साथ गंगा शेरसर राजू स्ट्राइक पर आ चुके हैं बाइस रंद दो विकेट नुकसान पर चार दस रंद दो गेंदे हो चुकी है इतनी भी तारीफ मत करो जमाल की कहीं जमाल का कमाल अरे डेगे उत्सकी आपर देख न होगा इस्ट्राइक पेंगा शिद्र राजू राजू जो है वो अपने 50 पूरे गाएंगे करते हैं आज का मैच विन कॉन करेगा नलाई रोयल किंग प्रतीक शुमन भाई खिलेश भाई करें हूँ बिल बिन भाई मेरे तफस्त तो नलाई रोयल किंग पकड़ियेगा आज यहां पर जी एस राजू का आउट को बैक जैराम भाई क्या बात होगे भावक हो गया है यास सिर्व भाई 36 की उमीद करने क्या बारिश होनी शुरू हो रहे ही के मुकाबले में हो जाए तो काफी बढ़िये रहेगा यार इनसे ना हो पागा यार यह राजू में तो अच्छा खेलता था इसमें क्या हुआ हुआ है इसमें क्रिकेट को भूलाना है तो केलने ही क्या नहीं है देसे अच्छा कहलता हुँ यह आई लिए जना कीले यह फूलता हुआ हो आगा भाई खाना खालू भाई शुकुमार भाई बिल्कुल खाना खाली जी आप मैं रोक थोड़नों आपको कहीं न कहीं अखिलिज भाई करें वट्षियो ने मैं दिवाकर मिश्रा है मैं हो दिल्ली से आपके लिए कॉमेंटरी लेकर आओ इस मुकाबले की नितीश निदेश गोपाल को सब्टिडूट पर भगा दिया है क्या बताओ जो भाई बता जिते हैं आपको अपने प्यार से पूछा है तो बताएंगे आपको यहां पर जी हां स्कोर के अगर बात की जाए तो स्कोर हो चुका है तैसरन दो विकेट नुकस्तान पर जफर जमाल जो हैं वो छे श्री नंजन टीम में नहीं है और निदिश राजगोपाल टीम के अंदर है बैटिंग करेंगे आज यहां पर रौकी भावुक हो गए हैं अपनी पुरा दिन और मैचस में टीन पेल में उड़ा दो यह रोल्स काव है मेरा बाई बिलकुल सही बात है यासिर भाई जैराम भ घर पर करोल बाग रहते होगे आप बिल्कुल मिलनेंगे कभी मौका मिला तो यहां पर भुजे भाई कहने आउट कर तो भाई भाई यह फरारियो एड जमाल को साथ खेलेंगे तो कुछ रन होगा राजु भाईया बोलो नेक्स्ट येर इंडिया के टेस्ट में पक्का बिल विकेट नुकसान पर यासिर भाई कहरें बारार मनन जाए बस आकरी ओवर में खेला मजा आ जाए लगता है अंपायर भी सोच नहीं कि जल्देल्दी खतम हो जाए यह मुकाबला तो क्या होगा यह मुकाबला खतम देखना होगा आप सो लाइक करिएगा सब्सक्राइब कर दीए चंडल को और जुड़ जायेगा हुमारा साथ लाइव हंदी कमेंके साथ यहां पर हलकी पूदा मादी चुरू हो रही है ल की बूदा बघन ही तैज बूदा मादी हो यहां पर मैच नहीं हो बस आज बीटी विन करेगा देखने भाई लोगो इतना जोश लाता कहा से हो जफर जमाल को एक गेन पटकी वी गेन इसको खेल दिया थार्ण में दिशा में बारिश हमको हमेशा ले डूबा है रौकी भाई बारिश हो रही है भी वह खेल को चला रहे हैं शायद पाशिन सावर से हैं अमपार सोच रहे हैं बारिश चली पाशिन सावर है टीन पर के बोल डाइटर को मूँब रौकी भाई आपार जानता है बीटी जहां देर नहीं सही कहरें अपना महिंग सिंग भाई चली एक बाद फिर से अंगा शिदराजू को स्लोर वन गेन थी खेल दिया थार्ड में की दिशा में बॉक्स बना लिया था पर नो लौज नो प्रॉफिट बिल्कुल सही रहे हैं अंप्पर मुख जी वाई क्या हो गया क्या होगे को मेंटरी आप करने हैं मत रहे हैं जल रहे हैं बिल्कुल चल रहे हैं चे वार तो खीची देंगे शे और तो खेची देंगे कम से कम ये जबार जमाल कॉस्टन के बाहर सीधे भलत से खेला है इस गेंड को गेंड जाती है फिल्टर के हाथ में कोई रेंड नहीं जी है अभी तक सिर्फ तीन गेंडे हुई है इस ओवर की एमपे मौंजी जो है वो गेंड बाजी कर रहे है स्कोर हो चुका है 26 रंद दो विकेट नुकसान पर क्या 30 का अखड़ा क्रोस कर पाएंगा तीन गेंडे बची है इस पारी की एमपे मौंजी तीन चार विकेट ले ले भाई ओके नो बाउंडरी इस ओवर मूड बनेगा तो अमपार रोक देगा भाई बिल्कुल सही बाद डैवल भाई हल्की फुल की बुन्देवांदी हुई ती शाथ रूक रही है बाजिश यसलिए अमपार खेल को रोक नहीं रहे एक पर फिर से जफर जमाल है पर जोफर जमाल स्ट्राइक पर यहां पर स्लोर वन गेंद सीदे वला से खेला जरूर है फिल्टरने के इनको फिल्ड कर लिया एक और डॉट गेंद आतीवी जी यहां यहां पर ओवर की दो गेंदे बची है और यह लंबी 50 में बनें पर यहां तर पुछ जाएगा यार अंपार बैटरिंग करने आया बीटी बारा बारवे नंबर भाई बिल्कुल रॉकी वाइस को विकेट दिलाओ भाई बिल्कुल सही बात आफ्टर सिक्सोवर यासिर भाई बिल्कुल सही कह रहे है भाई मेरे नाम ले लो ग्यान प्रकाश भाई को नाम ले लिए डीवाई करें हम एग्राउन का लोकेशन तीन चार वाटर्ट्राइब करें किया करें कि अच्छा तो मैं बारीज बारीज देख भाई यह तो खेल को बिल्कुल ही कम कर दिया आपने सराज मैंने आज आने में थोड़ा लेट हो गया कोई बादिर पाटने बाए आज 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 किसको आउट करूरा हम तो बदे प्लेयर का चलिए आखरी गेंद बची है पिमॉंजी के इस ओवर की और यहां पर यह भी डॉड एक सिंगल आया इस गेंद पर छे ओवर में 27 रन मनाया है बीटी टीम ने छे ओवर 27 रन दोवेकेट नुकसान पर बीटी का स्कोर है फुल ट अधर दसरे में खेल रहे हैं तो आप सो लोग कल्यान बुक के साथ जॉइन कर लीजेगा यह लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइच मना पिन कर दिया उस लिंग को क्लिक करके आइड करके वाटसम मेसिज करिए और आपने आइडी जो हो ले लीजेगा यहां पर जो मिनमुम लिंक को लिंक है डिसक्रिप्शन में लाइच मना पिन कर दिया है उस लिंग को क्लिक करिए वाटसम मेसिज करिए खेलिए और जीतिए आपर एस मोहन परशानत आए हैं कि इन बाजी कर लेगे राजु के 25 एस कर दू क्या भाई बारिश हो गई चले मैच रुक गया है मैच रुक चुका है बारिश और तेज हो चुकी है यहाँ पर जी हाँ यहाँ से इस मुकाबले में गर बात की जाए यहाँ पर तो बारिश ने फिर से खलल डाल दिया और बारिश यहाँ वो आ चुकी है ग्राउंड के अंदर और ग्राउंड जै वो ढग दिया गया है जी हाँ ग्राउंड जै वो कवर्स लेके दौट रहे हैं आपर ग्राउंट्समैन और मैच को रोग दिया गया है और देखिएगा 6 ओवर के बाद करेट 6 ओवर के बाद इस मुकाबले को रोग दिया गया है बारिश काफी तेज हो रही है त्रिशी को कौन सी गाली भाई सुरज बाई लॉक्सकर्ट भी नहीं करने देते हैं स्टेट मैं हो जाता है बाई इन लोगा भी वैच देखने नहीं आती बाई बिलकुल नहीं आती उनको पता है खेले हैं कैसे है राजू पर लगा रहा हो 50 प्लस अब वेकिट आएगा देखना अब अच्छा लग रहा है बिलकुल भाई लॉक्सकर्ट बुक्सकर्ट जरूरी है और यहां पर इस मुकाबले में बारिश आ चुकी है और बारिश ने खेल को रोक दिया है अरुन भाई कह रहे बिलकुल भाई गया रहे सब्सक्राइब बिलकुल भाई लगता है नौट होगा फिर भी अस कर देता हूं यहां देखो इनका सिस्टम नौट कराने का है यह कहीं न कहीं अब यह 11 का भाई बंद करो टीन पिल बेकार यह सब्सक्राइब बिलकुल भाई लो रेन आ गई चलो अच्छा है आपको टंड़ की टीम ने पहले गेंद बाजी करने निन्य लिया और 27 रन दो विकेट नुक्सान पर भी ए 11 तरिची की टीम का स्कोर है लग रहा है कि खेलने आये खिलाने आया समझ पर नहीं आ रहा है यहां पर मुकाबला जो है वो बालिश चलते रुख चुका है सब्सक्राइब काम नहीं रहता है तो मज़ा लेने के लिए आपकी कॉमेंटरी करते हैं परशांद यस ब्रो ओके तुमने किस भी लगा हो बाई परशांद पूसरें बाई कल किसी का मैच नहीं है बाई शाय टीन पेल वाले सेलरी नहीं देते हैं इनको इसलिए नहीं मारते सब्सक्राइब क्या बताओ वर्शा आ गई है अब ठंड ठंडी हो गई सब्सक्राइब सब्सक्राइब करते हैं थोड़े देर के लिए टेस्ट बंद किया जा रहा है बारिश की चाहिए बिल्कुल सब्सक्राइब करो अंदर करने के लिए लास्ट मैच नहीं रोग रहा था बिल्कुल सब्सक्राइब यहां पर बारिश चलते मुकाबला जो हो रुख गया है और खेल में अब थोड़ दिक्कत आ चुकी है और बारिश की चलते यह खेल रुख चुका है तो धन्यवाद बारिश का जो ऐसा खेल जो है वो रोग दिया है यहां पर और मेरे साब से चलना भी निचाहिए दुबारा क्या खेल रहे है यह बाई सोन्या सोन्या बाई जुड़ चुके हैं हमार साथ आज सम्पी विन है करेगी यह मैच कहा हो रहा है बाई तमिलाडू में हो रहा है कवीता खुमार ही बारिश आते ही लाइब वॉचिंग कम जाती है बिल्कुल सही बात है यार सब ज्यादा मजा तो बारिश में ले रही है वाई आज देश्यानवे परसंट चांसे थे बारिश होने के कल भी थे मागर कल तो मैच हो गया मगर आज जो है वो बारिश हो गया बीटी का मैच में सब्सक्राइब करने मौका मिलता नहीं है इन से बढ़ा तो लक्ष्मपती बारा जी खेलता है वह तो बैस्ट खेलते थे वह लोग है जो पर घर्च करके इनका मैज देखना फ्री है शाद टिकेट जो हो फ्री है शायद कृशी को टीम को हटवा दो या टीन पिल से बहुत हुआ है काश अब यह मैच ना शिरू होत लगा है वह पैसे तो अब बिल्कुल सही बात कह रहे हैं यहां पर बता दे आपको मधुरी पैंथर्स की टीम जैवो टॉर बहुत चुकी है कल प्ले प्लेयाउस केंदर चाय बिश्कूट रंदिर भाई इसमें DLS मेट हो क्या होग यह मैच नहीं स्टार्ट होना चाहिए बाइलकुल भाई सौन्या दरेकर भाई बिल्कुल कोशिश तो यह हमारी अफगाइससान का 37 नौट करवा तो तो सोर में भाई कितने मार के बैठे हैं नौ में नौ में बत्तिस मारें अगला और डाले है कौन अगला वर देख रहों द्यान रखिए उसके मैचे रात को होंगे शद 12 बजे होंगे या 11 बजे करीब होंगे शुबे 6 बजे करीब मैच होंगे यह से लिए खेलिए बाकि दहन्रेट तो आने वाली है एक जुलाए एक अगस्य दहन्रेट आ जाएगी दो चर मैचे भी आपको अच्छे मिल जाएं बिल्कुल सब्सक्राइब बिल्कुल सही भोल रहे हैं इनका सही चल रहा है मैस्टार्ट नहीं होगा तो क्या डिल्स होगा लिपू भाई मैच का टाइम होता है साधे-10 बजे तक अगर मैस शुरू नहीं हो देखने के लिए 10-45 तक या साधे-10 तक मैस होना चाहिए मेरे सा सब्सक्राइब से तो भाई डिल्स मेंतर के साथ 6 और मैस शुरू होगा तो शायद 30 या 35 दे देंगे आप अब आफगानिस्तान की कॉमेंटरी कर दीजे भाई आज बारिश को कहे देना के खेलने दो प्लेयर्स के साथ भाई देखो क्या होता है प्लेयर्स के साथ खेलेंग सब्सक्राइब दीएनल में आफ़ान में हो रहे है काफ़ी तेज बारिश चल रही है आश छहूँद नहीं जो तो गया तो मोस लीग फैसे मैं से और डी प्रेडिट इट सही होते हैं बिल्कुल भाइश देखो क्या होता है सुर्वे हुड बाई शोन्य बाई कह रहे हैं क्या खेल रहे हैं अब दा सोफ लगाया वाई बिल्कुल गलत लगाया आपने इनकी बल्लेबा जी ही ऐसी करते हैं क्या बता है आपको चलिए अफगाइंस्तान की पहली पहली गेंज वह डॉट गेंद है और दूसरी गेंद भी डॉट आ चुक है शाकिवर असन कर रहे हैं गेंद बाजी 32 रन चाहिए 202 गेंदों में और यहां से विक्टे चाहिए मगर मैंच लग रहा है एंप वालिश चार आरही यह अभी दिख रही है अभी यह बारिश ऑन है और रंदिर लॉकी कैसे हो माई बिलकुल बैदेखो क्या होता है यहां से मुकाबले में बारिश करें सलते मुकाबला जहां वह रुका हुए अभी तक 11 तरी की बल्लेबाजी की है वह काफी अच्छ तो नहीं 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 पलीज तेज हो रही है तेज है रखी प्लीज सुनामी लादव पर यह मैच ना करो प्लीज पर मैं खुद नहीं करने चाहता है इसमें को टीम देख लगता है कि चौरों का टाइम दो बिल्कुल बाइच चले बात हो गया सैथ इस not okay आउटिंग करो इस यार इंजाय करो रंदिर भाई रंदिर भाई 20 लोग भेज रहा हूं ग्राउड में भाई बहे जाएगा मैं आगे हूं सर और बारिश भी बिल्कुल भाई विरोध भाई विरोध भाई दाकर भाई बारिश भी आ गई यह चलिए मैंदन वर डाल दिया भा स्ट्राइक पे हैं और देखते हैं गेंदबाजी कौन करें तो पहला मैंटन ओवर आ रहा है यहां पर नाहीं आपका सब्सक्राइब कर लू क्या बताओ कर लो भाई बिल्कुल कर लो अब क्या करो गया है यहां पर जनेल सिंग भाई कहना है कितने ओवर का मैंच मैंच अब कितने कटेंगे वह देखना हो आपर बारिश बंद हो जाए यार नरके पर लगाए है अरे हर सिंग भाई बिल्कुल बारिश अभी तेज हो रही है दिख रहा है क्लियर यहां पर गेमिंग भाई कहने है गुड़ीनिंग भाई रंबून सही करें वानश में बिल्कुल कॉमेंट्री बिल्कुल भाई सही करें कर देते हैं बता देंगे स्कूर कितना है वैसे तो अफगानिस्तान का बगर यहां पर ठीन फिल्ल में इस बार हो जिए सब चलो तमिलाड़ो बीटी के फिलियर को भाई भाई अफगानिस्तान पर लॉस्कट बुक्सेट करूं क्या बताओ यार बेलकुल कर लो नारून भाई क्यों परशान हो रहे हो मैं ऐसे निकल जाओ प्रॉफिट बुक करो और सो जाओ अब बढ़िया है प्रतीक शर्मा प्रतीक सुमन भाई ऐसी खेलते रही है ऐसे जीतते रही है मर खेलिए जरूर कल्यान बुक के ओपर लिंक है डि हो चुकी है अगर मान लीजिए 6 और का भी खेल देखना मिला 10-45 तक भी मैं शुरू हुआ और 6 खेल हुआ या 5 खेल हुआ 6 खेल हुआ तो कम से कम जो मिनमम जो दूसरी पारी बच्छे और खेलना ज़रूरी है डिल्स मतल यूज़ करेंगे जितने मनाएं जितने विकेट ग क्रिकेट सूपर भाई लेखें हैं है मैंने 500 रिक या रहे है अरुन भाई देखो विकेट जाहीं तो मिल जाएंगा नौट बोलने हमारे तो भी सही था परशांद ब्रो पनीर बहुत महेंगा है मैं बस क्या सब्सक्राइब करना पड़े है को जिसका आज कल तो दिक्कत हो रहे हैं तक्सीम हमत कर रहे हैं गेंद बाजी और जार्दान है स्प्राइक पर नेक्स्ट कौन कौन से सीरीज आ रही है लाइश्ट्रीम भी हो अब तो यहां पर बताओ जुलाई के अंदर यूस से की लीग भी है यूइस से की लीग भी आ रही है तो देखो वो कोशिश करेंगा उससे कवर करने रात मुकाबले हैं अब हमारे तो है चार अ पाइंगे ने कर पाइंगे तो अभी यह सीडिस आ रही है उसके सास्त में अगर बात की जाए तो अगर देखा जाये तो अभी सीरी दिजा रही है अभी चार मुकाबले जरूर देख लिए टीन पेले से में फाइनल फाइनल है वह भी देख लीजएगा यहां पर पावन हृफ और सीरीस भाइ एक ही आ रही है लिए टीन पेल के बाद तो मिने साथ से तो शाइद यह अपनी अपनी यही आजाएगी भाई क्या कहते हैं USA League यही आएगी USA League शायद 12-13 से शुरू होगी टी एन पेल के फाइनल जिस दिन है 13-13 शुरू होगी 13-13 से शुरू होगी 13-6 शुरू होगी हमारी USA League और उसके बाद दो बजे रात को होगी सुबा छे बजे होगी दो बजे रात को जो जागेगा वो कमेंटरिस सुनने नहीं तो रहाम से सो जाना सब राजू को आउट करो भाईया अपनों के स्टैप्टन है मेरे यादव भाईया सतन करे भाई मैस शुरू हो न दीजिए यहां पर लगता लग रहा है कि 90 सेकंड में भी नहीं रुख पाऊंगा च्छे के दूंब अच्छे अरुन भाई कहां हो या इतना परशान में इतना नहीं सुचना चीए आदमी को सौम में भाई भाई मैंने टौलेट में कैसे कैसे लोग कोई बूक्स सेट करवाद है रात में न नहीं होगा बिलाले मत भाई देखो बारिश तो हो रही है देखो बारिष रुकेगी तब ही मैं शुरू ओगा उससे पहले होने के बहुत मुस्किल रहे गए विवी अलकी हलकी बूंदा बांदी जहां वह चालू है इस मुकाबले में बारिश का साया बूलकुल बना हुआ है और बारिश हो रही है यहां पर इस मुकाबले में तो क्या लगता है आप और बहूत है पर नहीं और हमें के NICK भाई रात में कमेंटरी करना ब्लम सभना में बहुत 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 Hey क्या करूं करमिंदर भाई काम यहीं बोलने का है अज मैंने मेरा नाम बात की है अच्छा लगा तो प्रॉफिड विवन मिला यार बिल्कुल भाई ऑपने से खेल तो हार रहे थे कहीं ने कहीं चले यहां से बारिश का साया जो है बना हुआ है अभी बारिश हो रही है इस मुक काबला होने का बारिश हो रही है जमा जम जम मैं शुरुका है थमा थम थम राजू के 21 यस है वाई बिल्कुल भाई उमीद करूंगा मैं शुरू होने दिजिए कहीं ऐसा नहों मैच निकली जाए यहां पर कॉमेडी बहुत सब्सक्राइबार साथ और हफीज हफीज भाई मैं बीटी के लिए मंदिल जाकर आया हूं इनको इनको दवा भी देतों कुछ नहीं होगा इंग्लैड मोमें वर्से उस्ट्रेल वोमें की कॉमेंटरी कर लेना भाई या सिर्व और से इंग्लाइन की कॉमेंटरी में कर तो दूदू यार मज़ा मज़ा आता है मार उस्ट्र इस पैसे की एक बार तो कम बैक करती जरूर है इंग्लैंड रंदीर मैं तो ब्रजुकार हूं और पापा भी यह मेरे वह माफी चाहिए परशांत भाई विस्टेंडी और बंगलेश में आज दिन में प्रॉफिट मार दिया बिल्कुल सही बात है आरून बाई जल्दी बस पैसा ही लेना है नालिल का बाई बिल्कुल सुरज भाई कोशिस तो कर रहें बीटी वालों को क्या हाल है बीटी वाले ड्रेसरूम में चाय बाई पीरे नाम से बैठें यहां पर कहीं नहीं नाम बोल दो भाई अक्षे वर्मा आपका नाम ले लिया अफ्रोज बाई रिस्क तो इश्क है तो इसका है पहले तो आप वुमेंटरी करते थे यासर भाई दिक्कत यह ने कि अभी मैंने इस्ट्रीम बनाए नहीं नहीं है अभी मैं बनाने गया मुझे इसे क्लोज करना पड़ेगा तो अभी मैं कॉमेंटरी करी रहा हूं उस मुकाबले की आखरी म कि ली डाएंगे इंडिया मैचिस मिलिक राइंगे वुमेंटरी की सारे मैचिस की थे यह स्टार्ट ओगा यह वह दो तो बारिश हो रही है कॉमेडी बॉस भाई क्या बात करें यहां परशां फंद्रास फंद्रेड़ सो दो सो मिलता है रंदी बस बागी आसर बाई पी तो सीजन शुरू हुआ है बागी सारे मुकाबले पकड़ेंगे आपके लिए कुशिश तो कर रहा हूंगी अभी सारे पकड़ेंगे तबेट ठीक ने रहती बीच में भी तबीट खराब होगी थी आईपेल के बाद आईपेल के बाद तो ठीक हो क्या नो चालिस को और चे के नीची आ जाए भाई देखो सुरू में मुश्किल है तो आप बहुत अच्छी तरह बोलते हो धने बाद शादा प्रणा भाई और रोकी भाई कहरें बारिश बंद हुई कहना ही बारी शो रही है बूंदा बांदी चालू है भाई या का बताएं मैं पक्का कर देता मैं श्टजांग भाई इस से कुछ काम के रहा हुआ है ऑज रधिया रही फिर लेट यहें तो पिर काम मुश्किल है मारे लिए पाशांबॉ पर ऐसा नहीं कि स्ट्रीम बनाने में क्या है स्ट्रीम कामेंटरी करना असान अगर वागी असान तो कामेंटर पहले गंटा पहले जुड़ना ही पड़ता है बताना ही पड़ता भाई पिछ कैसे रहेगी ज्यादा हो टीन पिल में कर डालूंगा मैं काव स्टार्ट होगा भाई कॉमेडी बॉस पर कोई option नहीं है कोई option यह खेला है क्या पेला हो गया महाराष्ट भाई जै हिंदुस्तान भाई भाई दिख नहीं रहा है जीत रहा है नहीं से कुड़ वाई मैंने आ तो चाला परसो के भावी के पास बाई कहां लगे रहते हैं यूपी फ्रॉम उत्तर प्रदिश भाई जगा कर नाम दोता तो अमेंदर पाल भाई दिल दार भाई करें अभी क्या पेला हो गया खेला होता नहीं पहला ही होता है इनसे अब बारिश चलते इस मुकाबले में अभी कोई भी खेल की अपडेट है डाराई नहीं ओर अभी बारिश जारी है मुका और भी खेला में लगाया हूं और भी तो कादल पेला यहीं है कि इस मुकाबले में बारिश हो रही है आप अभी देखे अभी तो कोई option नहीं है और कटने के और इनके तो ओवर कट जाएं बढ़ी है बात है थोड़ा से कम मुकाबला देखने हो मिलेगा देखें जरा लाइफ देख रहे हैं वह बारिश जो है वह हो रही है कैमरमेन लाइट स्क्रीन पर लगा के बैड़ गए हैं लाइट बारिश दिखा रहे हैं कहीं ने कहीं मेरे नाम तुशार ब्रोब धन्यवाद जुड़े हैं मार से जफर जमाल अच्छा खेलता है क्या लड़का बिल्कुल भाई थोड़ा सा अच्छा खेलते हैं मगर दिक्कत दिन्क होगा मत करो भाई है मैं चालू बात करो बंद करो सबको भाई विल्कुल सबको बंद करूँगा अज ता कौब भाई ठीन सब्सक्राइब हो करना पर रहता बद हो रहा है तुमको बारे सभी हो रहा है राम से खेल को देखिए का इंज़ोई करिएगा व्यों सब्सक्राइब करते हैं याद रखना याद है क्रिशन भाई बिल्कुल याद आपने कमेंट के भूले लाइक नहीं सब्सक्राइब करते हैं इस मुकाबले को बारिश के चलता है अभी तक इस मुकाबले में कुछ हुआ नहीं और यह खेल जो है बिल्कुल रुका हुआ है बागी आप सो लोग कल्यान बुक के साथ जॉइन करते हैं लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचन में कर दिया है उस ल सौर्पेगा फ्री बोनस मिलता है प्रस पहले डिपोईट पे आपको 20% का बोनस मिलता है 2000 बुट करेंगे 200 रुपेगा बोनस पता जाकर कर लिए कर लिए भाइट्व नबर पर भी वहाइडी ले सकते हैं तो फञेले कर दिया का है, बाइक लिएखेट की आईडी की आईडी के उपर आप सारे मुकाल लाइज़ו आफ तबीस सो सारे के सारे मुकाबले जो हैं वह लाइद नबुक को लिंक कर दिस्क्रिप्शन में लाज़िश कर दिया उसलिए वाइध दो लाइन भोज़ भोजपरी में बोल दीजे प्लीज आरे भाई यारोही सर्मा का बताएं तुमको लाइट जलाए हैं बारिज चल रही है का मैंने स्ट्रीम नहीं मनाया मैंने कुछ भी नहीं मनाया तो एक दम सही अब आठ बच चुके हैं अब सब्सक्राइब मैच उससे पहले घंटा मनाना मेरे लिए बहुत मुश्किल है वह धके हुए लगए लगए यहां पर ग्राउंट में टहलते हुए नजर जरूर आएं ग अब फोन करें पकड़ा आपको रित्विक बारिश रुकी है ऐसा लग रहा है कि बारीश रुकी है मगर अभी भी कवर्ज हो डखें है आप आये हैं मस्त बोले हैं आप भाई जी बिलकुल धन्यवाद रोजिश्रम भाई कब रुके की बारिश विशाविकास राइब बिलक पर सिच्वेशन यह है कि अभी थोड़ी बहुत लग रहा है कि बारिश रुकी है मगर कभी भी कवर्ज हटाए गये हैं हलकी फुलकी बुन्दा बांदी जरूर है मगर अभी भी अंपायर जो हो सोच नहीं रहें इंग्लैंड पर रिस लेना बनता है कि आज बिलकुल बनता चार पैसे से पचास पैसे आई थी लौस कट जरूर कर दीजेगा शुरूबाद मार बीस से चालीस आजाए न तो लौस कट करके बैड़ जाईएगा बागे नब्बे पैसे मिल जाए तो बुक्सट कर लिजेगा थोड़ा पैसे मी निकल जाए बहुत है पकीत हो इंग्लैं पांच ख्लाडी जो चोड़ते नहीं है मैंच को अलशा पैरी को भी मान लीजेश इस पांच ख्लाडी जो हैं वो खासकर बैतमूनी जो हैं मैच को पकड़ रतियां और दूसरे दिमार नहीं देती मैच को यार मैच हो जाए बस इतना ही तो फ्री में पैसा आने वाला था उ जो चुके यह बी एंट्वन जो चुके हैं आप आज टेस्स के बारे मता हो आज टेस्ट के घेल रहा है और क्रकेट नहीं फोटबॉल मैच सिर्फ बारिस में खेल रहे हैं बिलकुल भाई यहां पर यहां पर शलिए चलते हैं जरह मुकाबले के तरफ ग्राउंड मैन विचारे खड़े जरूर है कवर्स के पास ही है ऐसा लग रहा है पानी हटाया जा रहा है तो थोड़े बारिश यह वो कम हो चुकी है यहां पर और इस मुकाबले के अंदर काफी बढ़िया खेल र इस टेलिया ने और दो मुकाबले जीते हैं यहां पर इंग्लैंड ने और मेरे इसाब से तो भाई अगर देखा जाए तो मौसम जो है मौसम भी ठीक है मैच हो कहा रहा है मैच हो रहा है किंग्स्टन ओवल में किंग्स्टन ओवल में टर्निंग ट्रैक है क्या तेस गेंद जादा मिलेगी स्पिच के ऊपर बैटिंग सर्फेस बाई बैटिंग सर्फेस है कहीं न कहीं है किंग्स्टन ओवल में अभी जो टीट्वेंटी ब्लाश की मुकाबले हुए थे इनमें काफी रंस बने थे बाई सब्सक्राइब और इसी ग्राउंड के ऊपर जो है वो मिडल सेक्स ने दो सब्सक्राइब बनाए थे तो वह देखने बात रहेगी पिछला मुकाबला भी शाद किंग्स्टन ओवल में खेला गया तो देखते हैं अभी हाँ जी नहीं एजबिक्स्टन में तना यह किंग्स् कि यहां से और शाही ने कहीं यहां पर मुकाबले में काफी बढ़िया है वोमन वाले में सेकेंड इनिंग जीतेगी मोस्ट ली सूरज भाई देखो बैटिंग सर्फेस है खोड़ा प्रडिशन कर तो वोमन का भाई या सिर्भाई बैटिंग सर्फेस हम जलता रन बनेंगे आज आज में सब्सक्राइब बनना चाहिए कि यहां पर जो है टीटवन टी ब्लास मुकाबले खेले गए थे बल्ले बादिया चीवती हो सता हाई स्कोरिंग मैच भी जाए या फिर यहां पर भाई आप क्याश चाहते हो मैच रद हो जाए मेरे को दिक्कत नहीं हो ना हो मु विचार ओक में देखो क्या होता है डून्ट पॉर बारिश बंद हो चुगी है कवर्स के ऊपर जो है पानी तर्श मिन्टवन हें चाही है रहे रहा है पहनी सुख क्या रहा है है मेरे स्च hanber ऐसे आधयों गंटे के अंदर यह 15-20 मिनिट सब्सक्राइब करेंगे कि विकेड़ को विकेड मिलती है तो सब्सक्राइब करेंगे कि अब तो सुर्फ सुर्फ च्छे वर हुए है वंपार डिसाइड करेंगे कि कितने ओर कि यह पारी होगी वैसे तो मैं पूछा तो जवाब दे रहा तो उसका बारिश बंद हो गई फेर भी भयानक सबना दिखेंगा अरे यार बंद करो इस मैच को मैच में तो खेला नहीं गया है हम तो घर हम तो घर हम तो घर हम तो घर आ रहे हैं यह तो चले जलते हैं भाई मुझे लग रहा है कि आज इंगलेंड जीता है और किसमत जो है ऑस्ट्रेलिया की बहुत सब्सक्राइब कर दो बस इनके नाम बता हूं आपको तो इसमें एशली गार्टनर का नाम आता है टायला में अच्छा खेलती है यह चार ख्लाड़ी पर जबरदस्त हैं नीची आती है सब्सक्राइब करते हैं अच्छी गार्टनर बैथ मुनी एलिसा हीली और ठैला में राथ हो गए यह यह रुकते नहीं है वाई यह मुमेंटम को बिल्कुल चेंज कर देते हैं यार पर चलो बाई दूद्पी हम तो लुट लिया तिरशी वालों अच्छी सुर्बै क्या कर सकत बिल्कुल बाई गेविंग अंतरनी बाई बिल्कुल असाम से जुड़े हमार साथ जल्दी टूर्णमेंट से बाहर हो उतना फाइदा घरजा भाई अफ्रोज भाई त्रिची की टीम तो वैसी बाहर हो चुके टूर्णमेंट से यह अफगाएंस्टान विर करेगा या नही हां है जी मुकाबले में ग्राउंच गई ब्लेंट सावज है इंग्लैंड के सारग्लेंन हम बहुत ही क्यूट है में रहे हम तो तो हम तो टीए इन पीए लूटा वाई बीबिल में कहा दम था मेरी किस्मत जी इन पेल में डूबी जब मुझे सिकम था सही कह रहे है वह यासिर बीग बैस्ट तब भी चुछ मुकाबलत थे एक हफ्ता जो है बीच का खराब आया तो बीग बीग बैस के अंदर बागी वोमे यहां पर जो है यहां पर नाम भूल गया जगा का यार तो मिंट दो मुझे फिर में नाम बूल जाता हूंगा वह जो है वह काफी अच्छा रहता है वह यह पिछले मैं बताओं तुम्हें तीन टीटि मैंचे से जीती रहा है जीती रहा है जब देखो इंग्लैंड से और जो आखरी टीटिटि खेला गया तो वह खेला गया तो जहांपर 170 एक विद्वाइंच मेंने कॉमेंटरी की थी इस मैंच मेंने कॉमेंटरी की जहां पर इंग्लैंड ने 169 मारे थे और अस्टेलिया ने 17 और बेस्ट लीग बीएल सबना थे यह यार बीटी की टीम कहां से लाएं है लग रहा है सब बाई ये वीर सिंग में मैं क्या करूं इनका ऐसे इंगलैंड वर्सिस ऑस्ट्रेलिया वुमेन अरुन भाई बिलकुल भाई जुड़े हैं इंगलैंड पर लगा दूँ है क्या अपर लगा दीजा आद देखा जागा बैटिंग पिच है बिलकुल भाई ओल की पिस्ट मैंच नहीं चलेगा फिर भी बारिश पड़ेगी बाई बाई बारिश रुख चुकी है जा रहे हैं ध्यान रखिएगा बारिश रुख चुकी है कवर्स अटाये जा रहे हैं इस मुकाबले में और लग रहा है कि बैए कुछ ही देबाद आम पायर जो है वह निरिक्षिन कर कि बारिश रुक चुकी है इस मुकाबले में कवर्स हटाए जा रहे हैं और कुछी देर के बाद हो सब्सक्राइब कर दीए चानल को मुकाबले में अभी देरी है मगर यहां बता दें आपको कि बारिश वो रुख चुकी है पूछ तरीके से अंपायर जह वो ग्राउंड में जह वो ग्राउंड पर से एक हटा दिया है बॉलिंग जो बॉलिंग रॉन अप होता है वहां का कवर जहां हटा दिया गया है मगर पिछ पे अभी भी कवर्स लगा यहीं जीसे हार चुके क्या कर टी आपल की लाइट तो अच्छी है रिलेकर रखा है भाई कहिंद है टी फ्री ची लेकरी टीनेटके नीट से नीचे आएगा तो बेलजी जीरो हो जाता है तो सारा विल देना पड़ता है आपको मैंग सिंग और तो गर्मी में 200 जो है वह हमेशा 200 पार जाता है गर्मी के अंदर ऐसा हो नहीं सकता 200 पार ना जाए तो बिल तो देना है सरदी में शाद बेसाता नहीं आए सब्सक्राइब अब ऐसे लिए वह कम यूज होती है मगर कहीं ने कहीं गर्मी में तो भाई देखो तो बिल आते ही आता है फिसक्ति अपना बिल भर दिया अब कली भरा था मैं अपना बिल यार सारा मेरी है उसने मुझे लावी बोला था कब बोला पांड़े बाई मेरे तो परसोर परसोर री पेकर री का पेपर है भाई यह है भाई या क्या करें अब यह पढ़ लो रंदिर भाई तुमने सिर्फ लव्यू बोला लेकिन मेरे से तो लव्यू वाला काम करें वह हो हो साने लिए यार गेम स्टार्ट होगा लाइक शेर कमेंट करें भाई बिलकुल सही बात है कमेंटी अब साज़ें पिछ के ऊपर भी कवर्स यह एंवाटाए जा रहे हैं यहां से अब ग्राउंड के उपर जो है वो कवर्स अट रहे हैं तो हो सकता है कि सब थोड़ी दिर के बाद यह मुकाबला जहां वह शुरू होते हैं नजरा यहां पर और लग रहा हो जाएगा दोसों और फिरी के इसा बाइं गर्मी के अंदर 200 पार जाता भा जादा उसके 200 prediği EA जाए गाए लेकर क्या करें अब लेकर यहां से खेल आगये तो फूरे करते हैं यहां पर भई या बीटी हार गई में बिल्कुल सही कहा हैं कावर्स ओफ हो रहे हैं कितने और मैच होगा वाइए तो भाई मेरे सब से पूरे और कराएंगे 20 पीस और का पूरा होगा भाई आगर घर में तीन चार मीटर लगा के दो सब्सक्राव तब गर्मी में हो जाए है कि नहीं भाई बादल तो साफ ही एर बारिश तो अभी होई रही थी बारिश रुख चुकी है फिर से कवर सटाए जाने में शुरू जाएगा सारा टेलर क्यों नहीं खेलती इंग्लैंड में मेरी फेड़िट प्लेयर है पता नहीं भाई सारा टेलर शोड़ी दिया खेलना इवड़ी से अब प्रेश नहीं है जो सब्हक्या आई हमें अक्यों मिनलता ही है मिलता है ईसा पाई degas एख सबकोंगा मलता है और यहां पर शुख कर हम हुआ है और यहां पर शौप होся है और यहां पर और दली मेट्रों में क्या-क्या होता है पता है बाई बिल्कुल रंदीर बांडे में तो देखा हुआ हमार तो आको देखी आले बाई अब थो वीडियो बने लगी प्रहले तो बहुत कुछ दो था भाई एक गाना सुना है बीटी वालों को और के बोलके अरे यार यार यह त बात होंगे वाहिव देखो फिरी कुछ नहीं मिलता है बस common sense दिमाग लगाईए ना फिरी कुछ नहीं होता है आशकी लाइफ में भाई मैं दिल्ली में मदा नहीं आ रहा है बिल्कुल दिल्ली बाई मदा आएगा जब अगर आप रात को निकलेंगे रात को पार्टी अगर लाइब मुकाल देखना है तो आप जोए नाम सुना सुना लगा है मैच आप कहीं आप लैंडबुक के उपर भी देशते हैं लिंक है डिस्क्रिप्शनलाइच मैं पिन कर दिया उस लिंग को क्लिक करके दोसों रुपी के आईडली स्वार्पे की फ्री बोनस पाईएगा और यहां से जो है वह सारे मुकाबले उस पर लाइदे सकते हैं यूपी आजाओ मजा आ जाएगा रंधिर पांडे भाई मैं यूपी में हूं मुझे यूपी कहीं पता ही है बाई सारा गेमिंग एंट्रोनि सब्सक्राइब यूपी में अच्छी पार्टी वर जगाए जगाए लाइटिंग अच्छी होती है बाकी आप एक दूर जा सत्ते हैं नाम याद नहीं आ रहा मुझे अभी तो गर्मी है तो गर्मी में दिन में तो गर्मी होती है फिर मुश्किल होता है गूमने के लिए यहां पर चलते हैं मुकाबले की तरफ और समोसा बहुत महेंगा देते हैं बट देली की जले भी फिरुटा समोसा भाई 10 रुपे मिल जाएगा आपको 15 तक मिल जाएगा वह महेंगा चुरू होगा बस थोड़ी देर में एक छोटा सब ब्रेक लें दो भाई पानी प्योंगा लगातार एक घंटे से बोल रहा हूं तो सांस लेने तो मुझे गला थोड़ा फस रहा है मेरा और भाई इंडिया में 200 कितना ओल बिल आता है वाई देखो या रिपेंड करता है बाई करते हैं लालकी के पीछे बाले पर बागे CP घूम सतने CP अच्छी जगा है CP में तो बहुत कपड़े ने निकल लिए बाई तोरिजम कंपणी खोल दिया कि आपने अरे यहां पूछ लिए तो मैं बता रहा था भाई को करे मजा नहीं आ रहा बहुत मजा आने के लिए अकिले मजा नहीं आएंगा दोस्तों संद मजा आता है घूमने में मैं इस बात को इस इस बात के टीम को लेकर अब तक दो हमने विश्वास करने चोड़ दिया यहां वर घटेंगे भाई अभी ओवर के लिए अपडेट नहीं आई आई हम पार जो चेक करेंगे में बुदा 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 कारण की बात करें रहें रहां की भाई उससे जगा तो अब सब्सक्राइब वाले के सब्सक्राइब यह पार्क में गूम सकते हैं वह इच्छे जगा है बुदा गार्ण से बिटा इर पार्क में लीजिए वहां पर आपको डियर मिल जाएंगे कवर रिभी भाई देखे मैच एनर के जीतेगी नेले रोयल खिंग बारिश आई थी बारिश चलते मैच रुक चुका है मगर आब कवर्स अटा दिये ग्राउंड को सुखाने कार चल रहा है अंपायर अभी ग्राउंड के अंदर उतरेंगे निरिक्षन करेंगे उसके बाद बताएंगे कि कहीं ने कहीं आप यहांपर जह है कितने और का मैच होगा रोय शर्म भाई नहीं जगा है बहुत बेकार जगा है अरे बाई चालिस रचरगे में नो किया है रोई शर्मा यह कले मचल जाना लूट लेंगे लिंगा करके बेद देंगे मैं इट्स बीटी की टीम को लेकर बदकुल भाई सही कह रहे हैं आप सिंकुमार भाई के कब स्टार्ट होगा मैच भाई आभी हम पायर चेक करें ग्राउंड को ग्राउंड सुखने विखेंगे जाया तो जाएगा बहुब क्या तो म cones से पीछ लो मोबायल ले लेने गया था मेरा भी मेरा ही पुन चोरी हो गया होते होते बचा है मैच हो रहा है सजीद वाई आच खुके हैं के इस मुकाबलेगे एंदर अंदर जो बिल्खुल तयार है GROUND को देखने के लिए GROUND का NERECTION जहेँ हो शुरू हो चुका है अब warmth ही Neue ग्राउन को कि भी ग्राउन खेलने लाइक है कि नहीं कितने देर में मुकाबला शुरू हो सता और कितने ओवर का मैच होगा कही न कही इस मुकाबले के अंदर देखने लिए बात रहेगी किस तरीके से खेल होगा आप देखते हैं अमपायर उतर चुके हैं ग्राउंड के अंदर आप बताएंगा अमपायर की कितनी देर में खेल शुरू होगा और कितने ओवर्स का ये खेल होगा क्या ओवर कटेंगे या फिर प आपनारे बतारे के लिए जब जाओगे पर शानने भाई चोरी बहुत होती है आपर त्येम मैसर में ध्याने थ्याने लाजिए बहूत बहुत आ बहुत जाता रात में प्रिमांशी अगनोतरी वाइंगे आपके सीया जमाल पर प्रियांशी अग्नियोत्री भाई जीत जाओगे यार प्रियांशी लाम रखे निकलेगा तो प्रियम प्रियम भाई आपका जीद जाओगे आज दिलिब भाई कहरे हैं ओवर कटेंगे ओके अरे यार हिंदु राष्ट्र भाई क्या होगे क्यों परसान हो रहे हैं मैंच केंसल होगा मैं को पर कैंसल नहीं हो आयां फोक्स क्या बात है देखिए गावन को सुखाय जा रहा है बस कुछी दर में ख्योंगा खेवल होगा खेला क्रिकेटर नि अंपायर के साद मज़ लेता आते बिल्कुल भाई भाई आपका शुम नाम में दिवाकर मिश्रा है बैल्ली से हूं में जुढ़ सकते हैं मुकाबले में कि बारिश बंद हो चुकी है मुकाबले में अमपायर ग्राउंड को चेक करने आये है कि कितनी धिर में ग्राउंड ज जाता है उसके अंदर से अब भाई मैं जो कहां पर लाई देसकते हैं ट्रेवल बिद जॉय बताया थोई कल्यान बुक पे आप जॉइन कर लिजेगा लिंक है डिस्क्रिप्शन में पिन कर दिया उस लिंक को क्लिक करके वाट्सर मेसिज करिएगा कल्यान बुक के ऊपर 200 सब्सक्राइब करने कोशिश करते हैं क्रिकेट अंपायर के साथ बज़े लेते हैं यहां पर सर कितने समय लगेगा इंडिया और पाकिस्तान और इंडिया की दोस्ती हो जाए और हमारे खिलाड़ी भी आई-पियल खेले और आपके भी पीएसल मुश्किल है क्योंकि देखो अरसलान भाई इंडियन टीम के बल्लेबा वहां जो किसी भी लीग में खेलते नहीं अगर देखा जाए तो किसी भी लीग में कहीं नहीं यहां पर खेलते रही है तो वहां खेल लेते हैं पुरे साल ही बिजी होता है और उनका खेलना बहुत मुश्किल है और वैसे भी अगर कोई लीग खेलने हो तो बीसी इस अन्यास लेना पड़ता है प्लेयरों को तो को इतना वड़ा जिस्तों लेगा है नहीं यार जब आप हसते हो मजा आजाता है असी रहे हैं इस टैंप पर लिख सकता हूं और जीतेगी इंग्लैंड कद्दू जीतेगी अब प्रियांशी बाइब नाम बताइए बाइब नीचा रहा इंजल पर यहां पर और कोई जरुत नहीं है बिलकुल सब्सक्राइब बहादे बहादे लेटस्ट बेकिंग नूस है कि मैं मैस देकर राजू को क्रिकेट केलने से बैट कर दिया गया है चलिए हम पार जो बिलकुल बढ़ करो बिलकुल यहां पर लिया है मैसेज आपका बाकि अब अंपार जो है वह सब्सक्राइब करिए इस मुकाबले को बारिश बंद हो चुकी है ग्राउंड सुखाने कार चल रहा है मजा आएगा जो इंगलेंड जिता रहा वो लू है वाई देखो वाई मैंने पहली दा दिया अग्रोतरी भाई औस्ट्रलियण कीम है वह गुंन से बहुत करने पड़ेंगे भाई बिल्कुल राम और बारिश बंद हो चुकी है और कंडर वह अंपायर बता रहे हैं अब्सकुछ ही तर में आपको अंपार बताते में नजराएंगे अवी स्टार् लो ब्रदर बैडबोई करें हेलो ब्रोग मेरा कमेंट पढ़ लो रंदिर पढ़ने पढ़ लिया और निक्रोडेंग मी अमपार यतरा पैसा चाहिए तरको तु बैस्टार्ट करो हर्सिक भाई ऐसे ही है यार हो जाओ टैस्ट देखने के लिए बैडबोई मेरे सामने बनते है सब्सक्राइब क्या बात यह बात सर चाहिए पिला दीजिए यह रगदिर भाई भाई हम खुद चाहिए नहीं पी अभी तक आपके बहुत शीय था इंक्यों नहीं कर रहे हो प्रशाद करतो रहें कोशिश कर रहें कमिट करने की हो नहीं पारा होगा सजीद भाई क्या करूगी खेलने आते हैं इनका लीक का आखरी मैच है अठारा ओवर का मैच होगा रामय किश्टन भाई कह रहे हैं अच्छी नियूज देका है भाई मैच कब स्टाटों का हो जाएगा भाई सुरज भाई करें इंजल प्रिया सर मेरा जवाब ही दिदिया देते हैं कौन सा मैसे चूट या विनोज दाकर भाई का दगर भाई को कोई मैसे चूटा नहीं में लगाता रहा पड़नों लाइन से यह उपर चूड़ यह रहा सर दो विकेट किसकिस ने लिए हैं बता दीजिए बाई एक मिला है राम सिंग सोनु यादव को एक मिला संध दिस्क्रिप्शन में लाचमन अफिन कर दिया है उस लिए को क्लिक करके जो है वर्टसा मेसेज करिएगा उस पर क्या है अगर पहले डिपोईट करने पर देखो 20 परशन का बोनस तो आपको मिलेगा यह मिलेगा प्लस अगर मान लिए आप 200 पर डिपोईट करते हैं 100 पर का बोनस और मिलेगा आपको विड्रॉल फास्ट है डिपोईट फास्ट है और विड्रॉल जो है 15 से 20 मिन में बैंक अगाउंट के अंदर आ रहता है यासिर भाई में हमारे खेलते हैं क्रिके लाइफ हिंदी काफी वीवर खेल रहे हैं जीत लें और तोटली एक्सचेंज है औ डिपोईट आप गूगल पर फोन पर पेटियम से बैंक ट्रांस्फर कर सकते हैं तोटली एक्सचेंज है लॉस्ट कर सकते हैं ट्रेट कर सकते हैं और ऐसा कोई मुकाबला नहीं है जो एक्सचेंज पर आता नहीं है तो सारे मुकाबले आपके फोन के अंदर होंगे जिसमें क्या बाद कर रहे हैं यह तो सब्सक्राइब सारे जुड़े वाई सारे जुड़े अवाई अच्छी है सर अरे पाई मैं कहा रहा हूं प्रियांशी एक रहते हैं यह समझाग मत करें मेरे साथ मुझे पता यह लड़कियों के नाम रखनके ने जानबूच के मेसेजि कर रहे कहा आते हैं उसके बाद कही नहीं बां में जब देखोगे तो यह प्रियांशी के जगवा प्रियम में ने कहीं कहीं काफी ज़ित रख्के आते हैं भशिये आनगए आज कले इंजला में कैती है और बPM कि रहाए कि शका द्यूर यार बस मुकाबले के लिए यह यहां पर और मज़ा आएगा आपकी कॉमेंटरी बहुत अच्छी है थैंक्यू यहां पर यह फिर प्रियम भाई जुड़ चुके हैं कल्यांग भाई ने रात लेले बहुत फास्ट फरोडिंग रहता है बिल्कुल भाई बिल्कुल सही बात है मैं तो आईडी ली थी वैसी भी खेल रहा है चलो आज बाइटी किसमत ठीक है बहुत कराब है अरे टैस्मेंट कब स्टार्ट होगा अभी करेंगे करेंगे बस तयार हैं ग्राउन बस सूख रहा है बस स्टंप लगा दें और चालू कर दें वहां कॉमेंटरी मत करो आप हस्ते रहो हमेश्या हस्ते रहो को बैसी जैसे आते इतनी कॉमेडी होती है तो मैं आता है भाई भाई या बताए तो तक रहेंज उर्फ एंजल प्रिया कितने और का होगा बाइस चलो बढ़त होगा इंजल प्रिया इंजल की बात करते वे अभी ओवर लग रहा है कि कटे नहीं है आपको अभी आश्वशन जाए नहीं है और कटने का अभी जो है अभी जो है अफिशली नूस आई नहीं है तो जाए तो बहुत बुरा हाल है टेस्ट स्टार्ट हुआ क्या है अभी होगा अपके वदर आया है अंपाइर भी लाइक इंदर देव डेल वाई रेंज टॉप हो चुकिए कि नहीं विजे यादा भाई बिल्कुल रेंज टॉप हो चुगी है ग्राउन सुखा दिया है ग्राउन भी तैयार है आईश भाई करें मैच कब होगा भाई हो जाएगा भी होगा आपकी यवाज में दम है आएम फॉक्स बताएं को गोलु भाई जुड़ चुके हाई करें गोलु भाई धन् पर एंजल प्रिया ने का आपके आज आपकी कॉमेंटरी सिद्धू को फेल करेंगे भाई बिल्कुल भाई धन्यवाद भाई मैदान पर मार हमारी हो रही है क्या नहीं मारा मारी नहीं है ग्राउन को सुखाने कारे हो रहा है बस अब लग रहा है कि कुछी देर में प्लियर टेस्ट एक्चुली बीगाइस टेस्ट वर था है शेस अलसो है क्या कर रहे हो आज आज फुल फॉप में आज बाई मैच चालू होने का समय हो चुका है बस थोड़ी दर मैच शुरू हो जाएगा मैच कब होगा डेट सुरू पर देगा अगर बीटी अलोट होगा बिलकुल लौकी बाई डेट सुरू पर लेगे आपसे बस रेड़ बॉल नहीं है बागी कंप्लीट टेस्ट केलते हैं बाई इस नूमबर वर्टसब करना पड़ेगा बाई इसी नंबर पर कर लिजेगा स्कीन पर दिया नंबर पर वर्टसब कर लिजेगा या लिंक डिस्क्रप्शन कर दिया है उसे लिंग को क्लिक करके वाटसर मेसेज करिया खेलिए और जीतिए गया आप उन्नेस ओवर का मैंच है आज कॉमेंटरी बहुत अच्छी है बाई शलंदर सिंग बाई पर देली अच्छी करता हूँ दिक्कत यह कि आज कॉमेडी जादा हो नहीं कि बीए इलाव जुड़ चुक है हमार साथ जावेद जी करें हाइसर लास्ट ये सलीम की टीम ऐसा खेली थी शायद वायांग सिंग बारिश को रुकने को आपके अवास सुनके रुजाई बारिश रुक चुकी है विने भाई कहने है कि बीए इलावन तरिची की बैटिंग आप सब देखि इसलिए इंदर देव ने कहा है कि मबारिश रोकता हूँ बीए लेवन की तरिची की तरिची की मैटिंगे कितना स्कोर बनाएंगे वाज भी नहीं भाई मैच चलेगा हाई स्कोरिंग मैच देखनों मिलेगा तरिची का मैच और यहाँ पर इमोशनल कॉमेटी आप कहां से है अच्छी है काठी हो हमारे गुजरात में आते रहो बिलकुल आएंगे मैंच कब स्टार्ट होगा हो रहा है बस पांच मिट लगेंगे मैं शुरू होने में बीस कैसन चाहिए होगा और अबिश्यक बाइक करें कल से रेड़ ग्लास वाले गोगल्स पहन के मैच देखना है अरे यार कल नहीं वैच अब तो फ्लियोफ बच्चे वे प्लियोफ देखेंगे बाई बीस बीस ओवर का बीसों में अन्ट सत्तर लगा दू क्या तीन पॉइंट नहीं आज भाई ऊपर लाए यह बना देगे त्रिची ओनल भी लाइक खतम हो गया मैं तूड़ गया सही बा संभावनाई भाई शुरू हो रहा है शुरू हो रहा है यह मुकाबला अब डीपी भाई करें मैच कब सब्सक्राइब को बीए लावन तरची की बैटिंग जो है फिर्श शुरू हो रही है आखो कश्ट जरूर होगा मगर दिल की धरकने जरूर बढ़ेगी अपने सवाल ज भाई है अब से सब्सक्रान के बाद यह मुकाबला शुरू होगा हो रहा है हो रहा है प्लेयर ग््राउंड के अन्ठर आने के लिए तइयार होते वे जिए नहीं कितने और करोगा जै जैज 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 बहुत यहां पर पूरे बीस सगस्क भाई है बिल्कुल क्या हुआ है बिल्कुल अमित बाइस अब स्वम मसते हैं दो गंटे रनो और ची है और हलो नरिश भाई कहने हैं आप त्रिची नाम से खून उबल जाता है नहीं मैंको तो बीए 11 के नाम शुरुआता है चंदर कुमार करें हाई सर कितना हुआ का मैच अब पूरे 20 बैटिंग करने के लिए बहले बाए चुके हैं प्लेयर जो है वो ग्राउंड की तरफ एंट्र करना शुरू कर चुके हैं और यहां से बता दें आपको कि अगले इस चौधा और में किस तरीकी की बलेवाजी करें कि बीए 11 तरची की ठीम वह आप सो को पता ही है पांच मिन्ट रुको इंद्रदेव को कॉल करता हूं क्यों कि उनका कैप्टेन राजकुमार था बाई बिल्कुल आपनी टीम नहीं बनाए अब हो बात नहीं शुमं भाई क लें लें लिए बनाती तो दस दस वर्वरों जाली रहने मनाती इस बैठ कर इसके कप्तान कौन है किसे कौन कप्तान है खेला हो वे जहेला वाला है रेडी रहो भाई बिल्कुल भाई रहो कि यह देखना होगा यहां पर गेंद्बाजी करने के लिए वीरा मनी आ चुके है ला मनी के हाथ में थमाई गई है इस मुकाबले में यहां पर लोग फुल टॉस यह गेंद्टी सीधे बले से खेल दिया इस गेंद्ट को लॉंगन के दिशा में एक रण मिलता हुआ स्ट्राइक पर आते होएं यहां पर कही ने कहीं बले बाज एन गंगा श्रिदर राजुजी आं गंगा श्रिदर राजु एकma करते हैं कैसी लीग है डीविडल भाई ऐसी ही लीग है और यहां से अगर बात कीजिए तो पूरे 40 ओवर के खेल होगा भाई यहां परता है कि आज बीए 11 की बैटिंग ज्यादा पसंद आ गई है बीए 11 की बैटिंग ज्यादा पसंद आ चुकी है शायद चलिए 20 ओवर का नहीं 19 ओव फारी के और इतर और एक उवर का ऐए 11 कि बैट किंटने सु प्लस खेला उल गाउगा उननिस これ मुधा है तो मतलब यहां से अब 13 और बचे यहां से कहीं न गई जफर जमाल स्ट्राइक मौजूद है यहां से करना आ टूके हैं पांच गेंदे हो चुकी है इक बार फिर सै यहां पर आelी गेंदखेलेंगर जफर जमाल गेंदबाजी करना है वीरा मनी यह लक्ष जैन बॉलिंग करेंगा बिल्कुल करेंगे भाई रॉकी भाई आज कौन कौन और क्या क्या लगे हुए अच्छी बाते करिए एक वार क्यों काटा भाई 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 बाई से जलते मैच जिली हो गया ना मैच है वो लेट हो गया इसलिए को राडिया निदिस राजगों बैटिंग में आएगा क्या सेकंडिंग में बिल्कुल आएगा बैटिंग में टीम के अंदर है मगर यहां पर देखना होगा बढ़िया फिल्डिंग महां पर वीरा मनी की कोई रट नहीं मिलेगा इस मिलेगे देखते हैं यहां पर इस मकाबले में निदिश राजगों बैठिंग करेंगे बिल्कुल करेंगे ट्विस्ट टीवी हिंदी बाइक करेंगे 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 लॉस में भाई फिर तो आईटी एंपर खेलना छोड़ दीजे इस पीसमें लॉसी में रहेंगे आप अमपार टेस्ट समझ रहा है एक और काट लिया है विल्कुल सब्सक्राइब और लिए और पूछ भी रता लक्ष जान आएंगे और लक्ष जान आचुके हैं गेंद बाजी करने के लिए अब देखते हैं यहां से मुकाबला जो है वो किस तरीके से रहता है मुकाबला श के बाद फिर से खेला शुरू हो चुका है खेला हो बे या पेला हो बे समय बताएगा मगर मुकाबला जो है वो काफी बढ़िया रहने की उमीद है स्ट्राइक में बाचूद बल्लेबास यहां पर गंगा श्रीदर राजू गेंद खेला है पॉइंट की दिशा में एक रण बाद लगा है अरुन भाई तु दिरे बोला कर बाई बिलकुल सुनना सुन सकते हैं नहीं सुनना तो आप अच्छिवा कर सकते हैं हमारा साथ बैठ कर इतना टाइम के बाद एक और काट आए बिलकुल मैं भी शौक हो गया भाई यहां पर ग्यान प्रकाश भाई कहीं ने कह सब्सक्राइब करें इसलिए इस मुकाबले के अंदर आप सम लोग जहां शृधर राजू जफर जमाल पर उमीद करिए कि अगले साथ आट ओवर जहां अच्छी बल्ले बाजी कर जाए कि 19 ओवर का यह खेल है चलिए एक बार फिर से यहां पर लक्ष जायन की यह गेंद बड़ा शौट केला जफर जमाल ने गेंद कही है मिड़ विकेट दिशा में छे रन के लिए जफर जमाल के बल्ले से आता हो बड़ शौट इस बार शक्का बटोरा है स्कूर पहुसता हुआ 39 अर्तिस रन दो विकेट नुक्सान पर साथ शनलर चार गेंद हो चुकी है इस ट्राइक पर हैं जफर जमाल इस बार राउंड स्टम गए थे लक्ष जायन बड़ा शौट केलने के लिए और बड़ा शौट जड़ दिया है जी हां यहां पर रनों की है जरूरत और रन बनाते वे यहां पर जफर जमाल इसी तरीके से रन बनाएंगे तभी टीम का स्कूर जो है वो आगे जाएगा तो क्या लगता है आपको इस मैच में बीए 11-30 टीम आज 500 के पार जाएगा यह देखना हुगा चलिए एक पर फिर से केला है हवा में यहां पर गेंज आती भी मिडविकेट दिशा में वन बाउंडरी के बाहर चारन के लिए एक और चौका जी आ एक और चौका यहां पर मिलता हुआ इस शौके के साथ स्कोर जो है वह आगे बढ़ता हुआ पिर तालिस रन दो विकेट नुक्सान अब देखते हैं आज तक इस तरीके की बलेबाजी जफर जमाल ने तो इंटेंट क्लियर कर दिया है कि बड़े शौट लगाना पसंद करेंगे और बड़ा शौट लगा भी रहें वागर इसके बाद कौन मारेगा यह भी सोचना होगा स्ट्राइक पे हैं जफर जमाल और ज जो हैं वो पांच गेंदे हो गई यह आखरी केंद बची जफर जमाल को यहाँ पर देखते हैं किस तरीके से खेलेंगे आप यहां से आज राजु रण नहीं मिलेगा यहां से बताते कि जफर जमाल वो 26 पे हैं और गंगा श्रिथर राजु दिए 13 अभी अपडेट हो स्ट्राइक पर होंगे जफर जमाल जो कि यहां पर जो 26 नमा के खेल रहे हैं 19 गेंदु का सामना किया है यहां से अब दतादें आपको कि अब 9 ओवर के खेल बचा हुआ है 19-19 ओवर का खेल है 19-19 ओवर का यह खेल है अब तो टीटन लग रहा है या सीन है वाई बिलकुल वो बढ़ जाएगा यहां पर फिर से यहां पर बले बाजी करने के लिए तयार जफर जमाल जफर जमाल को यह शॉट ओव लेंद गेंद पुल कर दिया गेंद को गेंद जाती भी बाउंडरी के बाहर चारण के लिए इस शौके के वाद स्कोर पहुसता हुआ विगेंद नुकस्तान पर आरण दोशनलों एक गेंद हो चुकी है चौका यह चौका हम पायर एक बार चेक ज़रूर करेंगे बाउंडरी पे करीम यह गेंद गिरी है अब देखना होगा कि चौका होता है कि चौका यहां पर चलिए एक बार फिर से देख रहे हैं हम पर चे दूसरी गेंद करने लगा था यार टी वीरा मनी वीरा मनी पहला अच्छा गया था मगर सब्सक्राइब कर दीजे चैनल को और जुड़ते रहे हमार से इस मुकाबले में फिर से चौका नहीं चक्का है जी चौका नहीं चक्का है यह अब देखना होगा दूसरी गेंद एक फिर से वीरा मनी की ओवर की दूसरी गेंद स्ट्राइक पर माजूद बले बाद जफर जमाल जफर जमाल को ये गेंद शीने बले से खेल दिया इस गेंद को दूसरी गेंद पर सिंगल आता हुआ स्ट्राइक पर आते हुए गंगा शिर्धर राजू स्कोर होता हुआ पचा और यहाले भाई कम मारें को पता नहीं राजु आपके चनल पर दिखता दिख रहा है आरेशिंग भाई में बता रहूं लाइप नहीं जफर जमाल मारे मारे इस बार शौट खेला आए गंगा श्रीदर राजु ने बढ़िया यह शौट था चौका मिलता हुआ घंगा बड़े-बड़े शौट्स खेलना पसंद कर रहे है तो आज लग रहा है कि अच्छी बल्ले बाजी करेंगे अच्छी बल्ले बाजी चल रही है स्कोर हो चुका है चावण रन दो विकेड नुकसान पर आठ दिशनलों तीन गेंदे हो चुकी है एक बार फिर से अगली गें टी वीरा मनी की इस बार डिफेंस कर लिया गंगा श्रिदर राजू ने आर्थ समनलों चार गेंदे हो चुकी है और यहाँ पर और बाजी कहने भाई साब यूट्यूब बहुत है आपका स्कोर कार्ड भाई मुझे पता है मेरा स्कोर कार्ड गलत है मैं अभी उसको करेंट क खेल रहे हैं देखिया अपने आप स्कोर कार्ड जो है वो अपने आप ठीक हो जाता तो परशान मत होईएगा मेरे शब्दों पर ध्यान दीजिएगा चलिए एक बार फिर से ओवर की आखरी गेंद सिंगल लिया यहां पर जफर जमाल ने ओवर के समापती होती भी स्कोर हो अब बॉक्सेट कर लिया काम हो गया नले पर लगा दिया है आपने जो कर दीजिए बार आज लग रहा है कि बल्लेबाजी पर जोहर दिखाया है जफर जमाल ने जफर जमाल वैसे खेलते हैं बताएगा आपको वारिश होने के बाद थोड़ा सा साइम से बल्लेबाजी चल बारिश हो चुकी और बीस ओवर पूरा हो चुका है मैच का फैसला ही आएगा सीधा अफगाइस्तान वाले मैच में ध्यान रखी का फैसला है कि बीस ओवर पूरे हो चुके हैं यहां पर चली चलते हैं जदरा मुकाबले की तरफ स्कोर हो चुका है 56 रंड दो विकेट नु जबाइब बिल्कुल लेंगे एक विकेट तो मिलता है बाइनको जमाल आउट 11 और पहले इंफरमेशन है बिल्कुल अर्शिंग बाइज यह सारी इंफरमेशन जहाजा करिएगा जमाल आउट होगा ओके अगले गेंजफर जमाल को स्लोर रंड गेंट बटकी वी गेंट का फिल्टर जाएंगे उस गेंट के तरह पहुंचेंगे और एक रन मिलेगा जफर जमाल को स्ट्राइक पर आएंगे गंगा शिर्धर राजू 57 रन बन चुके हैं दो विकेट नुकसान पर 9 दशम लव एक गेंट का खेल हो चुका है समार्थ करेंट रन रेट 6 दशम लव दो इसमेस भी हूं बता रहा हो जिए अफ़ाईंस्तान वाले मैच में अब फैसला आएगा बारिश हो जाएना हो वी तोपुरे हो चुके हैं थो फैसला आएगा मैच में टेंशन बती है अफ़ाइंस्तन वालों हम भी भाई अब हम हारने लगाये करूंगा मुझे कोई वी टी बन चुके हैं दो विकेड नुकसान पर नौद शर्ण दो गेंदे हो चुके हैं एक बार फिर से गेंद लेकर चलते हुए गेंद बाज एमपे मौनजी एमपे मौनजी का पहला वर अच्छा गया था दूसरे ओवर में स्ट्राइक मोजू गंगा शिर्दर राजू पठकी भी गेंद बाकलाई उसर टहलाया गेंद को पॉइंट के दिशा में फिल्टरने गेंद को फिल्ड कर लिया कोई रण नहीं मिलेगा गंगा शिर्दर राजू को स्कोर अभी भी 57 रण दो विकेट नुकसान पर 9 चल रहा है भाईया मुकाबला चल रहा है आगे बढ़ रहा है अब देखने लिबात रहेगी किस तरीके से खेल होगा 19-19 ओवर का ये खेल है और देखते हैं 19 ओवर में कितने रन और जोड़ते नजर आएंगे 19 ओवर तक कितना स्कोर बनाते वे नजर आएंगे इस मुकाबले के अंदर ये देखना होगा तो लाइक करिएगा आप सब्सक्राइब कर दिये चैनल को और जुर जाएगा हमार साथ लाइफ हिंदी कमेंट्री में क्रिकेट लाइफ हिंदी के साथ मुकाबला सूपर से भी ऊपर रहने की उमीद है कोई गलती नहीं करी फिल्डर ने वहाँ पकड़ा कैच गंगा शिर्दर राजू का और गंगा शिर्दर राजू का विकेट जाता हुआ और बीए 11 तरिची की टीम को विकेट गिरता हुआ प्लस अगर आप आईडी लेते हैं और दो सुर्पे के डिपोईट करते हैं तो आपको सौर्पे की फ्री बैट की तरसे मिलती है प्लस यहां पर पहले डिपोईट करने भी आपको 20% का बोनस मिलता है मालीज़े 1000 पर डिपोईट करेंगे तो 200 रुपे का बोनस आपको मिल जाएगा प्लस 100 रुपे की फ्री बैट आपको मिलेगी कल्यान बुक की तरफ से यहाँ पर जो minimum deposit है सिर्फ 100 पर का है minimum withdrawal जो है वो सिर्फ 100 पर का है deposit है आप Google पर फोन पर फेटियम से bank transfer से कर सकते है withdrawal आपको 15-20 पर bank account का अदर मिल जाता है screen पर दिये वे number पर whatsapp message करके भी ID ले सकते है यह लिंक जो है description में है लाइच चाम पिन कर दिया है दिन में 40-50 मुकाबले हो cricket के सारे मुकाबले आपको exchange मिलेंगे cricket exchange मिलेंगे कल्यान बुक की ID के उपर जाकर join कर लिजेगा totally exchange लाश्रों पूसर कर सकते हैं trade कर सकते हैं cricket live इंदी काफी वी और जो हो खेल रहे हैं अब आ चुके हैं strike पर क्या लगता है आपको run बनेंगे क्या क्या यहां से एक बड़े score की तरफ बढ़ना चाहेंगे क्या यह देखना होगा तो जुड़ते रहिएगा आप सो लोग subscribe करते रहिएगा like करते रहिएगा जुड़ जाईएगा हावार साजियां यहां से score जो है वो सूपर से भी ऊपर रहने की उमीद जरूर है मुझे की चाहूँगा कि बड़िया score जो है वो देखने को मिले चलिए यहां से अगली गेंद यहां पर जफर जमाल को फ्लरंग की गेंदी सीधे वले से केल दिया लॉगन को दिशा में फिल्टर मौजूद है एक रनाएगा इस ओवर की आखरी गेंद पर जफर जमाल के पास होगी स्ट्राइक तस ओवर समापती की बाद 69 रन तीन विकेड नुकसान पर बीए 11 तरिची का स्कोर है जफर जमाल 24 गेंद में 36 पर मिलाकर ख्रीश पर मौजूद है तीन चौके और दो चके लगा चुके है और MP मौंजी का यह ओवर काफी अच्छा तीन रनाए इस ओवर से यहां पर जो है लग रहा है कि बीए 11 तरिची की टीम जब आप जो है टेस्स से वंडे की तरफ बढ़ चुकी है इन्फर्मेशन जमाल कि थी गया राजू वाह मेरे को किसी पर सब्सक्राइब तो कहां से लाते हैं राजू जगगुल पर वैरी फास्ट कोरिंग बैक्समन अमित्राम भाई अमित्राना भाई लास्टीर तक खेला हो बेक्षे राजू को राजू आउट हो बही या वह वह सब्सक्राइब क्या कर रहे हैं सब्सक्राइब करने के लिए फिर से संदीव बॉर्र को बलाए गया है पहली इस बार जफर जमाल को बढ़िया गेंद कोई रन नहीं मिलेगा इस पहली गेंद पटकी वीग बाउंसर गेंद फिल करने गया केंदर बल्ले का संपर्क हुआ नहीं आप इसकोर अभी भी उनसर्ट रन तीन विकेट नुकसान पर दस दसनलों एक गेंद हो चुकी है मुकाबला काफी बढ़िया रहने की उमीद है कि एस बाई जुड़ चुके हैं हमारत हेलो भाई खेला होबे की पेला होबे सर जी खेल कर रही है तुस्ट नेल और की को सपोर्ट कर रहा है अक्षभी सिंग कर आजा जमाल का आएगा आएगा से टेंशन मतलिजेगा को मेरे करें राज़ोan में बैट गये में इस में पूंब्ली आएंगे विकेट कहिंद बाई उमीद को देखते हैं मिल पाएगा विकेट यह द डीप पॉइंट दिशा में एक रन मिलता हुआ इस गेंद पर आप राजकमोर को भेजा गया है बल्लेवाजी करने के लिए स्कोर हो चुका है साट रन तीन विकेट नुकसान पर दस दसना दो गेंदों के बाद का एक बड़े स्कोर के तरफ बढ़ सकते हैं डीएलस मेथड़ से अफगानिस्तान विन करेगा या बनलेश लेश टॉक भाई डीएलस मेथड़ के हिसाब से अफगानिस्तान विन करेगा क्योंकि स्कोर बहुत कम बचा हुआ है और डीएलस मेथड मेथड में जो है अफगानिस्तान काफी आगे है यहां से अगर बात की ज सब्सक्राइब करेंगा बिल्कुल भाई करेंगे आप यहां पर 25 से पहले डियलस अपलाई नहीं होता कुछ ने बोला मित्राना भाई कौन कहता है अगर मैच पूरा करना होता है अगर मैच को पूरा करना होता है दूसरी पारी के अंदर तो कम सब्सक्राइब को जीत जाएगा ध्यान रखेगा आप सो लोग यहां पर के राजकुमार कितनी बार बैटिंग करेगा आपना कमाल देखा बाई पिलीज बता होेंग के राजकुमार देखा है बना जेमाल हिए वह आपको सर जी पहला हो बे अरब शा भाई बिल्कुल होना तो चाहिए कहीं ने कहीं बीए 11 तरची की टीम का भाई कल बहुत लौस हुआ इंपेक्ट प्लेयर कीव जैसे बड़ा दुख है यार फिर से पटकीवी गेन 30 बार कट कर दिया गेन को गेन जाती भी थर्डमन की दिश्चा में चौका मिलता हुआ यह पहली बार मैं ने देखा है कि तेज गेन बार जो थर्डमन का फिल्टर रखा ही नहीं है वाह यह सब्सक्राइब कर रहें गेन बाजी छे रना चुके है इस ओवर से आखरी गेन डालेंगे यहां पर जफर जमाल को इस ओवर की ग्यार वे ओवर की सर में आगया हूँ धन्यवाद सुदीर लोगी आप जुड़ चुके हैं हमार साथ डेड़ सो जाएगा होके बारा ओवर त तक कितना होगा यहीं है नहीं बता मुझे बारा तक कितना होगा है फिर सकत की जिए अगर माली जोडेंगे तब पहु एक सो पेंतालिस तक जाएंगे और जफर जमाल आउट होई ना थैörtक जाएंगे फिसीदवा जमाल आज फॉर्म में एच्ट जब में ही मार रहा है बढ़िया है अच्छा रिट मिलेगा बिल्कुल सब्सक्राइब कर दीजेगा स्ट्रीम को लाइक कर दीजेगा और जुड़ जाइए अच्छा खेला हो रहा है अभी तो बैटिंग तो च्छी कर जफर जमान नहीं है और देखते हैं क्या होगा ललतकुमार बाई जुड़ चुके हैं कीप इट अप भाई कह रहे हैं आपर सुमोन भाई के जमल आउट हो जा ओके सुमोन भाई यहाँ पर चलिए जलते हैं एसमोन को लाओ विकेड लेगा ले लिया भाई इनुने चलिए एक पर फिर से अगली गेंद दूसरी गेंद बढ़िया गेंद लगाता और दो डॉट गे इस बार वे और पैसे ट्रण तीन विकेड नुकसान पर ग्यारत सनों तीन गेंद हो चुकी हैं जियां इस मुकाबले में यहां से किस तरीके से खेल बड़ेगा यह देखना होगा नहीं मेरे घर पे है राशित खान बिल्कुल सहीवार डिल्स मेंतर से जीता दो मैं ट्रीम जीत जाओंगा जीत जाएंगे भाई अफगाइस्तान ड्लस मेंतर से भी जीत जाएगी क्योंकि आगे है शुष्टी सेवन और त्रासी मार के बैठेंग में कैसा है पता नहीं भाई मुझे उनके बैटिन देखी नहीं मैंने आपकी आरन माशिन खिलाडी है बिल्कुल इसके बीच असली खेला हो गया राशित खान का बेस्ट बैट्समें है टेस्में आइसी सी रैंकिम वन पता नहीं भाई देखा नहीं मैं तो यहां पर पडितरम भाई जुड़ चुके हैं वाद विकेट कहने है सब राज कुमार उतो टेस्ट स्टार भाई बिल्कुल सही ब पर फिर से स्लोर वन गेंद सीधे बले से खेल कर एक रन और जोड़ते हुए और इस ओवर में अगर बात कि दो रन आ चुके हैं भी तक और स्ट्राइक में है राज कुमार इसके बाद जहें बहुत कम बचेंगे साथ ओवर बचेंगे इसके बाद यहां पर भाई टीन पिल कि रखा है भी 11 तरिची की टीम ने फिर से जाफर जमाल को यह गेंद इस बार डिफेंस कर लिया इस गेंद को कोई रन नहीं मिलेगा स्कोर अभी बीवी तिरसट शिश्टी सावन रंस लौसों त्री विकेड बारा वर समाप तो चुके हैं बारवे और में से दो रन आये है बताओ से बार परणाम भाई जूर्चु के हमासा अलोबाई करें सागर भाई करें केजिये भाई किदर हो आपके सागर भाई अभी आपका मैसीज आ गया तो केजिए भाई भी आई जाएंगे गिरते पढ़ते या आपने मैसिज आपने बुलाया तो दिल से नको याद आत करने के लिए और जाफर जमाल टो भई है बड़े बड़े शॉट कहल ला है अब पर देखना हो गया उस बार तो बीची ने डियनियर फरार्यों को भीज़ा था उपर बैटिंग में और आज दिखा भी नहीं रहे हैं पर देखना है उनका मोमेंटम नहीं रहे हैं यहाँ पर राजकुमार आठ गेंद में तीन रहे हैं एक बार फिर से एनस हरीश किये गेंद बढ़ी आगेंद यहाँ पर राजकुमार को क्या खाटन बोल कर दिया लेजिए यहाँ पर बिल्कुल सीधी गेंद थी कलाई को सार सीधा खेलने कोशिश थी टोपेश लगा और सीधा गई गेंद एनस हरीश के हाथ में और एनस हरीश नहीं पकड़ा कैस यहाँ पर और एनस हरीश नहीं की थी गेंद बाजी यहाँ पर तो राजकुमार नो गें में लग रहा तक रन मनाएंगे फिर अपनी बल्लेबाजी दिखा दिए बाई अमित राणा को क्या दिखा दिख गया है बोले हराद दोसों बनेंगे भाई पता निए वह पिछले में अगले कुछे और मैस के बता रहा हूंगे कि दों टीम में मिलके दोसों बनाएंगे यह ब अच्छा बैटी नहीं देते भाई बिलकुल बारिश आशता है कि दुबारा भाई अभी तो लग नहीं है बारिश आएगा डैर्ल सुंदर फरारियों आ चुके हैं बले बाजी करने के लिए अब यहां पर और राजकुमार का विकेट गया है आर राजकुमार की कैश भी प बले बाज डैर्ल सुंदर फरारियों और जफल जमाल दोनों जो हैं किसमे मौजूद हैं अब इन दोनों बले बाजों को अंतक बले बाजी करने होगी तब ही एक अच्छे स्कूर की तरफ बढ़ सकते हैं यहां पर देखते हैं क्या होता है इस मैच का सूर्तियाल बाकि ला और एक मेल जाएगा डैर्ल सुंदर फरारारियों को सिंगल स्ट्राइक पर आते हैं जफर जमाल इसके बाद सिर्फ 36 गेंदे बचेंगी भाई बारिश आसता है कि अभी चांस नहीं है बारिश होने के बागी बागी देखो थोड़ा बहुत चांस तो है बारिश होने का मग बागी अभी यहांपर पूरी बैटिंग करा के मानें गें इनखी एंटकी इंट करेगा रिस्क हम तो रिस्क नहीं लेंगे यहांपर कहीं न कहीं अगर बात की जाएँषर की तो स्कूर हो चुक हैroph इसटे मेर्ट लास उर्यदन करे HE me देख um सब्सक्राइब कर दिए चाहिए अब देखते हैं 36 गेंदों में यहाँ पर कितने रन और जोड़ते नदर आते हैं तो लाइक करिए सब्सक्राइब कर दिए चैनल को और जुड़ जाईएगा हमार साथ इस मुकाबले में मुकाबला चली रहा है और स्कोर जो है आगे बढ़ी रहा है अब देखते हैं कितना स्कोर यहां से आगे बढ़ता है कितना खेला जो है वो आगे बढ़ता है अब देखने लिए बात रह करती है वागे लाइक करिएगा सब्सक्राइब कर दिए चैनल को और जुड़ जाएगा हमासा इस मुकाबले में एक बाद फिर से यहां पर गेंद बाजी करने के लिए एस मुहन प्रशान को बुलाएगा है सिधे बल्ले से खेला इस गेंद को जफर जमाल ने सिंगल बटो र बियरे हैं और दोस्व रुपर डिपोएट करते हैं सौर पर का फ्रीव जैब आपको अपको मिलता है प्लस पहले डिपोईट करने पर आपको 20 पर बॉनस मिलेगा प्लस सौरपर की फ्री बैट आपको मिलेगी तो फॉनर जाकर जागर जॉइन कर लिजएगा कल्यान बुक क लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइच में पिन कर दिया है उसलिगों क्लिक करके वर्टसप मेसिज करिएगा खेलिएगा और जीतिएगा कल्यान बुक की आइडी के उपर आप सारे मुकाबले जहें वो लाई दे सकते हैं च्रिकेट हो फुटबॉल टैनिस हो कोई भी मुकाब हो वो सारे मुकाबले आपको कल्यान बुक की आइडी के उपर लाइव चलते नज़र आएंगे आपको यहां पर टोटली एक्षेंज कर सकते हैं ट्रेट कर सकते हैं तो जाकर जॉइन कर लिए क्ल्यान बुक को क्रिकेट लाइव हिंदी काफी विए जीतने हैं और आज ही कल गेंदे हो गई हैं सोबर की चार रन आया अभी तक जफर जमाल है स्ट्राइक पर मोहन प्रशांद किये गेंद इस बार फुलर रन की गेंद थी गेंद को ढखेल दिया है बीप डीप मिट विकेट दिशा में छे रन के लिए और शे रन के साथ जफार जफर जमाल के पचास रन पूरे होते हुए यहां पर 35 के दों में 51 की पारी खेलते हुए चार चौके और तीन शक्के लगाए है जब पर जमाल ने और चार विकेट नुकसान पर तेरा दसमलव चार गेंदे हो चुकी हैं यहां पर यहां पर चलते हैं जरह मुकाबले की तरफ रोईत भाई सब्सक्राइब कर दिए चैनल को और जुड़ जाएएगा हमार साथ एक बार फिर से जफर जमाल होंगे स्ट्राइक पर इस मुमन पर शायत अपना दूसरा ही ओवर कर रहे हैं चाहेंगे कि सुर में अच्छा अच्छी गेंद बाजी करें सिंकल और मिलता हुए जफर जमाल पर कप्स जुड़ चुके हैं भाई लक्ष जैन दूसरा ओवर डाल सकता है क्या बहुत मारा भाई पहले और बहुत मारा है यहां पर पहले और बहुत मारा है यहां पर पहले और बहुत मारा है यहां पर पहले बहुत मारा है यहां पर पहले और बहुत मारा है यहां पर पह कि नुसान पर बीए 11 तरिची का स्कोर है यहां से बची हैं सिर्फ 30 गेंदे जी यहां 30 गेंदों का खेल बचा हुआ है अब देखते हैं 30 गेंदों के अंदर कितने रण जो हैं वो जुड़ते हों नदर आएंगे क्योंकि 19 ओवर का यह खेल है 19 ओवर का यह मुकाबला है और 19 उननिस ओवर मिलेंगे दों ट्रीमों खेलने के लिए प्यूश भाइज जुड़ चुके हैं हलो भाई यह पीश भाई कैसे हैं आप जफर जितना देर रहेगा डिवाई क्या हो गया सौरी आप मैं यसे ही पहले से ही पहले से ही पहले साथ था इसलिए ओके ओके इसलिए रि जाएगा देखो भाई क्या होता है रेस्टिनी भाई डेस्टिनी पर डिपेंड करता है आव नौट टेलिग्राम ओके जमाल का विकेट तीस बोल पैंतलिस और मौर ओके यहां पर कहीं ने कहीं स्कोर हो चुका है क्यासी रन चार विकेट नुकसान पर चौधा ओवर समाप् और यहां से बस तीस गेंदो का खेल बचा हुआ है टाइप लिखे ए डाइक है आप सजाब दो जवाब देंगे हां पर जबादी जवाब देंगे आपको और सवाल पूछा किया दा सवाल मिला नहीं क्योंकि सवाल बहुत उपर निकल गया है उपर जाना पड़ेगा बहु और बाइस साल जो बीटी के पैसा लगाने वाले नींद में भी पर तो सही कह रहे है भाई हमार साथ भाई उनकी बैटिंग करते हुए देखते ही लोग बोल देते हैं भाई यहां पर अब मिश्रा जी आपने दो पर ले लिए हैं क्या मैं नहीं आरूं भाई कोई पैग लगा यहां तो मैं अराम से लेटा हुआ लेड कर रहा हूं यार अभी यह से बैठे थे और छे पैंतार से बोल रहा हूं लगा लिए ब्रेक होनी थी भी नहीं और मैच लंबा हो गया है तो कोशिश कर रहा हो के बाई थोड़ा से जल्दे बोलो और मैच खतम करूं और पानी एक गेंद हो चुके तो यहां से आर सोनु यादव जहें वो राउंड दस्टम गेंद बाजी करना है जफर जमाल को जफर जमाल अच्छी बले बाजी करिए आज इस मुकाबले के अंदर और देखने लिए बात रहेगी किस तरीके से खेल होता है तो लाइक करिएगा सब्सक् जमाल बावन रन की पारी खेल चुके हैं इस दोनों बल्ले बाज अगर आखरी के इन 39 गेदों में बल्ले बाजी करेंद एक अच्छा स्कूर बन सकता है बीए 11 तरिची की टीम का चलिए आर सोनुयादव गेड़ लेकर चलते वे स्ट्राइक माजू जफर जमाल और ऑस्टन के बाहर ये गेंज बार सीदे बल्ले से खेल दिया गेंज को कवर की दिशामें गेंज जाती वी बाउन्डरी के बाहर चार रन के लिए एक और चौका आता हुआ जफर जमाल के सब्सक्राइब नाम ले लिए यहां पर यासिर बाइब करें अर्षद नाम ले लिए सोनु को ओवर दिया सिक्स आया देखो भाई शेक्स तो आया नहीं चौका जरूर आया मगर यहां पर पांच रन आच चुके हैं दो गेंदों के अंदर अभी वी चार गेंदे बची है इस बार जफर जमाल को कोई रन नहीं मिलेगा स्कोर अभी विच्छी आसी रन चार विकेट नुकसान पर चौद असलों तीन गेंदे हो चुकी है इस स्ट्राइक में हैं जफर जमाल कोशिश कर रहे हैं बड़े प्रहार करने क्योंकि यहां से गेंदे बची जादा नहीं है जी बहुत रेट इस इनिंग को गाफे लेट कर दिया है चलिए एक बार फिर से राम सिंग सोनु यादव की एक बड़िया गेंद इस बार सिंगल मिला है जफर जमाल को इस सिंगल के साथ स्ट्राइक पर आगे है डैरियल सुंदर फररार यहों सतासी रन बन चुके हैं चार वि चुके हैं इस स्ट्राइक पर है डैरियल सुंदर फररारियो भी बड़े शॉट लगानें में वाही राएंब को इक दिछ दो नशचा के फिल्टर से भी मिस्फिल्ड हुई वहाँ पर फिल्डर को लगा था किौन पकड़ लिया है मान एक फचोड़ दिया है यहाँ पर देखते हैं और यहां पर यहां से खेल की तरफ बढ़ेंगे तो खेल जो है भी अच्छा चल रहा है बीए 11-3 डी भी डैन है ओड तो बढ़ी नहीं डिर्ज्ड और गोलू किये करे गोलू कोई और भाई जब धाल है रहे हाँ पर चलते हैं एक शॉर्ट रन शायद लिया है जफर जम नहीं शॉर्ट रन नहीं लिया चलिए एक बार फिर से ओवर की आकरी गेंड राम सिंग सोनु यादब करते हैं डैरिल सुन्दर फररारियो को इस बार सिंगल लिया है इस गेंड पर और ओवर की समाफ्ती होती भी पंदरा होवर समाफ्त हो चुके हैं 90 रन चार विकेड नुकसान पर बीए 11 तरिची का स्कोर है स्ट्राइक पर होंगे अब डैरिल सुन्दर फररारियो और बची है इस पारी की 24 गेंडे जी यां 24 गेंडे बची है इस पारी की अब देखते हैं 24 गेंडों में 40 रन जोड़ कर 130 का आकड़ा जो है पार कर पाएंगा रोई शर्मा जी इस ऑल्वेज राइट कहां है रोई शर्मा भाई दिखनी रहा मैं चायट में आरा हमीत रहना भाई उननेस ओवर के खेल में कम से कम अगर आपका स्कोर 150 होता या फिर 160 होता शायद बैटर रहता बार सो तीस रंद पर आप कोशिश कर सकते हैं लड़ सकते हैं बाकि देखते हैं लड़ पाएं कि नहीं यहां पर फिर से यहां पर 16 वावर शुरू होता हुआ यहां पर बीटी जी हैं बी एलावन तरची के टीम के टाइम सकोर सकोर हो चुका है यहां पर 91 रंच चार विकेट नुकसान पर एम फैमांजी को बुलाए गया है गेंद बाजी करने के लिए आप देखते हैं एम फैमांजी जी हैं किस तरीके गेंद बाजी करते हैं अभी देखना होगा जिल जिले देखते हैं यहां से किस तरीके से खेला होबे खेला होबे अपकर बचेवे इन 23 गेदों में कोशिच यह करने की ज़दा ज़द से ज़दारन बनाने है और यहां पर टीम का स्कोर जो है बढ़ाना है एक बार फिर से चलते हैं ज़दा मुकाबले के तरफ चलते हैं मांघ मुकाबले की तरफ और यहां से सामने मौझजिद बने बाद जफर जमाल को यह गेंटी 3 बार बड़ा शॉट कहá सब्राइब रहा जी अंध्य गेर पर जमाल को थोड़ी सी श्लो वन गेंट पटकी मेंट को पुल कर दिया और को भेजा है कहीं ने कहीं डीप में वेगेट दिशा में छे रन के लिए जफर जमाल का एक लंबा छक्का आता हुआ यहां पर उनके बल्ले से बल्ले से स्कोर पहुसता हुआ अठानवे रन चार विकेट नुकसान पर 15.2 गेंदे हो चुकी है 15.2 गेंदों का खेल हो चुका है समात अब देखते हैं यहां से कितने रन और जुड़तर जाते हैं यहां पर चलते हैं मुकाबले की तरफ सामने मौझूद बल्लेबास जफर जमाल एक तालिस गेंदों में तेरे सेट रन बनाकर खेल रहे हैं चार चार पाच चौके और चार बड़े छक्के जो है वो लगा चुके हैं चलिए देखते हैं किस तरीके से चलता है यह खेल चलिए सब सामने मौझूद बल्लेबास जफर जमाल एंपे मौंजी को दुबा की वी गेंद एक बार फिर से पुल किया एक बार फिर से चक्का आता हुआ लिजिए यहां से यहां से एक और चक्का मिलता हुआ बैक तु बैक दो चक्के आ गए हैं यहां पर जफर जमाल के बल्ले से फिर से शौट अवलन गेंद फिर से पुल किया इस बार गेंद गए मि लगाना आज सोवर में 14 रन आ चुके हैं अभी तक तीन गेंदे हुई हैं एक सुचार रन चार विकेड नुकसान पर फंदर तसलों तीन गेंदे हुआ खेल हो चुका है समाफ दाइम पर मौन्जी गेंद लेकर चल रहे हैं ओवर की है चौती गेंद के जफर जमाल को आउट क सब्सक्राइब कर दीजेगा स्ट्रीम को लाइक कर दीजेगा और जूड़ जाइए का हमार साथ इस मुकाबले में एक बार फिर से एम पर मौन्जी के एगेंद इस बार डैरे सुंदर फ्राराइब को स्लो वन गेंद तीस सीदे बले से खेल दिया गेंद को लाइगान के दिशा में एक रन मिलता हुआ इस गेंद पर इस एक रन के साथ स्ट्राइक में आ जाएंगे जफर जमाल आकरी गेंद खेलेंगे एम बारिश बारिश होने के बाद बारिश जब रुकी है उसके बाद बले बाजी में कुछ अलग लैमें नजर आए है यहां पर चलिए एक बार फिर से बढ़िया गेंद डॉट गेंद है यह कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर तो 16 ओवर समाब तो चुक है 106 रन 4 विकेट नुकसान पर बीए 11 तरिची का स्कोर है जफर जमाल 44 गेंद पर 70 रन बनागर खेल रहे है और स्ट्राइक पर जिया अब होंगे डैल सुन्दर फरारियो तो यहां से अब बच्ची हैं सिर्फ 3 ओवर जिया अठारा गेंदे बच्ची हैं यहां पर 18 गेंदों के अंदर कितन बनेंगे यह देखना होगा 30 रन जोड़ेंगे तो 136 तक पहुश सकते हैं मगर जफर जमाल अगर खड़े रहे तो एक अच्छे स्कोर की तरफ बढ़ते नदर आएंगे इस मुकाबले के अंदर बाकी अब देखना होगा मैं सोजा हूँ बंगलिस विन कर जाएगा जाएग और से आफगानिस्तान का रेंडले कि मैच शुरू नहीं भी होता है और अफगाइस मुकाबला जोफय है यह मुकाबले के डियांघान जीच जाएग इस मुकाबले को चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ आराम सिंग सोनु यादव को बिलाए गया है पहली गेंद पर सिंगल लिया डेल सुंदर फरारियों ने स्ट्राइक पे हैं जफर जमाल सतरा गेंदे बची है इस पारी की सतरा गेंदों में कितने रन क्या यहां पर कॉलाप्स करेगी बीए तरफ बड़े शॉट केलेगी यह देखना होगा चलिए एक बार फिर से बढ़ते हैं गेंद बाजी की तरफ बढ़ते हैं आप बीए लावन तरफ टीम के गेंद बाज राम सिंग सोनु यादव गेंद होचता हुआ एक सो नौन चार विकेड नुकसान पर सूला तरफ दो गेंदे हो चुकी हैं स्लोर वन गेंद थी सीदे वले से खेला जरूर था कवर फिल्टर ने कोशिच बहुत की गेंद को पकड़ने के और मगर फकड़ना जरूर मंगर दो रन बचाए अपने टीम के एक सो नौन बन चुके हैं अभी भी मगर आहां पर थोड़ा से चैक करना होगा रनाॉट चैक हो रहा है शाय है वह एक फिल्डर ने अब पहुच गहें ऐसा लग रहा है और स्कोर हो चुका एक सुनौ रण चार विकेट के नुकसान पर सोलब दो गेंदे हो चुक है जफर जमाल फैंतालीस गेंद में बहत्तर रण की पारी खेलते वे अभी चार गेंदे बची है इस पारी की और जमाल ने पूरी टीम की इज़्ज अगरें इस मुकाबले में फिर से चलते हैं पतकी भी गेंद कवर के दिशा में खेलया इस शर्ट को बड़िया यह शर्ट था एक और शक्का आता हुआ जिया जफर जमाल के बल्ले से एक और शक्का निकलता हुआ थोड़ी सी आउस्टरम की तरफ पटकी भी गेंद कवर के ऊपर से खेल दिया इस शॉट को और शक्का पटोरा इस गेंद पर मर्ण में सबसे समझ में नहीं आ रहा मुझे जफर जमाल जो है वो शॉट्पिच गेंदों को अच्छा केल रहे है तब भी दे शॉट्पिच दे शॉट्पिच यहां पर नौर राचुके इस ओवर के अंदर एक सुपदर रन बन चुके हैं चार विकेट नुकसान पर सुलन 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 तीन गेंदे हो चुकी है करेंट चुकी है और अभी देखिएगा चौधा गेंदे बची है इस पारी की एक सो 21 रन बन चुके हैं 121 रन चार विकेट के नुकसान पर सुलन सुलन चार गेंदे हो चुकी है दलाजवाब बल्ले बाजी बहुता है जमाल सो मार की मानेगा बाई बिलकुल सही बात है एक और छे बाई बिलकुल 19 ओवर होने के बाद भी यो यो ब्रो भाई बैट कैंसिल ही बाई बाई 20 ओवर की बैट कैंसिल नहीं होगी तो यह बाई तो 19 ओवर का मैंच है तो कैंसिल हो जाएगी वह उनिस ओवर की है तो कैंसिल हो जाएगा इसके पैसे वापस मिलेंगे आपको यहां पर देखते हैं अगली गेंद की तरफ जी यार कपस भाई मैं आपको एक बार टाइम आउट दूगा आपको मैं काफी देर से नोट कर रहा हूं गाली गाली के लोच करना है तो फिर यार मैसेज करने जोरत किया है मनी मन कर लीजें दुसरों को दे रहे हैं गाली आप टाइम ओट कर दिया है अगली बार फिर फिर गाली देंगे ब्लॉग भी कर दूगा कपस भाई थोड़ा वेट करिएगा और तो लैग में सही रखे है कोई आपको गाली देह नहीं रहा है यहां पर चलते हैं जरा मुकाब जो राम सिंसोनी आदफ के ओवर की आखरी गेंद बड़ी आगेंद इस बार क्या लगता है आपको यहां से डेड़ सो पार करवा के माने हैं क्या जफर जमाल यहां पर मार मार सुझा दिया भाई आदा सजादा रंस अकेले ही बना गया भाई बिलकुल सही कहने है मेरे पास अलग होती है टीम की बाद अलग होती है आपस मेंदे को शान करना बहुत जरूरी है है आप चलता है मुकाबले के स्कोर हो चुका है वाटसर मेसेज करिएगा जहाँ पर मिनमम डिपोजिट जहाँ सिर्फ 100 रपेका है मिनमम विड्रॉल भी जो है 100 रपेका है डिपोजिट आप गूगल पर फोन पर पेटियम से बैंक ट्रांसफर से कर सकते हैं और यहाँ पर विड्रॉल जो है 15-20 प्रिंट के अंदर बैंक अक प्लस यहां पर पहले डिपोजिट करने भी बीस मिलता है माने जहाँ पर डिपोजिट करते हैं तो आपको 200 रुपे का फ्री बोनस मिल जाता है कल्यान बुक के तरफ से ठोटली एक्सचेंज लॉस्क्राइब कर सकते हैं और कल्यान बुक की आइडी के उपर आफ सारे मुका पर दो सोर रुपे डिपोजिट करने पर सुर रुपे का फ्री बोनस जो है वो मिल रहा है सर्फ ट्रिकेट लाइव हिंदी के वीवर्स कोई मिल रहा है जाकर बता दीजिएगा यहां पर सकोर हो चुका 124 रंद दो चार विकेड नुकसान पर 172 गेंदे हो चुकी हैं अगर लिके का यह खेल होगा यहां पर अगली गेंद लोर रंगेंद आउस्टन के बाहर जी आप बड़िया लाइन पर गेंद थी वाइड से बिल्कुल करीब यह गेंद यह गेंद यह एक और डॉट गेंद यहां पर पैमोंजी से स्कोर हो चुका है यहां पर 12 रंचार विकेड छक्के लगा चुके हैं चलिए आइम पैमोंजी ओवर की अगली गेंद लेका चलते हैं एक बार फेर से चौती गेंद करने गए थे वाइड हो गई यह गेंद 125 रंचार विकेड नुकसान पर 17.3 गेंद हो चुकी है कोशिस तो कर रहे हैं यहां पर अब देखते हैं किस उट चुकी हैं एगली गेंद यहां पर जफर जमाल को यहां पर एम पैमोंजी की क्या लगता है आपको बड़ा शॉट खेलेंगे जी हाँ बड़ा शॉट खेला है जफर जमाल ने चौका बटो रहा है इस गेंद पर जी यहां 90 रंब न बहुत चुके हैं 50 गिंद वह खेल खेल चुके हैं साथ छके और छे चौके लगा चुके हैं और यहां से टीम का स्कोर एक सो उनतिस रन नाज बनवा चुके है चार विकेट के नुकसान पर एक सो उनतिस रन चार विकेट के नुकसान पर स्कोर हो चुका है बी ए इलावन तरिची टीम का जियां बी ए इलावन त रिची टीम का स्कोर जो है 129 रन चार विकेट के नुकसान पर 174 गेंदे हो चुकी है क्या लगता है आपको इस मुकाबले में किस तरीके से खेल चलेगा किस तरीके से ये खेल होगा ये देखना होगा थोड़ा सा यहां पर सिशिशन जो है वो कुछ अजीव लग रही है चलि पर जफर जमाल जो है वो 96 रन पर पहुँच चुके हैं स्कोर हो चुका 135 रन चार विकेट नुकसान पर 17 दशवलो पांच गेंदो का खेल हो चुका है समाल भया मान नहीं रहे हैं जफर जमाल जो है वो मान नहीं रहे हैं मार मार के सुजासा दिया है कुछ आज तरिची के बल्लेबाजों को लीजिए यहां पर 85 मीटर का छक्का है यह 85 मीटर का यह छक्का है स्कोर हो चुका है 135 रन चार विकेट के नुकसान पर भीया माने के कैसे यह बहुत मार रहे हैं चलिए एक बार फेर से ओवर की अगली गेंद आखरी गेंद है ठार वे ओवर की सामने है जफर जमाल चार रन दूर है अपने शतक से मगर यहां पर कैच आउट होते हुए यह किया था शतक के करीद थे स्लोर वन गेंद बड़ा शॉट खेल ले गए बल्ले का अंधुरूनी किरा लगा और विकेट कीपर ने पकड़ा है कैच और ले जिये ले जिये विकेट आता हुआ जफर जमाल का शतक से चूके यहां पर चार रन से बड़ एक त्रपन गेंद में च्यानवे रन की पारी खेली जफर जमाल ने यहां पर छे चौके और आठ चके लगाए थे इस अब एमपे मौनजी की आखरी गेंद पर भी बड़ा शॉट लगाने गए थे बड़े का अंधूनिक रड़ा लगा और गेंद गई सीधा विकेट कीपर के पास कैच आउट होते हैं जफर जमाल 18 ओवर जो है समापत हो चुके हैं 135 विकेट नुकसान पर बीए 11 तरिची की टीम का स्कोर है स्ट्राइक पर होंगे अब डैरिल सुंदर फरारियो देखते हैं नए बल्लेबास कौन होंगे ऐसा लगता था कि शदक कर लेंगे शायद जफर जमाल मगर आकरी में 26 रन पर आते ही कैच आउट हो गए यहाँ पर जफर जमाल बल्लेबाजी आज काफी खतरनाक तरीके से की है जफर जमाल ने जिस तरीके से वो ताबर तोड़ बल्लेबाजी बीए 11 तरिची की तरफ से एक धकड बल्लेबाजी और टीम का स्कोर जो है वो आगे लेके जा रहे हैं तो मज़ा आ रहा है देखकर जीए एंटोनियो दास आ चुके हैं मगर डैर्यल सुन्दर फरारी होंगे स्ट्राइप पर कम से कम 10 या 15 बटोन ये कोशिश रहेगी सोवर में भी किपने 19 सोवर में डेड़ सोरन का स्कोर एक अच्छा स्कोर रह सकता है क्या यहां से बीए 11 तरिची की टीम जोने 6 मुकाबले हार चुकी है क्या सा अच्छी बल्ले बाजी करनी चाहिए थी उस सारी अच्छी बल्ले बाजी जो है जफर जमाल करके गए हैं स्कोर हो चुका 137 पांच विकेट नुकसान पर अंटोनियो दास चुके हैं बल्ले बाजी करने के लिए अब देखते हैं अंटोनियो दास जो हैं वो किस तरीके से खेलेंगे इस गेंद को जियां अगली गेंद लेकर चलते हुए अगली गेंद पर स्ट्राइक मेशूद ब किन रंदे चुके हैं तो क्या लगता है आपको अगली गेंद पर बड़ा शौट होगा क्या देखना होगा एक बार फिर से अगली गेंद मोहन परशांद के सोवर के एक बार फिर से ग्याप ठकेला है एक नहीं दो मिलेंगे जियां इस बार रनिंग बिट्वीन जो है दोन मोहन परशांद बची भी तीन गेंदों के अंदर क्या यहां पर रन रोखेंगे या फर विकेट मिलेगा रन रोखेंगे या फिर विकेट मिलता हो नजर आएगा यह देखना होगा लाइक करिए सब्सक्राइब कर दिए चैनल को इंचॉय करिए इस मुकाबले को मेरे इसको खेल दिया कवर के दिशा में फिल्टर ने कोशिच की गेंद को रोकने की मगर महां पर मिस्टूड होई फिल्डर से और चौका मिल गया जिया फिल्डर के हाथ से गेंद लगकर बाउंडरी के बाहर गई चारन के लिए चार गेंदों में नौरन आचुके हैं अगली करना चाहेंगे क्याश पकड़ लिया है वहां पर फिल्टर तो कहने शद कैस्ट पकड़ा है मगर वहां पर दो रंद दॉल लिया एंटोनिय दास तो क्या हम पार चेक करेंगे यह देखना होगा कि कैस को मानेंगे कि नहीं क्यास लगा था फ्लैट शॉट था यह और इस फ् त्रिची की टीम को अब आखरी गेंद बची है इस पारी की देखते हैं आखरी गेंद के ऊपर क्या कुछ बड़े प्रहार जो है वह देखने मिलते हैं रन तो काफी बन चुके हैं रन तो फाइटनिंग के लिए बन चुके हैं मगर बीए 11 त्रिची की गेंद बाजी को पैसे उपर नहीं जा रहे हैं ऐसे होता है वह काफी यहां पर रहना चाहिए काफी बढ़ा रहना चाहिए अब देखते हैं क्या होता है मुकाबले में लाइक करिएगा सब्सक्राइब करें को डॉक्टर साब यह खेल चल रहा है बड़ी आज रन रहे हैं बारिश होने के बाद गेम रुक रहा है उसके बाद रन बनाए एंटोनियो दास ने कभी इतना तेज जिंदगी में ने खेला होगा आज खेलें क्यूं भाई खेलना आता है वह सबको खेलते नहीं है यह चली आगली गेंद इस बार फिर से मौन परशांद के इस ओव विकेट मिलता होँ यहाँ पर विकेट गिर्ता हुआ एंटोनियो दास होते वे चैच आउत और यहां से यह पारी जो है वो समाप्त होती हैं बारिश चलते मुकाबला 1919 ओवर का हो बाइ ये टार्गेट तो अच्छा मना लिया है देखो बाइ क्या होता है गेंद बाजी कैसी रहेगी वो देखना होगा चलिए यहां से अब स्कोर हो चुका है 146 विकेट नुकसान पर 19 ओवर के समाप्ति के बाद एंटोनियो दासर कैश पकड़ा राम सिंग सोनु यादव न मैच का सूरतल बता दे आपको तो मैच का सूरतियाल इस प्रकार है टौज इता था नल्ले रोयल किंग की टीम ने पहले गेंद बाजी करने का निड़ने लिया और पहले बल्ले बाजी करने आई यहां पर बीए 11 की टीम चे ओर में सिर्फ 27 और मना पाई दो विकेट नुकस पर उसके बाद धाकड बल्ले बाजी रही बारी शाहि उसके बाद धाकड बल्ले बाजी रही जफर जमाल की जो के 96 अनवरन की पारी जो है वो खेल के गए है और 19-19 ओवर के इस मुकाबले के अंदर बीए 11 की टीम ने 146 और मना लिए हैं जी आप टार्गेट जो मिला है न नल्लाई रॉयल कींग को वो मिला है 19-19 ओवर के अंदर 147 और मनाने है नल्लाई रॉयल की टीम को तो बल्ले बाजी करम चलते हैं उपनी करना है गंगा श्रिधर राजु और के राजकुमार गंगा श्रिधर राजु ने 25 गेंदों में 18 की पारी खेली दो चौके और कोई आठ बड़े चक्के यहां पर लगाए इस ट्राइक रेट जो है वो एक 182 का रहा और यहां पर एक जबर्दस बल्ले बाजी रही आर राजकुमार ने भी नो गेंदों में तीनर मनाए को चौका चका नहीं लगा डैनिस सुंदर फराडियो ने भी आत्रों सा स्लो बल्ले ब मनाए मगर हाइस स्कोर इस टीम से जफर जमाल करा जो कि तरपन गेदम च्यानवर ने मनाए च्छे चौके और आठ च्छके हां पर लगाते नदर आए पांच अतरतन मिले और बीए 11 तरिची की टीम ने एक सो चैलिस रन मनाए यहां पर च्छे विकेट नुकसान पर उननिस ओवर के समापते के बाद गेंदबाजी की बात के तो साथ गेंदबाज आज यूज किये नले रोयल किंग की टीम ने पहले शुरुवात की संदीप वारियर ने जो की चार ओवर की अठारा रंदी है एक मिल चटकाया और एकॉनमी जिए वो चार तसनलों पांच शून ने क लक्षर जैन ने एक ओवर किया बारारंदिये कोई विकेट नहीं मिला कोई एकॉनमी जो बारा का रहा यहाँपर ऐस महण परशात ने तीन ओवर जरूर किये 24 रंदी एक भी शुटकाया इनका एकॉनमी जो आठ का रहा ने सरीष ने सुर्फ एक ओवर किया तीन ने और एक इस मुकाबले को जीतने के लिए 147 रन चाहिए 19 ओवर में और NLA रोयल टींग के पास कोई प्रेशर नहीं है कि वो प्लेय आउफ में कौलिफाइ कर चुके हैं मेसिज करिएगा और अपनी ID जो हो ले लिजेगा minimum deposit जो है सिर्फ 100 रुपे का minimum withdrawal जो है सिर्फ 100 रुपे का है प्लस यहाँ पर पहले deposit करने पर भी आपको 20 रुपे का bonus मिलता है मालीज हजार पर deposit करेंगे तो 200 रुपे का bonus जो है आपको मिल जाएगा तो link है description में link को click करिएगा WhatsApp message करिएगा और यहाँ पर कल्यान बुक के साथ join कर लीजेगा और सासत में अगर बात की जाए तो स्कीन पर दिये वे नंबर पर भी WhatsApp message करके जो है अपनी ID जो है वो ले सकते हैं तो पर जाए join कर लीजेगा कल्यान बुक को link है description में लाइचमन पिन कर दिया है उसलिगों क्लिक करके ID करिट करिएगा खेलिएगा और जीतिएगा कल्यान बुक के उपर जो है आप सारे मुकाबले लाइज दे सकते हैं क्रिकेट हो फिटबॉल टैनिस हो कोई पर मुकाबला हो आप लाइज दे सकते हैं तो खेलिए और जीतिए कल्यान बुक के साथ लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइज पिन कर दिया बस थोड़ी दर में मुकाबला जो हो शुरू होने वाला है जुरते रहिएगा लाइक करते रहिएगा सब्सक्राइब करते हैं चैनल को यहां पर यहां पर अब टार्गेट ज्यादा बड़ा है ज्यादा बड़ा लग लिया और पहले बल्लेबाजी करने आई यहां पर बीए लावन की टीम च्छे और में सिर्फ 27 अनवन पाई दोविकेट नुकसान पर उसके बाद ऊसके बाद धाकर बल्ले बाजी रही बारिशाई उसके बाद धाकर बल्ले बाजी रही जफर जमाल की जोगे 96 पारी जो है केल के गए है और 1919 over के मुकाबले के अंदर बीए 11 2014 की टीम ने 146 रुं रॉक्सान पर THAT% जो मिला है नंदर नो 45 की टीम को मांदा अर्व लेफाज़ी करम चलते हैं और ऐंगा शिर्दर राजु और के राजकुमार गंगा शिर्धर राजु ने पच्चिस गेंदों में अठारन की पाली खेली दो चौके और कोई भी छक्का यहां पर लगाए नहीं के राजकुमार जादा कुछ करना ही पाए च्छे गेंदों में दूर्म बनाते हैं नजर आए यहां पर सरहन टी जो है वो नंबर तीन पे आये थे चार गेंदे खेली और शून ने पर आउट हुए मगर नंबर चार पे आये जफर जमाल ने तरपन गेंदों में च्यानवरन की पाली खेली छे चौके और आठ बड़े चक्के यहां पर लगाए इस्ट्राइक रेट जो है वह एक सो ब्या है डेल सुन्दर फ्राइडी जो कि बारा गेंदों बार नंबर मनाए मगर हाइस स्कोर इस टीम से जफर जमाल करा जो कि तरपन गेंदों में च्यानवर नंबर मनाए च्छे चौके और आठ चौके हां पर लगाते नदर आए पांच अतरतन मिले और बीए 11 तरिची की टीम गेंदबाजी की बात के तो साथ गेंदबाज आज यूज किये नले रोयल किंग की टीम ने पहले शुरुआत की पहले शुरुआत की ने जो कि चार ओवर की अठारा रंदी है एक बिल चटकाया और एकॉनमी जे है वो आर दशनलाव साथ पांच की रही अठी वीरा मनी ने दो वर किये 17 रंदी है कोई विकेट नहीं मिला एकॉनमी जे वह आट शनलाव पांच शुन ने कि रही लक्ष जैन ने एक ओवर किया बारा करा यहांपर एस मोहन परशांत ने तीन ओवर जरूर किये 24 रंदी हैए उनका एकौनमी जेह वह आठ कर रहा ए मोहन परशांत और एक एक विकेट जो है मिलते नज़रा है हाँ पर तो आप एनलाई रॉयल किंग को इस मुकाबले को जीतने के लिए 147 रंच चाहिए 19 ओवर में और एनलाई रॉयल किंग के पास कोई प्रेशर नहीं क्यों प्लेयाउफ में कॉलिफाई कर चुके हैं मगर बी प्लस यहां पर पहले डिपोईट करने पर भी आपको सब्सक्राइब करेंगे तो 200 रॉप्य का बोनस जो आपको मिल जाएगा तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में लिंक को क्लिक करिएगा वर्टसर मेसेज करिएगा और यहां पर कल्यान बुक के साथ जॉइन कर लिजेगा और सासतमा अगर बात की जाए तो स्कीन पर दिये वे न लिए और जीतिये कलान बुक के साथ लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइच में पिन कर दिया बस थोड़ी दर में मकाबला जो हो शुरू होने वाला है जुरते रहिएगा लाइक करते रहिएगा सब्सक्राइब करते रहे चैनल को यहां पर प्रकार है टॉज जिताता है नल बल्लेबाजी रही जफर जमाल की जो कि 96 पारी जो हो खेल के गए है और 19-19 ओवर के इस मुकाबले के अंदर बीए 11 के बीए 11 तरिची की टीम ने 146 रम लाली है जी है 146 नुकसान पर अब टार्गेट जो मिला है नल्लाई रोयल किंग को वो मिला है 19 ओवर के अंदर 147 रम है नल्लाई रोयल किंग की टीम को तो बल्लेबाजी करम चलते हैं ओपनी करना है गंगा श्रिधर राजु और के राजकुमार गंगा श्रिधर राजु ने 25 गेंदों में 28 की पारी खेली दो चौके और कोई भी छक्का यहां पर लगाए नहीं के राजकुमार ज्यादा कु और यहां पर एक जबर्दस बल्लेबाजी रही है आर राजकुमार ने भी नो गेंदों में तीन रन मनाए को चौका चौका नहीं लगा डैरिस सुन्दर फराडियो ने भी आत्रोड सा स्लो बल्लेबाजी की बारा गेंदों मनाए सिर्फ बारा रन नाबाद रहे वहीं चौके यहां पर लगाते नदर आए पांच अतरतन मिले और बीए 11 तरिची की टीम ने एक सो च्यालिस रन मनाए यहां पर छे विकेट नुकसान पर 19 ओवर के समापते के बाद गेंदबाजी की बात के तो साथ गेंदबाज आज यूज किये नले रोयल किंग की टीम ने पह प्रेमाँजी ने भी 4 वर किये 35 रंदिये 25 चेटका एक अर्द सलों सांत पांच की रही टी वीरा मंजी ने 2 वर किये 17 कोई विकेट नहीं मिला व्यार्य वर चुणड़ पांच शूनी की रही लक्षय जैन ने 1 ओर किया 12 रंध ये कोई विकेट नहीं मिला एकोनोमी जैंड बारा का रहा है हाँ पर एस मोहन परशांत ने तीन ओवर जरूर किये 24 रंदी एक वी शटका है इंका एकॉनिमी जो है वो आठ का रहा एन्स हरीश ने सिर्फ एक ओवर किया तीन रंदी और एक वी शटका है हाँ पर सबस्दा विकेट जो है वो एम पेमोंजो को मिले दो विकेट बाकी एक एक विकेट मिला संदीव और राम सिंग सोनु यादाव एस मोहन परशांत और एक एक विकेट जो है मिलते नज़र आए हाँ पर तो अब एनले रोयल किंग को इस मुकाबले को जीतने के लिए 147 रंच चाहिए 19 ओवर में और एनले समापन करें यहाँ पर आप क्या जीत पाएंगे इस मुकाबल दिये देखना होगा तो थोड़ी तर में इनिंग ब्रेक जो है खतमने मुला है अगर उससे पहले आप सम लोग यहाँ पर कल्यान बुक के साथ जॉइन कर लिजेगा है लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइच के अंदर मिल जाता है तो वस्ते जाकर जोईन कर लीजें के उपर कल्यान बुक के उपर आज ही जोईन करते हैं और 200 रुपी की साथ जो है अग्ला एक बात की जाए उस लिंग को क्लिक करके ID क्रेट करियेगा यहे लिए लिए गआ और जीतीगा कलेटन भूक के उपर आप सारे मुकाबल हो आप लाइव देशाथे हैं तो खेल यह लिए और जीतीए कलेटन भूक के साथ भूक फिन कर दियाख तोड़ी दर में मकाबला जो है वो शुरू होने वाला है जुरते रहीएगा लाइक करते रहीएगा सब्सक्राइब करते रहीए चैनल को यहाँ पर प्रकार है टॉज इता था नल्ले रोयल किंग की टीम ने पहले गेंद बाजी करने का निड़ने लिया और पहले बल्ले ना पाई दो विकेट नुकसान पर उसके बाद उसके बाद धाकड बल्ले बाजी रही बारी शाहिए उसके बाद धाकड बल्ले बाजी रही जफर जमाल की जो च्यानवेरन की पारी जो है वो खेलके गए है और उन्निस उवर के इस मुकाबले के अंदर बीए इलावन के ट तो बल्लेबाजी करम चलते हैं ओपनी करना है गंगा श्रीधर राजु और के राजकुमार गंगा श्रीधर राजु ने 25 गेंदों में बल्लेबाजी रही आर राजकुमार ने भी नो गेंदों में तीन रन मनाए को चौका चक्का नहीं लगा डैरिस सुन्दर फ्राडियो ने भी आ थ्रुड़ सा स्लो बल्लेबाजी की बारा गेंदों मनाए सिर्फ बारा नाबाद रहे वहीं इंट्रूड्यू दास पांच गें मिलें और बीए 11 तरिची की टीम ने 146 रन मनाए यहां पर 6 विकेट नुकसान पर 19 ओवर के समापते के बाद गेंदबाजी की बात के तो साथ गेंदबाज आज यूज किये नल्ले रोयल किंग की टीम ने पहला और पहले शुरुवाद की संदीव वारियर ने जो की चार ओ 12.5 कि की रही Mp news ने भी चार ओवर किये 35 रंदिये 25 शिटका है इकानमी जिय है वो आड़त्य सनलां सात पांच की रही ती वी antisलोड यहीं मिला एकोनमी जो है वो eight licht शुन ने के रही लक्षय जैन ने एक ओर किया बारा करई है हाँपर एस मोहन परशांत ने तीन ओवर जरूर किये 24 रंदी एक वी शिटका है इनका एकॉनमी जो है वो आठ का रहा एनस हरीश ने सिर्फ एक ओवर किया तीन रंदी ए और एक वी शिटका है यहाँ पर सबसदा विकेट जो है वो एम पेमोंजो को मिले दो विकेट बाकी एक एक विकेट मिला संदीव वोरियर राम सिंग सोनु याद अव एस मोहन परशांत और एनस हरीश को एक एक विकेट जो है मिलते नज़र आया है यहाँ पर तो अब एनले रोयल किंग को इस मुकाबले को जीतने के लिए 147 रंच चाहिए 19 ओवर में और एनले रोयल किंग के पास कोई प्रेशर नहीं है कि वो फ्लेय आफ में कॉलिफाई कर चुके है मगर बी ए 11 तरिचे की टीम अपनी साख की लड़ाई जो है वो लड़ाई जो है लड़ाई जो है वो चाहते हैं कि जीत के साथ TNPL 2023 का जो है समापन करें यहाँ पर आप क्या जीत पाएंगे इस मुकाबल दिये देखना होगा तो बस थोड़ी तर में इनिंग ब्रेक खतम उने वाला है अगर उससे पहले आप सब लोग यहाँ पर कल्यान बुक के साथ जोईन कर लिजेगा लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचन में पिन कर दिया है उस लिंगों क्लिक करके वाटसर मेसिज करिएगा और अपनी आईडी जो हो ले लिजेगा आपको 100 रुपे का free bet जो है मिलता है प्लस यहाँ पर पहले डिपोईट करने पर भी आपको 20 मशन का bonus मिलता है मालनीज़ हजार पर डिपोईट करेंगे तो 200 रुपे का bonus जो है आपको मिल जाएगा तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में लिंक को क्लिक करिएगा वर्टसर मेसेज करिएगा और यहाँ पर कल्यान बुक के साथ जॉइन कर लीजेगा और सासतमा गर बात की जाए उसकीन पर दिये वे नमबर पर भी वर्टसर मेसेज करके जो है अपने ID जो है वो ले सकते हैं तो खेलिये और जीतिये कल्यान बुक के साथ लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचर में पिन कर दिया बस थोड़ी दर में मकाबला जो है वो शुरू होने वाला है जुरते रहिएगा लाइक करते रहिएगा सब्सक्राइब करते रहिए चैनल को यहाँ पर प्रकार है टॉज जीता था है नल्ले रोयल किंग की टीम ने पहले गेंद बाजी करने का निन्ने लिया और पहले बल्ले बाजी करने आई यहाँ पर बीए इलावन की टीम चे और में सिर्फ 27 रम ना पाई दो विकेट नुकसान पर उसके बाद धाकड बल्ले बाजी रही बारी शाहि उसके बाद धाकड बल्ले बाजी रही जाफर जमाल की जो के 96 रिंकी पारी वो खेल के गए है और 19-19 वर के इस मुकाबले के अंदर बीए 11 तरुचीं की टीम ने 146 रम ना लिए 11 जी 46 रम ना लिए 146 रम ना लिए अठारन की पाली खेली दो चौके और कोई भी छक्का यहां पर लगाए नहीं के राजकुमार ज्यादा कुछ कर नहीं पाए छे गेंदों में दूरम बनाते हैं नजर आए यहां पर सरहन टी जो है वो नंबर तीन पर आये थे चार गेंदे खेली और शून ने प्याउट नो गेंदों में तीन अनमना एको चौका चकन प्रकार है टौज इता था नल्ले रॉयल किंग की टीम ने पहले गेंद बाजी करने का निड़ने लिया और पहले बल्ले बाजी करने आई यहां पर बीए 11 की टीम चे और में सिर्फ 27 अनमना पाई दो विकेट नुकसान पर उ उसके बाद धाकड बल्ले बाजी रही बारी शाय उसके बाद धाकड बल्ले बाजी रही जफर जमाल की जोगे 96 अनमन की पारी जो है वो खेल के गए है और 19-19 ओवर के इस मुकाबले के अंदर बीए 11 तरिचे की टीम ने 146 अनमना लिया है जी है 146 अनमना नुकसान पर के राजकुमार गंगा शिर्धर राजी ने 25 गेंदों में 18 की पारी खेली दो चौके और कोई भी छक्का यहां पर लगाए नहीं के राजकुमार ज्यादा कुछ करना ही पाए 6 गेंदों में दूर्म बनाते हैं नजर आए यहां पर सरहन टी जो है वो नंबर तीन प्याय थ चौका शक्का नहीं लगा डैनिस सुन्दर फ्राडियों ने भी आत्रों सा स्लो बल्लेबाजी की 12 गेंदों मनाए सिर्फ 12 गेंदों नाबाद रहे वहिए इंटर्यू दास पांच गेंदों मनाकर एक चौका लगाकर कैच आउट हुए यहां पर तो यहां पर नाबाद रह और बीए 11 तरिची की टीम ने एक सो चैलिस रन मनाए यहां पर छे विकेट नुकसान पर उननिस ओवर के समापते के बाद गेंदबाजी की बात के तो साथ गेंदबाज आज यूज किये नल्ले रोयल किंग की टीम ने पहले शुरुआत की संधी वारियर ने जो की चार पांश शून ने की रही वहीं अकर बात की जाथ राम सिंग्सोन वायादव निचार ओवर किये 37 रंदिये एक विल चिटका एकॉनिज हैं वह 9.25 की रही म पैमाउंजी ने बी 4 ओवर की तिस रंदिये दो विकेट टी वेरा मजी ने दो ओवर किये 17 रंदिये कोई विकेट नहीं मिला एकॉनमी जो है वो आठ शुनने की रही लक्षे जैन ने एक ओवर किया बारा रंदी एव कोई विकेट नहीं मिला एकॉन पर्शाथ ने तीन ओवर जरूर किये 24 रंदी एक विकेट बाकी एक एक विकेट मिला संदीव और राम सिंग सोनु यादव एस मोहन पर्शांत और एक एक विकेट जो है मिलते नजरा आए यहाँ पर तो अब एनलाई रॉयल किंग को इस मुकाबले को जीतने के लिए 147 रंच चाहिए 19 ओवर में और एनले रॉयल किंग के पास कोई प्रेशर नहीं है कि वो फ्लेयाउफ में कॉलिफाइ कर चुके हैं मगर बी ए 11 तरिची की टीम अपनी साख की लड़ाई जो है इज़त की लड़ाई जो है लड़ाई जो है लड़ाई जो है लड़ाई क्यों तूरामेंट में लाइचन में पिन कर दिया है उस लिंग को क्लिक करके वाटसर मेसिज करिएगा और अपनी आईडी जो ले लिजेगा मिनमम डिपोजिट जो है सिर्फ 100 रुपे का मिनमम विड्रॉल जो है सिर्फ 100 रुपे का है डिपोजिट आप गूगल पर फोन पर पेटियम से बैंक ट् करेंगे तो 200 रुपे का बोनस जो है आपको मिल जाएगा तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में लिंक को क्लिक करिएगा वर्टसर मेसिज करिएगा और यहां पर कल्यान बुक के साथ जॉइन कर लिजेगा और सासतमा अगर बात की जाए तो स्कीन पर दिये वे नंबर पर भी व लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचर में पिन कर दिया बस थोड़ी दर में मकाबला जो होने वाला है जुड़ते रहिएगा लाइक करते रहीएगा सब्सक्राइब करते रही है चैनल को यहां पर प्रकार टॉज जिता था नल्ले रोयल किंग की टीम ने पहले गेंद बा बाजी रही जफर जमाल की जोगे 96 रहन की पारी जो हो खेल के गए है और 19-19 ओवर के इस मुकाबले के अंदर बीए 11 तरिचे की टीम ने 146 रही है जी है 146 रही है नुकसान पर अब टार्गेट जो मिला है नल्ले रोयल किंग को वो मिला है 19 ओवर के अंदर 147 रहन है नल्ल चौके और कोई भी छक्का यहां पर लगाए नहीं के राजकुमार ज्यादा कुछ कर नहीं पाए च्छे गेंदों में दूर्म बनाते हैं नजर आए यहां पर सरहन टी जो है वो नंबर तीन पर आये थे चार गेंदे खेली और शून ने प्याउट हुए मगर नंबर चार पर जफर जमाल ने तिरपन के दोंबर च्यानवे रन की पारी खेली छे चौके और आठ बड़े चक्के हां पर लगाए इस्ट्राइक रेट जो है वह एक सो ब्यासी का रहा और यहां पर एक जबर्दस बल्लेबाजी लिए आर राजकुमार ने भी नो गेंदों में तीन र पर फ्राइड जो कि बारा गेंदों बारा ने मनाए मगर हाईस्ट स्कोर इस टीम से जफर जमाल करा जो कि तरपन गेंदों में च्यानवे ने मनाए चे चौके और आठ चौके हां पर लगाते नदर आए पांच अतरतन मिले और बीए इलावन तरिची की टीम ने एक सो चैन पर उननिस ओवर के समापते के बाद गेंदबाजी की बात के तो साथ गेंदबाज आज यूज किये नले रॉयल किंग की टीम ने पहला ओड़ा पहले शुरुआत की संदीव वारियर ने जो कि चार ओवर की अठारा रंदी ए एक विर चटकाया और एकॉनमी जी है वो चार गए चुनलव साथ पांच कि रही ती विरामनी ने दो ओवर किए सत्रा रंदी कोया विविकेट नहीं मिला इक उसलिफ टेन पांच शुन्य के रही लक्षे जैन ने एक ओवर किया बारा रहा यहां पर एस मोहन परशांत में तीन ओवर जरूर किये चौबिस रंदी एक वि किया तीन रंदी और एक भी शिटका है हाँ पर सबस्ता विकेट जो है वो एम पेमॉंजो को मिले दो विकेट बाकि एक एक विकेट मिला संदीव और राम सिंग सोनु याद आव एस मोहन परशान्त और एक एक विकेट जो है मिलते नज़रा है हाँ पर तो अब एनले रोयल किंग को इस मुकाबले को जीतने के लिए 147 रंच चाहिए 19 ओवर में और NLA रोयल किंग के पास कोई प्रेशर नहीं है कि वो प्लेइआफ में कॉलिफाई कर चुके हैं सिर्फ 100 ओर प्लेट पास आप गूगल पर पहले डिपोःट आपको 20 पर बोनस बाथा है तो 200 रुपे का बोनस जो आपको मिल जाएगा तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में लिंक को क्लिक करिएगा वर्टसर मेसेज करिएगा और यहां पर कल्यान बुक के साथ जॉइन कर लिजेगा और सासतमा अगर बात की जाए तो स्कीन पर दिये वे नंबर पर भी वर्टसर कोई में मुकाबला हो आप लाइव देश सकते हैं तो खेलिये और जीतिये कल्यान बुक के साथ लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचर में पिन कर दिया बस थोड़ी तर में मुकाबला जो हो शुरू होने वाला है जुड़ते रहिएगा लाइक करते रहिएगा सब्सक्रा बाद धाकड बल्लेबाजी रही बारिश आई उसके बाद धाकड बल्लेबाजी रही जफर जमाल की च्यानवरन की पारी जो हो खेल के गए है और उन्निस उन्निस ओवर के इस मुकाबले के अंदर बीए इलावन तरिचे की टीम ने एक सो श्यालिस रमनाली है जी है इक सो जो मिला है नल्लाई रोयल किंग को वो मिला है उन्निस ओवर के अंदर 147 रमनाने है नल्लाई रोयल किंग की टीम को तो बल्लेबाजी करम चलते हैं ओपनी करना है गंगा श्रिधर राजु और के राजकुमार गंगा श्रिधर राजु ने 25 गेंदों में अठारन की पारी खेली दो चौके और कोई भी छक्का यहां पर लगाए नहीं के राजकुमार ज्यादा कुछ करना ही पाए च्छे गेंदों में दुर्म बनाते हैं नजर आए यहां पर सरहन टी जो है वह नंबर तीन पर आये थे चार गेंदे खेली और शून ने प्याउट हुए मगर नंबर 12 रन नाबाद रहे वहीं इंटोडियो दास पांच गेंदों में दस रन मनाकर एक चौका लगाकर कैच आउट हुए यहां पर तो यहां पर नाबाद रहने लिए बल्लेबास हैं डैल सुन्दर फ्रारी जो कि 12 गेंदों 12 रन मनाए मगर हाईस स्कोर इस टीम से जफर जमाल क पर 19 ओवर के समापते के बाद गेंदबाजी की बात के तो साथ गेंदबाज आज यूज किये नल्ले रोयल किंग की टीम ने पहला और पहले शुरुवाद की संदीब वार्यर ने जो की चार ओवर की अठारा रन दिये एक विर चटकाया और एकॉनमी जी है वो चार दशनल आगॉड ऑफ साथ पांच के रही ती वीरामणी ने दो वर किये संतर रंद कोई विकेट नहीं मिला इकॉनमी जी है वो आठ वी शुटकाया और एकॉड कि शुटकाया यहांपर सभसरता विकेट जो है वो एंप मोन्जो को मिले दो विकेट बाकी एक एक विकेट मिला संदीव और राम सिंग सोनु याद आओ एस मोहन परशानत और एननेस हरीश को एक एक विकेट जो है मिलते नज़र आया है यहाँ पर तो अब एननलाई रोयल किंग को इस मुकाबले को जीतने के लिए 147 रंच चाहिए 19 ओवर में और एननले रोयल किंग के पास कोई प्रेशर नहीं है कि वो फ्लेय आफ में कॉलिफाई कर चुके है मगर बीए 11 तरिची की टीम अपनी साख की लड़ाई जो है वो लड़ाई जो है लड़ाई जो है वो चाहते हैं कि जीत के साथ TNPL 2023 का जो है समापन करें यहाँ पर आप क्या जीत पाएंगे इस मुकाबल दिये देखना होगा तो थोड़ी तर में इनिंग ब्रेक खतम उने वाला है अगर उससे पहले आप सब लोग यहाँ पर कल्यान बुक के साथ जॉइन कर लिजेगा है लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइच्ण में पिन कर दिया है उस लिंगों क्लिक करके वाटसर मेसिज करिएगा और अपनी आईडी जो हो ले लिजेगा मिनिमम डिपोजिट जो है सिर्फ 100 रुपे का तो आपको 100 रुपे का फ्री बैट जो है मिलता है प्लस यहाँ पर पहले डिपोईट करने भी आपको 20 मशन का बोनस मिलता है मानलीज़ हजार पर डिपोईट करेंगे तो 200 रुपे का बोनस जो है आपको मिल जाएगा तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में लिंक को क्लिक करिएगा वर्टसर मेसेज करिएगा और यहाँ पर कल्यान बुक के साथ जोइन कर लिजेगा और सासत में अगर बात की जाए तो स्कीन पर दिये वे नमबर पर भी वर्टसर मेसेज करके जो है अपने आईडी जो है वो ले सकते हैं तो खेलियो और जीतिये कलरन बुक के साथ लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचर में पिन कर दिया बस थोड़ी दर में मकाबला जो हो शुरू होने वाला है जुरते रहिएगा लाइक करते रहिएगा सब्सक्राइब करते रहिए चैनल को यहाँ पर प्रकार है टॉज जिता था है नल्ले रोयल किंग की टीम ने पहले गेंद बाजी करने का निड़ने लिया और पहले बल्ले बाजी करने आई यहाँ पर बीए इलावन की टीम छे और में सिर्फ 27 रम ना पाई दो विकेट नुकसान पर उसके बाद उसके बाद धाकड बल्ले बाजी रही बारी शाही उसके बाद धागड बल्ले बाजी रही जफर जमाल की जो कि च्यानवरन की पारी जो है वो खेल के गए हैं और उन्निस उवर के इस मुकाबले के अंदर बीए इलावन की टीम ने 146 रम नाली है जी है 146 रम नाली है 6 विकेट नुकसान पर अब टा में 18 की पाली खेली दो चौके और कोई भी छक्का यहां पर लगाया नहीं के राजकुमार ज्यादा कुछ करना ही पाए 6 गेदों में और दुरम नजरा आए यहां पर सरांटी जो है वो नंबर तीन पर आये थे चार गेंदे खेली और शून ने पर आउठ हुए मगर नंब झाल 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 झाल